Hello everyone, welcome to ExamQuest. Indian polity का ये हमारा सेकंड मैराथन सेशन है जिसमें हम सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं Indian Polity के उसको कवर करने वाले हैं। ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा वास्ट है और इसमें बहुत सारी चीज़ें पढ़नी होती हैं जिसकी वजह से बच्चे कई बार पॉलिटी से डर जाते हैं और इन टॉपिक्स को पूरी तरह से कवर नहीं करते। तो हमारा सजेशन यही है कि डरना नहीं है। जो हमारी ये वीडियो आ रही है इस वीडियो को कम से कम आप दो बारी देखिए। दो बारी देखने के बाद इस टॉपिक पे आपको दिक्कत नहीं होगी। आप हमारे नोट से रिवाइज कर सकते हैं या फिर आप laxmikant से भी पढ़ सकते हैं। नॉर्मली ऑफलाइन क्लासेस में इस टॉपिक को कवर कराने में कम से कम आठ से बारह घंटे का समय लगता है। तो मेरी कोशिश यही रहेगी कि इस वीडियो के अंदर आपको कम से कम समय के अंदर ये पूरा टॉपिक रिवाइज करा दिया जाए और आपको एक ही जगह पे सारी चीज़ें मिल जाएं, ताकि आपको इधर उधर देखना ना पड़े कि हमें कहाँ से पढ़ना है। जो हमारा पिछला लेक्चर था उसके अंदर एक छोटी सी करेक्शन है। पिछले लेक्चर में जब हम सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 पढ़ रहे थे तो हमने कहा था कि जो इलीगल माइग्रेंट्स इंडिया में एंटर हुए हैं इकतीस दिसंबर 2004 से पहले, उनके लिए कुछ रियायत की गई है, कुछ छूट की गई है सिटीजनशिप एक्ट के अंदर। तो यहाँ पे एक छोटी सी करेक्शन ये है कि ये 2004 नहीं है, 2014 है। तो अगर आप हमारे लेक्चर से नोट्स बना रहे हैं तो प्लीज़ इसको करेक्ट कर लीजिएगा। 2014 से पहले वो अगर इंडिया में एंटर हुए हैं तो उनके लिए वो रियायत की गई थी जो नेचुरलाइजेशन वाला हमने बात की थी, ठीक है। तो ये 2014 कर लीजिएगा। जिन्होंने भी हमारे नोट्स लिए उनको हम ये करेक्ट करके हमारे नेक्स्ट PDF के अंदर आपको भेज देंगे। अभी तक हमने जो ज़्यादा फोकस रखा था वो रखा था आर्टिकल नंबर याद करने पे, और हमने आर्टिकल नंबर 78 तक याद कर लिया था। अब हमें आर्टिकल 79 से करना चालू करना है। 79 आर्टिकल से हमारा parliament स्टार्ट होता है। अब से मैं आपको जहां पे बोलता चलूंगा कि ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, आप उसको मार्क कर लेंगे और उसको आर्टिकल नंबर के साथ याद करेंगे, ठीक है। तो सारे के सारे आर्टिकल याद नहीं करने, जिनको मैं बोलूँ इंपॉर्टेंट आप सिर्फ उनको याद करेंगे। और मेजर फोकस आप रखेंगे थ्योरी के ऊपर कि इसकी थ्योरी क्या चल रही है, कौन सी चीज़ क्या कहती है, ठीक है। मेजर फोकस इसके ऊपर, आर्टिकल नंबर जो बता दिया वही याद रखना है। तो हमारा जो parliament है, parliament के आर्टिकल स्टार्ट होते हैं 79 से और ये खत्म होते हैं आपके 123। आप ऐसे याद करें 123, 1 2 3, 1 2 3 तक ये parliament आपका खत्म हो जाता है, ठीक है। 123 प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस की पावर है, वो जब आएगा तब देखेंगे हम। तो parliament जो होता है ये आपके Indian Polity का सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जहाँ पे ढेर सारी चीज़ें हैं जो आपको देखनी होंगी और यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है। Parliament के अंदर तीन चीज़ें होती हैं। इंडिया का जो parliament है इसके अंदर सबसे पहले प्रेसिडेंट होता है, दूसरे नंबर पे राज्यसभा और फिर होती है लोकसभा। राज्यसभा और लोकसभा दो हाउसेज हैं, इन हाउसेज के अंदर मेंबर ऑफ parliament आते हैं और वो बैठते हैं, ठीक है। तो हम एक बिल कैसे पास होता है, एक्ट कैसे बनता है, उसका एक नॉर्मल सा प्रोसेस देख लेते हैं। कोई भी चीज़ है जिसका हम प्रपोजल लाना चाहते हैं, किसी भी एमपी को लगता है कि मैं चाहता हूं कि इस चीज़ के ऊपर parliament के अंदर डिस्कशन हो और उसके ऊपर कानून बने, तो वो क्या करता है, अपने प्रपोजल का एक ड्राफ्ट तैयार करता है और उस ड्राफ्ट को कागज़ पे लिखता है जिसको कह देते हैं बिल। तो बिल जो है ये फाइनल फॉर्म नहीं होती, ये ड्राफ्ट प्रपोजल प्रपोजल होता है। इस बिल को इंट्रोड्यूस किया जाता है पहले हाउस के अंदर। ये पहला हाउस कोई सा भी हो सकता है, लोकसभा या राज्यसभा कोई भी हो सकता है। तो बिल को इंट्रोड्यूस किया जाता है पहले हाउस के अंदर। जब पहला हाउस उसके ऊपर डिबेट करेगा, यहाँ पे सारे के सारे एमपी बैठे होंगे, वो आएंगे, बात करेंगे, फिर उसके बाद जब वो पास हो जाता है तो बिल जाता है सेकेंड हाउस के अंदर। सेकंड हाउस के अंदर भी एमपी आएंगे और एमपी बात करेंगे बिल के ऊपर। अगर सेकंड हाउस भी उसको पास कर देता है तो बिल को भेजा जाता है प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट के पास। फिर प्रेसिडेंट अगर उस बिल के ऊपर अपनी सहमति, अपने साइन कर देता है तो कहा जाता है कि प्रेसिडेंट ने बिल को एसेंट दे दी है और उसके बाद जो बिल है वो एक्ट बन जाता है। यानी कि प्रपोजल बिल की फॉर्म में आता है और एक्ट की फॉर्म में वो पास होता है। यहाँ पे एक चीज ये भी हो सकती है कि जो ये बिल है ये पहले हाउस से दूसरे हाउस में गया, लेकिन इन दोनों हाउसेस के बीच में झगड़ा हो गया, इन दोनों के बीच में एक डिसएग्रीमेंट हो गया जिसको कहा जाता है डेडलॉक। डेडलॉक हो गया। तो डेडलॉक की कंडीशन में क्या होता है, प्रेसिडेंट कहता है कि तुम दोनों भाई भाई हो, एक ही देश के हाउस हो, दोनों के दोनों जॉइंटली काम किया करो, तो तुम दोनों जॉइंट सिटिंग करो, जॉइंट सिटिंग करो और इस डेडलॉक को खत्म करने की कोशिश करो। जॉइंट सिटिंग के अंदर पहले हाउस के भी मेंबर आके बैठते हैं, दूसरे हाउस के भी मेंबर आके बैठते हैं और वो फिर डिबेट डिस्कशन करते हैं। अगर जॉइंट सिटिंग में बिल को पास कर दिया जाता है तो बिल फिर से प्रेसिडेंट के पास भेजा जाता है और प्रेसिडेंट एसेंट दे देता है। बिल को पास करने का जो तरीका होता है, बिल का पास किया जाता है वोटिंग के थ्रू। और वोटिंग कौन करते हैं? वोटिंग करते हैं एमपी लोग। ये जो एमपी हैं ये वोटिंग करते हैं बिल के ऊपर। अगर बिल को मेजॉरिटी वोट मिल जाता है तो वो माना जाता है कि वो पास हो गया। कौन सी majority? Simple majority. Simple majority क्या होती है, ठीक है, अभी सिर्फ ये ओवरव्यू दे रहा हूं, सब कुछ हम डिटेल में करेंगे। सिंपल मेजोरिटी क्या होती है, अभी हम ऑर्डिनरी बिल की बात कर रहे हैं, जो स्पेशल बिल्स हैं वो हम आगे आगे धीरे धीरे देखते चलेंगे। सिंपल मेजोरिटी में क्या होता है, ये कहा जाता है कि जब बिल पहले हाउस के अंदर है तो पहले हाउस के अंदर जितने भी एमपी प्रेजेंट हैं और डिबेट करने के बाद वो वोट देने को इच्छुक हैं, ठीक है, तो जितने भी एमपी प्रेजेंट होते हैं और वोट देते हैं उन सब का अगर 50% प्लस वन वोट मिल जाता है बिल को, तो ये माना जाता है कि वो बिल उस हाउस में पास हो गया। फिर वो सेकंड हाउस में जाएगा और सेकंड हाउस के अंदर भी जितने एमपीज प्रेजेंट हैं और वोट कर रहे हैं उनका अगर 50% प्लस वन वोट मिल जाते हैं तो ये माना जाता है कि बिल जो है वो पास हो गया और बिल को प्रेसिडेंट के पास भेज दिया जाता है। तो ये पूरा का पूरा हमारे बिल को करने का एक तरीका होता है। ये सिंपलिस्टिक तरीका है, इसकी डिटेल्स अभी हम आगे देखते चलेंगे। जो मेंबर ऑफ parliament होते हैं, ऐसा नहीं है कि वो पूरे साल बैठे रहते हैं। मान लीजिए ये पूरा का पूरा साल है, तो ऐसा नहीं है कि जो लोकसभा है वो पूरे साल बैठेगी, एमपी जो है वो लोकसभा में आएंगे और हर दिन बातें करेंगे, ऐसा नहीं होता है। जो लोकसभा होती है या राज्यसभा होती है, दोनों ही हाउसेस थोड़े थोड़े गैप के लिए मिलते हैं। उन गैप को कहा जाता है कि वो हाउस सेशन में है। जैसे कि मान लीजिए पूरा साल है तो जो तीन सेशन इंडिया के अंदर होते हैं वो तीन पीरियड होते हैं, तो वो कुछ महीने यहाँ पे बैठेंगे और बातें करेंगे, डिस्कशन करेंगे, जो भी उनका काम है उस काम को निपटाते हैं। फिर उसके बाद एक ब्रेक आ जाती है और फिर वो दोबारा से मिलते हैं और दोबारा से अपने कामों को निपटाते हैं। फिर ब्रेक आ जाती है और वो दोबारा से मिलते हैं और अपने काम को निपटाते हैं। इनको कहा जाता है कि जो हाउसेज हैं वो सेशन में सेशन में बैठे हैं। इंडिया के अंदर तीन सेशन होता है। पहला सेशन आपका होता है बजट सेशन, बजट सेशन। दूसरा सेशन आपका मानसून सेशन होता है और तीसरा सेशन आपका विंटर सेशन होता है। इन सेशन के दौरान जो भी लोकसभा और राज्यसभा के एमपी हैं वो अपने अपने हाउसेज में जाएंगे और अपने अपने हाउसेज के अंदर बैठ के जो भी उनका काम है उसको निपटाते हैं। ये जो सेशन है, सेशन कैसे पार्ट करता है, जैसे मान लीजिए मैं सिर्फ एक एग्जांपल ले रहा हूँ, फरवरी से लेके मार्च या अप्रैल तक मान लेते हैं, अप्रैल तक पहला ये बजट सेशन आपका चल रहा है, ठीक है। तो ये इतने महीने तक सेशन चलता है। तो पहले दिन की मीटिंग से लेके लास्ट दिन की जो मीटिंग या फिर सिटिंग कह लीजिए, पहली सिटिंग से लेके लास्ट सिटिंग तक का जो पीरियड होता है इसको सेशन कहेंगे हम। इसके अंदर जब वो डेली डेली आएंगे, मतलब वो पहले दिन आए, पहले दिन उन्होंने अपना सारा का सारा काम किया, यहाँ पे उनका काम खत्म हो गया, अब वो कह रहे हैं कि चलो यार घर जाते हैं, जो भी काम है अब कल देखेंगे, जो जितना होना था वो हो गया, अब हम कल देखेंगे। तो यहाँ पे जब दिन खत्म होता है तो यहाँ पे हाउस को एडजर्न कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है? एडजर्न कर दिया जाता है। और क्या कहते हैं, हाउस को अब हम एडजर्न कर रहे हैं, अब हम कल मिलेंगे। तो वो कल आते हैं और कल सुबह से जहां पे उन्होंने अपना काम छोड़ा होता है उस काम को दोबारा से करने लग जाते हैं। और फिर जब उसका दिन खत्म होता है वो कहते हैं बहुत भूख लगी है, बीवी बच्चों की याद आ रही है, घर चलते हैं। तो फिर से हाउस को एडजर्न कर दिया जाता है और कहते हैं कि अब हम कल मिलेंगे, फिर वो कल मिलते हैं। तो ऐसे कर करके वो पूरे महीने हर दिन हाउस को एडजर्न करते जाते हैं और मिलते जाते हैं, ठीक है। पहली सिटिंग से लेके आखिरी सिटिंग तक को कहा जाता है सेशन। और एक सेशन, एक सिटिंग जो ये आपकी खत्म हो रही है, ये जो सिटिंग खत्म हो रही है, इस सिटिंग के एंड में उसको एडजर्न किया जाता है। जब पूरा का पूरा सेशन खत्म हो गया, ठीक है, पूरा का पूरा सेशन खत्म हो गया, आखिरी दिन है, आखिरी दिन इस सेशन को, पूरे के पूरे सेशन को खत्म कर दिया जाता है, इस पूरे को, कि हमें जितना काम करना था इस सेशन के दौरान वो हम कर चुके हैं। अब सेशन खत्म होता है, उसको कहा जाता है प्रोरोग करना, उसको कहते हैं प्रोरोग करना। फिर उसके बाद दोबारा से दोबारा से सेशन में बैठेंगे वो, ठीक है, दोबारा से अपना काम करेंगे। डेली डेली उनका जो सिटिंग है वो एडजर्न होगी और लास्ट में जो उनका सेशन था वो पूरा का पूरा सेशन प्रोरोग हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से काम होता है। तो ये जो पहली सिटिंग होती है, पहली सिटिंग पे बैठने के लिए पहली सिटिंग पे बैठने के लिए कौन बुलाता है? प्रेसिडेंट बुलाता है और उसको कहा जाता है कि प्रेसिडेंट ने हाउस को समन किया है, यानी कि प्रेसिडेंट हाउस से बोलता है कि भैया बहुत हुई तुम्हारी ब्रेक, अब आओ अपने अपने हाउस में बैठो और अपना काम निपटाओ, ठीक है। तो ये प्रोरोग होता है, प्रोरोग सॉरी ये समन करना कहते हैं इसको कि तुम आओ और अपना सेशन चालू करो, अपना अपना काम करते जाओ। तो वो डेली आएंगे, डेली बैठ के काम करेंगे। जब वो अपने घर जाएंगे तो वो कैसे जाएंगे? उस उस सिटिंग को एडजर्न करके जाते हैं, उस सिटिंग को एडजर्न करके जाते हैं। तो डेली एडजर्न करना होता है, डेली क्या होता है? डेली एडजर्न करना होता है। और जब पूरा का पूरा उनका काम खत्म हो गया, अब वो कहते हैं कि बस जितना हमें इस सेशन में करना था वो काम खत्म, तो वो प्रोरोग करवाते हैं। प्रोरोग कौन करता है? प्रोरोग भी प्रेसिडेंट करता है। तो ये चीजें मैंने क्यों बताई, क्योंकि अब हम parliament के रोल को देखेंगे अच्छे से, ठीक है, तो वहां पे समझाना नहीं पड़ेगा मुझे। देखिए parliament का मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि वो तीन चीजों से मिलकर बना है। तीन चीजें क्या हैं? प्रेसिडेंट, लोकसभा और राज्यसभा। तो जो लोकसभा और राज्यसभा होती हैं, ये दो हाउसेज होते हैं जहां पे भी लेजिस्लेचर के दो हाउस होंगे उसको कहा जाएगा कि ये बाय कैमरल लेजिस्लेचर है। बाय का मतलब दो, कैमरल का मतलब हाउसेज, दो हाउसेज वाला लेजिस्लेचर है। प्रेसिडेंट भी इसका पार्ट होता है, प्रेसिडेंट एग्जीक्यूटिव का भी हेड होता है और parliament का भी हिस्सा होता है। parliament के ये तीन हिस्से आप याद रखेंगे। अब हम प्रेसिडेंट का रोल देख लेते हैं कि प्रेसिडेंट parliament का जब हिस्सा है, लेजिस्लेचर का जब हिस्सा है, तो इसके क्या-क्या काम होते हैं। इसके एग्जीक्यूटिव वाले काम हम पिछली क्लास में देख चुके हैं। प्रेसिडेंट जब parliament का पार्ट होता है तो इसका सबसे पहला काम तो यही होता है कि हाउसेस की मीटिंग को समन करना, हाउसेस को ये बोलना कि भैया बहुत हुआ, अब आओ अपना अपना काम करो। तो प्रेसिडेंट हाउसेस की मीटिंग को समन करता है। और इसको क्या ख्याल रखना पड़ता है, मैंने कहा कि तीन सेशन होते हैं, ठीक है, गैप के बाद। तो प्रेसिडेंट को एक ख्याल रखना होता है कि ये जो गैप है, यानी कि इस सेशन की आखिरी सिटिंग और इस सेशन की पहली सिटिंग के बीच में जो टाइम पीरियड है वो छह महीने से ज्यादा का नहीं होना चाहिए। तो प्रेसिडेंट को छह महीने के अंदर अंदर दूसरे सेशन को बुलाना होता है, ठीक है। ऐसे ही जब ये सेशन खत्म होगा तो इस सेशन के खत्म होने के बाद छह महीने के अंदर अंदर इसको तीसरा सेशन भी बुलाना पड़ेगा। तो प्रेसिडेंट समन करता है, फिर जब उनकी पूरा का पूरा सेशन खत्म होना होता है तो आखिरी दिन वो उस सेशन को प्रोरोग कर देता है, उस सेशन को खत्म कर देता है। प्रेसिडेंट एडजर्न नहीं करता, ये ध्यान रखिएगा, प्रेसिडेंट एडजर्न नहीं कर रहा है, वो सिर्फ प्रोरोग कर रहा है, समन कर रहा है, प्रोरोग कर रहा है, एडजर्न नहीं करता। एडजर्न कौन करेगा? जो भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा। ये प्रिसाइडिंग ऑफिसर क्या होता है, इसको अभी हम थोड़ी देर में देखेंगे। तो प्रेसिडेंट समन करता है, प्रोरोग करता है, साथ ही साथ प्रेसिडेंट जो है लोकसभा को डिसॉल्व करता है, डिसॉल्व करता है लोकसभा को, ठीक है। लोकसभा को डिसॉल्व करने का मतलब क्या है? लोकसभा को लोग चुन के भेजते हैं, लोकसभा के अंदर जो एमपी हैं उनको लोग चुन के भेजते हैं। और लोकसभा का जो टर्म होता है वो पांच साल का होता है, यानी कि हर पांच साल के बाद इलेक्शन होंगे और नए लोग चुन के आए जाएंगे। तो पांच साल के बाद जब लोकसभा का सेशन खत्म हो जाता है तो उसको डिसॉल्व करना होता है। ये डिसॉल्व करने का काम होता है प्रेसिडेंट का। अगर लोकसभा के अंदर किसी भी पार्टी की मेजॉरिटी नहीं है, किसी भी पार्टी की मेजॉरिटी नहीं है, अगर किसी पार्टी की मेजॉरिटी लोकसभा में नहीं होती तो क्या गवर्नमेंट फॉर्म होगी? तो गवर्नमेंट फॉर्म नहीं होती। उस केस में भी लोकसभा को डिसॉल्व करना होता है और उस वो भी किसका काम होता है? वो भी प्रेसिडेंट का काम होता है। तो प्रेसिडेंट के पहले तीन काम समन, प्रोरोग और लोकसभा का डिसॉल्व करना, ये तीन इसके काम हो गए। फिर उसके बाद प्रेसिडेंट का एक रोल होता है कि वो किसी भी हाउस के अंदर कभी भी जाके अपनी बात को बता सकता है, तो वो किसी भी हाउस को एड्रेस कर सकता है। या तो उसको अगर कोई बात करनी है तो वो एड्रेस करेगा, अगर वो चाहता है कि मैं एड्रेस नहीं करना चाहता, मैं सीधा अपना मैसेज भेज देता हूँ, तो वो किसी भी हाउस के अंदर अपना मैसेज भेज सकता है और उस हाउस को उस मैसेज के ऊपर बात करनी होगी, उस मैसेज को कंसिडर करना होगा। तो प्रेसिडेंट समन करता है, प्रोरोग करता है, डिसॉल्व करता है लोकसभा को। राज्यसभा कभी भी डिसॉल्व नहीं होती। प्रेसिडेंट जो है हाउसेस को एड्रेस कर सकता है और मैसेज भेज सकता है। एक स्पेशल एड्रेस होता है प्रेसिडेंट का, स्पेशल एड्रेस होता है प्रेसिडेंट का। इस स्पेशल एड्रेस में प्रेसिडेंट क्या कहता है? ये कहता है लोकसभा और राज्यसभा तुम दोनों के दोनों साथ में बैठो, तुम दोनों के दोनों एक साथ असेंबल हो, क्योंकि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। तो स्पेशल एड्रेस के अंदर लोकसभा और राज्यसभा साथ में असेंबल होती है और प्रेसिडेंट उसमें जाके बात करता है। ये कब करता है प्रेसिडेंट? दो केसेस में करता है। पहला तो ये कि लोकसभा डिसॉल्व हुई थी, अब एक नई लोकसभा चुन के आई है, इलेक्शन हो गया, अब एक नई लोकसभा चुन के आई है और पहली सिटिंग होनी है। तो जब भी जनरल इलेक्शन के बाद, जब भी लोकसभा के इलेक्शन होते हैं उसको जनरल इलेक्शन कहा जाता है। जब भी जनरल इलेक्शन होंगे तो जनरल इलेक्शन के बाद जब पहली सिटिंग होगी तो पहली सिटिंग में प्रेसिडेंट स्पेशल एड्रेस देगा, यानी कि दोनों के दोनों हाउसेस को एक साथ असेंबल करेगा और वहां पे जाके अपनी बात कहेगा। दूसरा स्पेशल एड्रेस वो कब करता है? हर साल, हर साल जब भी पहला सेशन स्टार्ट होगा उस पहले सेशन की पहली सिटिंग में, हर साल पहले सेशन की पहली सिटिंग में प्रेसिडेंट जाएगा, स्पेशल एड्रेस कर देगा। तो एवरी ईयर वो वहां पे जाके एड्रेस करता है। प्रेसिडेंट क्या है? प्रेसिडेंट है एग्जीक्यूटिव का, एग्जीक्यूटिव का हेड है प्रेसिडेंट। एग्जीक्यूटिव कौन होते हैं? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, जिसको हेड करता है प्राइम मिनिस्टर, है ना। तो प्रेसिडेंट हमेशा एक्ट करता है on the aid and advice of council of minister. तो यानी कि प्रेसिडेंट जब आके एड्रेस कर रहा है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या होता है, जब ये स्पेशल एड्रेस होता है तो क्या होता है असली में, prime minister council of minister मिलके एक पूरा का पूरा पेपर तैयार करते हैं। उस पेपर में लिखते हैं कि भैया आपने हमको चुन के भेजा है, जनरल इलेक्शन के बाद आपने हमें चुन के भेजा है, अब हम ये ये काम करने वाले हैं, हम ये ये करेंगे, ये हमारी आगे की प्लानिंग है, अब हम जो सेशन बुला रहे हैं इस सेशन में हम इन चीज़ों के ऊपर डिस्कशन करेंगे। वो पूरा का पूरा अपना एक आने वाले समय का वो बता देते हैं ब्यौरा, और प्रेसिडेंट जो ये स्पेशल एड्रेस करता है उसके अंदर उसी बातों को दोहराता है।
ठीक है। ऐसे ही जब हर साल वो सेशन करता है तो वो क्या करता है, वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर उस साल में जो जो काम करने वाले हैं उन सारे कामों का एक पूरा का पूरा ब्यौरा दे देता है, हर एक बात बता देता है कि इस साल क्या क्या काम होने वाले हैं। इसको कहा जाता है स्पेशल एड्रेस। तो ये प्रेसिडेंट स्पेशल एड्रेस में क्या कर रहा है, स्पेशल एड्रेस में वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की बातें बता रहा है parliament को कि वो आने वाले समय में क्या काम करने वाले हैं। तो जब प्रेसिडेंट स्पेशल एड्रेस दे देता है, वो ये बता देता है कि आने वाले समय में गवर्नमेंट क्या काम करने वाली है, तो इसके ऊपर एक मोशन ऑफ थैंक्स लेके आया जाता है। क्या लेके आ, जा, आ जाता है? मोशन ऑफ थैंक्स, ठीक है। इस मोशन ऑफ थैंक्स के ऊपर parliament, इस मोशन ऑफ थैंक्स के ऊपर parliament यानी कि दोनों हाउसेज जो हैं वो वोटिंग करते हैं। अगर ये मोशन ऑफ थैंक्स वोटिंग में फेल हो जाता है तो इसको माना जाता है कि गवर्नमेंट फेल हो गई। देखिए गवर्नमेंट कब तक पावर में है? गवर्नमेंट तब तक पावर में है जब तक कि वो मेजॉरिटी में है, लोकसभा के अंदर मेजॉरिटी में है, ठीक है। मोशन ऑफ थैंक्स के अंदर क्या हो रहा है, प्रेसिडेंट ये बता रहा है कि गवर्नमेंट आने वाले समय में क्या करना चाह रही है, ठीक है, और उसके ऊपर parliament के लोग जो हैं वो वोटिंग करते हैं, ठीक है। प्रेसिडेंट ने स्पेशल एड्रेस में बताया गवर्नमेंट क्या करने वाली है और उसके ऊपर लोग जो हैं वोटिंग करते हैं, जिसको मोशन ऑफ थैंक्स कहा जाता है। अगर ये फेल हो गया, अगर ये फेल हो गया तो इसका मतलब क्या है कि जो parliament है उसको गवर्नमेंट के ऊपर भरोसा नहीं है। गवर्नमेंट जो आने वाले समय में करना चाह रही है वो parliament को पसंद नहीं है। वो फेल हो गया तो इसका मतलब क्या है कि गवर्नमेंट की मेजॉरिटी नहीं थी। गवर्नमेंट की मेजॉरिटी नहीं थी तो क्या इसका मतलब ये हो सकता है कि गवर्नमेंट को यहाँ पे रिजाइन करना पड़ेगा, जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पे फॉल कर जाएगी, गिर जाएगी। तो आपको ये ध्यान रखना है कि मोशन ऑफ थैंक्स क्यों इंपॉर्टेंट है। मोशन ऑफ थैंक्स इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर ये पास नहीं हुआ तो गवर्नमेंट गिर सकती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। कब होता है motion of thanks? Special address के बाद मोशन ऑफ थैंक्स लाया जाता है। फिर काम क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि बिल फर्स्ट हाउस में आएगा, फिर सेकंड हाउस में आएगा और फिर प्रेसिडेंट के पास पेश किया जाएगा। जब वो प्रेसिडेंट के पास पेश किया जाता है, बिल जो है वो प्रेसिडेंट के पास सेंड किया जाता है, तो प्रेसिडेंट के पास कुछ चॉइसेस होती हैं। चॉइसेस क्या होती हैं? या तो वो बिल को एसेंट दे, यानी कि बिल को साइन कर दे कि हाँ मैं मोहर लगाता हूं और बिल उस दिन के बाद से एक्ट बन जाता है, या तो वो एसेंट दे या फिर वो विदहोल्ड कर ले, मना कर दे कि भैया मैं नहीं दे रहा हूं तुम्हारे बिल को एसेंट, तुम्हारा बिल कभी एक्ट नहीं बन पाएगा, मैंने मना कर दिया। या तो वो हाँ बोल दे या वो ना बोल दे। दूसरी ऑप्शन होती है उसके पास कोई वीटो यूज करना। इस वीटो को मतलब ऐसे सारी चीजों को हम डिटेल में देखेंगे। दूसरी चीज प्रेसिडेंट के पास होती है कि वो वीटो यूज कर ले। वीटो हम आगे देखेंगे, तीन तरह की वीटो इंडिया के प्रेसिडेंट के पास होती है। और प्रेसिडेंट का रोल क्या होता है? प्रेसिडेंट का रोल होता है जितने भी एमपी हैं, एमपी को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, एमपीज को डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है अंडर आर्टिकल 102। डिस्क्वालीफाई करने के दो तरीके हैं, एक है आर्टिकल 102 का क्लॉज 1 और एक है आर्टिकल 102 का क्लॉज 2। ये आपको आर्टिकल नंबर से याद रखना है, ठीक है। डिस्क्वालीफाई करने के दो तरीके हैं, 102 क्लॉज ए, 102 क्लॉज 2। तो 102 क्लॉज 1 पे अगर हम किसी को डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं तो फाइनल अथॉरिटी किसकी है, कौन, किसकी बात सबसे आखिर में मानी जाएगी कि डिस्क्वालीफाई करना है या नहीं करना है। तो फाइनल अथॉरिटी इसमें होती है प्रेसिडेंट की, और प्रेसिडेंट डिसाइड करने से पहले इलेक्शन कमीशन से बात करता है, इलेक्शन कमीशन अपनी ओपिनियन बताता है और प्रेसिडेंट को इलेक्शन कमीशन की ओपिनियन के हिसाब से ही डिसीजन देना होता है। यहाँ पे प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से डिसाइड नहीं कर सकता, वो इलेक्शन कमीशन की जो कंसिडरेशन ओपिनियन होती है उसी ओपिनियन के बेसिस पे डिसाइड करेगा। तो एमपी को डिस्क्वालीफाई करने के दो तरीके हैं, 102 1 के अंदर और 102 क्लॉज 2 के अंदर। 102 क्लॉज 1 के अंदर फाइनल अथॉरिटी प्रेसिडेंट की है, लेकिन प्रेसिडेंट इलेक्शन कमीशन जो बोलेगा वैसा ही काम करेगा। पर बोलते क्या है हम, बोलते ये हैं कि प्रेसिडेंट ने डिसाइड किया है। 102 के अंदर फाइनल अथॉरिटी कौन है? स्पीकर और चेयरमैन इसके अंदर फाइनल अथॉरिटी होता है। 102 के अंदर जो डिस्क्वालीफाई करने का तरीका है उसमें प्रेसिडेंट या इलेक्शन कमीशन इन्वॉल्व नहीं होती, सिर्फ स्पीकर या चेयरमैन उसका काम कर देता है। फिर कुछ कुछ बिल होते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि बिल पहले फर्स्ट हाउस में इंट्रोड्यूस होगा, फिर सेकंड हाउस में जाएगा, फिर प्रेसिडेंट के पास जाता है। तो जब वो फर्स्ट हाउस के अंदर इंट्रोड्यूस हो रहा है तो कुछ कुछ बिल्स ऐसे होते हैं, कुछ कुछ बिल्स जहां पे इंट्रोड्यूस करने से पहले इंट्रोड्यूस करने से पहले प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन लेनी होती है। ठीक है, प्रेसिडेंट बोलेगा तो ही वो इंट्रोड्यूस होगा। तो एक एग्जांपल हम ऑलरेडी देख चुके हैं, कहां पे देखा था? आर्टिकल नंबर 3 याद करिए। किसी भी स्टेट की एरिया बाउंड्री वगैरह को चेंज करने के लिए, नाम एरिया बाउंड्री चेंज करने के लिए बिल जो इंट्रोड्यूस होता है वो प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन पे होता है। और जो प्रेसिडेंट क्या करता है, वो स्टेट से ओपिनियन लेता है। याद आ रही होगी, कल ही किया है हमने। तो जो प्रेसिडेंट है वो कुछ कुछ बिल पे अपनी रिकमेंडेशन देता है, तभी वो बिल जो है parliament के अंदर इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। तो प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है ऑन सर्टेन बिल्स, जिसका एक एग्जाम्पल तो हम आर्टिकल 3 के अंदर देख चुके हैं। दूसरा एग्जाम्पल आप ले सकते हैं मनी बिल। मनी बिल को जब भी इंट्रोड्यूस करना होगा तो प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन उसके अंदर चाहिए होती है। एक रोल आप ये देख सकते हैं कि जब भी देखिए पहले हाउस में आएगा, दूसरे हाउस में आएगा और फिर प्रेसिडेंट के पास जाएगा। मैंने कहा कि यहाँ पे इनके बीच में झगड़ा हो सकता है, डेडलॉक आ सकता है। तो उस डेडलॉक के टाइम पे जॉइंट सिटिंग बुलानी होती है। ये जॉइंट सिटिंग कौन बुलाता है? जॉइंट सिटिंग प्रेसिडेंट बुलाता है। जॉइंट सिटिंग प्रेसिडेंट बुलाता है किस केस में? जब डेडलॉक आ जाता है। और लास्ट रोल जो इसका हम देखेंगे वो आता है आर्टिकल नंबर 123, 1 2 3, ठीक है, 1 2 3। प्रेसिडेंट कहता है कि जो हाउसेज हैं वो सेशन में नहीं है, हाउस जो है वो अभी मीटिंग नहीं कर रहे हैं, लेकिन बहुत इमरजेंसी सिचुएशन है, मुझे कोई ना कोई लॉ लेके आना पड़ेगा। तो प्रेसिडेंट क्या करता है, प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस पास करता है। वो माधुरी दीक्षित की तरह गाना गाएगा, 1 2 3 4 हुआ तेरा इंतजार, तुम दोनों अभी मीटिंग उसमें मीटिंग नहीं कर रहे इसलिए मैं बिल ले आता हूँ, तो उसको कहा जाता है ऑर्डिनेंस। तो 1 2 3 के अंदर ऑर्डिनेंस बनाता है प्रेसिडेंट। ये जो ऑर्डिनेंस है ये लॉ की तरह होता है, लॉ की तरह ही इसकी सारी पावर होती है। इन सबको अभी हम आगे डिटेल में देखेंगे। ये मैंने आपको प्रेसिडेंट का जो रोल था उसका एक आपको ओवरव्यू यहाँ पे देने की कोशिश की है।
अच्छा, इसके अंदर आप एक चीज़ और ऐड कर सकते हैं कि जैसे मनी बिल को इंट्रोड्यूस करने से पहले प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है, वैसे जो बजट होता है, बजट को दोनों हाउसेस के सामने कौन रखता है? बजट को दोनों हाउसेस के सामने प्रेसिडेंट रखता है। बजट को, बजट का हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो नाम देता है उसका नाम होता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। ठीक है, तो annual financial statement each house के सामने कौन ले करता है? प्रेसिडेंट ले करता है। ठीक है, ये सारा का सारा जो भी आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूँ सब लिखा हुआ मिल जाएगा और अभी हमें डिटेल में भी देखना है। ठीक है, नोट्स के अंदर आपको सब मिलता है। तो जो राज्यसभा, अब हमें दोनों हाउसेस देखने हैं, बाई कैमरल लेजिस्लेचर है इंडिया का, तो यहाँ पे राज्यसभा और लोकसभा होती है, तो उनके बारे में देख लेते हैं, राज्यसभा और लोकसभा ऐसे करके देखते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो जो राज्यसभा होती है, राज्यसभा की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है हमारे फेडरल हमारे फेडरल स्ट्रक्चर के अंदर। क्यों? क्योंकि जितनी भी स्टेट्स होती हैं इंडिया की, वो स्टेट से कुछ कुछ लोग, स्टेट से कुछ कुछ लोग स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव, यहाँ पे किसके रिप्रेजेंटेटिव? स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव आके राज्यसभा में बैठते हैं। तो जो स्टेट की जितनी भी दिक्कतें होती हैं, स्टेट के जितने भी इंटरेस्ट होते हैं, उन इंटरेस्ट को सेंट्रल लेवल पर कौन लेके आता है? राज्यसभा लेके आती है। देखिए वैसे क्या बना हुआ है आपका, एक केंद्र पे पार्लियामेंट बना है, केंद्र पे पार्लियामेंट बना है, बाकी हर स्टेट का अपना एक लेजिस्लेचर होगा। ठीक है, स्टेट का लेजिस्लेचर स्टेट के अंदर काम कर रहा है। ठीक है, तो दो तरह की पॉलिसीज बन रही होती हैं, एक तो स्टेट की स्टेट लेवल पे पॉलिसीज बन रही हैं और एक नेशनल लेवल पे पॉलिसी बन रही है। नेशनल लेवल पे जो पॉलिसी बनती है उन पॉलिसी का हर राज्य के ऊपर फर्क पड़ता है, हर राज्य के ऊपर उसका असर देखने को मिलता है। इसीलिए राज्य क्या चाहते हैं, राज्य चाहती है कि जब तुम ऐसी पॉलिसीज बना रहे हो जिसका हर चीज के ऊपर फर्क पड़ता है, इतनी इंपॉर्टेंट तुम्हारा रोल है, तो हमारी बात भी तो तुम्हें सुननी चाहिए, तो हमारा रिप्रेजेंटेशन भी पार्लियामेंट के अंदर होना चाहिए। तो जो स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो कहाँ पे आके बैठते हैं? वो आके राज्यसभा के अंदर बैठते हैं। इसीलिए हम कहते हैं राज्यसभा का हमारे जो फेडरल स्ट्रक्चर है उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है, ये आप याद रखेंगे। वहीं पे ही दूसरे हाथ पे अगर हम लोकसभा की बात करें तो लोकसभा के अंदर किसके रिप्रेजेंटेटिव आके बैठते हैं? यहाँ पे डायरेक्टली लोगों के पीपल्स रिप्रेजेंटेटिव आके बैठते हैं, जनता के लोग आके लोकसभा के अंदर बैठते हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि जो लोकसभा है वो लोगों की वॉइस होती है, पीपल्स वॉइस जो है वो लोकसभा में सुनने को मिलती है, यहाँ पे राज्यों की और यहाँ पे लोगों की। राज्यसभा के अंदर कितने मेंबर होते हैं? राज्यसभा के अंदर 238 प्लस 12 मेंबर्स होते हैं। 238 मेंबर्स जो होते हैं ये आए होते हैं स्टेट से और यूनियन टेरिटरी से। यानी कि देखिए अभी यूनियन टेरिटरी को आप थोड़ी देर के लिए भूल जाइए, स्टेट के अंदर क्या है, इस स्टेट के अंदर लेजिस्लेचर है, यानी कि इस लेजिस्लेचर में इस राज्य के जितने लोग हैं उन्होंने वोटिंग करके वोटिंग करके अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इस लेजिस्लेचर में भेजा है। तो इस लेजिस्लेचर के अंदर कुछ इलेक्टेड एमएलएज हैं। क्या हैं? इलेक्टेड एमएलएज।
सेंट्रल लेवल पे जो लेजिस्लेचर के अंदर लोग बैठे होते हैं उनको मेंबर ऑफ Parliament कहते हैं। स्टेट लेवल पे जो लोग लेजिस्लेचर में बैठते हैं उनको मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली या एमएलए कहते हैं। तो यहाँ पे इलेक्टेड एमएलए आए हैं और वो बैठे हुए हैं। ये जो इलेक्टेड एमएलए हैं ये अपने आप में से किसी एक को, अपने आप में से मतलब इनकी कुछ सीटें निर्धारित होती हैं, अपने आप में से कुछ लोगों को राज्यसभा में भेजते हैं। यानी कि हर एक सीट, हर एक स्टेट जो है, हर एक स्टेट जो है वो कुछ लोगों को चुन के, राज्य के कुछ लोगों को चुन के राज्यसभा में भेजा जाता है। और कौन चुनता है इनको? इनको चुनते हैं इलेक्टेड एमएलएज। ये याद रखना आपको, ठीक है। इलेक्टेड एमएलए जो होंगे कि हर राज्य के जो भी इलेक्टेड एमएलए होंगे यहाँ पे, वो इलेक्टेड एमएलए वोटिंग करेंगे और वो कुछ लोगों को चुन के राज्यसभा में भेज देंगे, ठीक है। यहाँ पे ये याद रखना है कि नॉमिनेटेड नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इलेक्टेड है। और ये जो इलेक्शन होगा, ये इलेक्शन होगा किस बेसिस पे? इलेक्शन होगा proportional representation by single transferable vote, ठीक है, जो हमने कल देखा था वही सेम चीज। तो जो राज्यसभा है उसमें 238 लोग हर एक राज्य से चुन के आए होंगे, हर एक राज्य के इलेक्टेड एमएलए चुन के यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव्स को भेजेंगे। इसको इनडायरेक्ट इलेक्शन कहा जाता है। तो राज्यसभा के अंदर इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, ठीक है। इनडायरेक्ट क्यों? क्योंकि लोगों ने चुना, लोगों ने चुना, उस राज्य के लोगों ने चुना एमएलए को, और जो इलेक्टेड एमएलए थे उन एमएलए ने चुना उन, उन लोगों को जो कि राज्यसभा में जाके बैठेंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो राज्यसभा में लोग आए हैं इनको इनडायरेक्टली जनता ने ही चुना है, क्योंकि जनता ने जिनको चुना था उन्होंने इन्हें चुना, जनता ने इनको चुना था और इन्होंने इनको चुन दिया, ठीक है, इसलिए इसको इनडायरेक्ट इलेक्शन कहा जाता है। तो यहाँ पे हर एक हर एक राज्य जो है उस राज्य की कुछ सीट निर्धारित होती है। जैसे कि मान लीजिए यूपी को कह रखा है कि आपके सत्तर, सत्तर लोग चुन के आएंगे और वो राज्यसभा के अंदर बैठेंगे। अरुणाचल प्रदेश को कह रखा है कि आपके तीन लोग चुन के आएंगे, वो राज्यसभा में बैठेंगे। सिक्किम को कह रखा है कि आपका एक आदमी चुन के आएगा और राज्यसभा में बैठेगा। ऐसे ही हो सकता है एमपी के बोले हो कि आपके 60 लोग चुन के आएंगे और राज्यसभा में वो बैठेंगे, ठीक है। तो ये क्या कर रखा है, राज्यसभा में हर एक स्टेट की कुछ सीटें अलॉट कर रखी हैं कि यूपी से सिर्फ इतने लोग चुन के आएंगे, सिक्किम से सिर्फ इतने लोग चुन के आएंगे। ये जो सीट की एलोकेशन है ये कहाँ दी हुई है, ये दी हुई है फोर्थ शेड्यूल के अंदर, ठीक है। फोर्थ शेड्यूल जो हमने कल देखा था और मैंने आपसे कहा था कि राज्यसभा के अंदर एलोकेशन ऑफ सीट्स की बात करता है, वो ये चीज है। तो यहाँ पे आपको एक चीज याद रखनी है जहां से यूपीएससी क्वेश्चन फंसाता है, वो ये, वो कह देगा कि राज्यसभा के अंदर हर एक स्टेट को यूनिफॉर्म रिप्रेजेंटेशन मिला है। तो क्या आपको यूनिफॉर्म दिख रहा है? यूनिफॉर्म नहीं है। सिक्किम की आवाज कम है, यूपी की आवाज ज्यादा है।
मध्य प्रदेश की आवाज़ ज़्यादा है, अरुणाचल प्रदेश की आवाज़ कम है। तो यहाँ पे हम क्या कह सकते हैं कि जिसकी पॉपुलेशन ज़्यादा उसको ज़्यादा आवाज़ मिली हुई है, यानी कि लार्जर स्टेट्स को ज़्यादा बड़ा रोल मिला हुआ है राज्यसभा के अंदर। तो यहाँ पे आप फंसेंगे नहीं, हर एक स्टेट को अलग अलग सीट्स मिली हुई हैं और वो सीटें कहाँ लिखी हैं, सीटें लिखी हैं फोर्थ शेड्यूल के अंदर। अगर आप देखना चाहें कि किस राज्य को कितनी सीटें हैं तो आप देख सकते हैं, नेट पे एक बार फोर्थ शेड्यूल सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। अब बचे ये बारह लोग। अच्छा, यूटी क्यों लिखा है? तो यूटी से भी किस तरह से लोग चुन के आएंगे, वो कुछ कुछ यूटी ऐसी होती हैं जैसे कि दिल्ली, पुडुचेरी और अब जम्मू एंड कश्मीर, जिनकी अपने लेजिस्लेटिव असेंबली है, तो वहां से भी इसी तरह से लोग चुन के आ जाएंगे, ठीक है। तो ज्यादा कुछ यूटी के बारे में आपको अलग से नहीं देखना। ये जो बारह लोग हैं इनको अलग से क्यों लिखा है? ये अलग से इसलिए लिखा है क्योंकि ये चुन के नहीं आते, इनको नॉमिनेट किया जाता है। इनको नॉमिनेट करता है कौन करता है? प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है इनको, ठीक है। ये जो लोग हैं, ऐसे कुछ लोग होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं किसी फील्ड के अंदर, इनकी राय लेना सबको ज़रूरी लगता है, लेकिन ये लोग जो हैं पब्लिक के अंदर पॉपुलर नहीं है, पब्लिक के अंदर ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। तो ये भी पता है कि ये लोग इलेक्शन नहीं जीत सकते क्योंकि ये पब्लिक में पॉपुलर नहीं है, लेकिन इनकी राय भी लेना ज़रूरी है। तो इसीलिए हमने प्रोविजन किया है कि भाई ऐसे लोगों को हम राज्यसभा के अंदर चुन के भेज देंगे, ठीक है। किस फील्ड से हो सकते हैं ये लोग? ये लोग हो सकते हैं एलसेस फील्ड से। एलसेस क्या होता है? लिटरेचर, साइंस, आर्ट्स और सोशल सर्विस। इन तीनों फील्ड में अगर कोई बहुत ज़्यादा अच्छा काम करके आया हुआ है तो उसको नॉमिनेट करके प्रेसिडेंट राज्यसभा में बिठा सकता है। जैसे कि हमारे मनमोहन सिंह जी थे, मनमोहन सिंह भी राज्यसभा से नॉमिनेटेड, राज्यसभा से नॉमिनेटेड मेंबर थे और वो पीएम बने। तो यहीं से आप ये भी याद रखेंगे कि पीएम, एक सवाल यह आ जाता है कि पीएम लोकसभा से ही होना चाहिए, ये जरूरी नहीं है। मनमोहन सिंह कहां से थे? मनमोहन सिंह जी राज्यसभा से थे, ठीक है। तो एलसेस कौन नॉमिनेट करता है? प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है। कौन कौन सी फील्ड? लिटरेचर, साइंस, आर्ट्स और सोशल सर्विस। तो ये आपको यहाँ पे I hope समझ में आ गया होगा, सब आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, तो इसलिए चिंता ना करें। जो लोग हमारे नोट्स परचेज नहीं करना चाहते वो साथ साथ लिखते चलें, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको रहेगा। तो ये सारी चीजें हो गई। फिर उसके बाद यहाँ पे लोग कैसे चुन के आते हैं, यहाँ के कितने मेंबर होते हैं लोकसभा के? लोकसभा के मेंबर होते हैं 530 प्लस 20 प्लस 2, ठीक है, प्लस 2 को मैं ब्रैकेट में लिखता हूं। 530 मेंबर्स कौन से होते हैं? स्टेट के अंदर डायरेक्टली इलेक्शन होंगे। स्टेट को छोटी छोटी जो मतलब देश है, देश के अंदर स्टेट्स को, देश जो है वो स्टेट्स में डिवाइडेड है, उन स्टेट्स को छोटी छोटी टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड कर दिया जाएगा। स्टेट्स के भी छोटे छोटे हिस्से कर दिए जाएंगे जिनको टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी कहा जाएगा। हर एक टेरिटोरियल, हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से कुछ कैंडिडेट खड़े होंगे और उनके बीच में इलेक्शन होगा। उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोग उन कैंडिडेट में से किसी एक के लिए वोट करेंगे, वो चुन के आ जाएगा और चुन के आने के बाद वो लोकसभा के अंदर बैठता है। तो लोकसभा के अंदर क्या होता है, जो लोग हैं वो डायरेक्टली लोगों को इलेक्ट करते हैं, अपने रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करते हैं। कहां से इलेक्ट करते हैं? फ्रॉम कॉन्स्टिट्यूएंसीज, कॉन्स्टिट्यूएंसीज से इलेक्ट करके वो आते हैं और यहां पे बैठते हैं, ठीक है।
तो पूरे देश को छोटे छोटे कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड कर रखा है, उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज में कैंडिडेट्स खड़े होते हैं और वो कैंडिडेट चुन के आते हैं और लोकसभा में बैठते हैं। 530 लोग राज्यों से चुन के आते हैं, यानी कि राज्यों को छोटी छोटी कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड किया और वहां से चुन के आते हैं। तो हमारे जो 28 राज्य हैं, 28 राज्यों में से 530 मेंबर आएंगे और 20 मेंबर कहां से आते हैं? यूनियन टेरिटरी से। यानी कि जो यूनियन टेरिटरी है उन यूनियन टेरिटरी को भी छोटी छोटी कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड होगा और वहां के जो लोग हैं वो उनको चुन के भेज देंगे। डायरेक्ट इलेक्शन होता है। कौन चुन रहा है? यहाँ पे पीपल डायरेक्टली इलेक्ट करके भेजते हैं। राज्यसभा में क्या होता है? राज्यसभा में लोगों ने स्टेट के एमएलए को चुना, लोगों ने एमएलए को चुना, एमएलए ने राज्यसभा के लिए एमपीज को चुना। यहां पे क्या हो रहा है? यहां पे लोगों ने डायरेक्टली एमपीज को चुना, इसीलिए इसको कहा जाता है कि डायरेक्ट इलेक्शन होता है। तो लोकसभा के अंदर लोग डायरेक्टली चुनते हैं, इसलिए इसको पीपल्स वॉइस कहा जाता है। और क्योंकि ये डायरेक्ट इलेक्शन है और पीपल्स वॉइस है, इसीलिए लोकसभा के अंदर मेजोरिटी जिस पार्टी की होगी वही गवर्नमेंट बनाएगा और तब तक गवर्नमेंट में रहेगा जब तक कि वो मेजोरिटी में है। इसको कहा जाता है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। ठीक है, यूनियन टेरिटरी, यूनियन टेरिटरी का भी आपको तरीका बता दिया। ये प्लस दो को मैंने ब्रैकेट में क्यों रखा है? क्योंकि ये जो दो मेंबर हैं ये नॉमिनेटेड मेंबर हुआ करते थे, नॉमिनेटेड मेंबर्स हुआ करते थे। कौन नॉमिनेट करता था? प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता था। किनको नॉमिनेट करता था? एक कम्युनिटी इंडिया में रहती है जिस कम्युनिटी का नाम है एंग्लो इंडियंस। एंग्लो इंडियंस का मतलब है, देखिए अंग्रेज आए थे तो ढेर सारे ब्रिटिशर्स यहाँ पे आए, उन्होंने इंडियन फीमेल से शादी कर ली, तो एक पेरेंट उनका हो गया अंग्रेज और एक पेरेंट हो गया इंडियन। ठीक है, अब ये जो अंग्रेज हैं ये इंडिया में ही रह गए, इंडिया में ही रहते हैं, इंडिया के ही सिटीजन है। इनका जो बच्चा हुआ वो बच्चा भी इंडिया का सिटीजन है, लेकिन उसकी जो कम्युनिटी है वो एंग्लो इंडियन है, उसकी कम्युनिटी एंग्लो इंडियन की तरह है। ठीक है, तो एंग्लो इंडियंस को रिप्रेजेंटेशन दी हुई थी कि दो मेंबर्स को प्रेसिडेंट एंग्लो इंडियन कम्युनिटी में से दो मेंबर को चुन के प्रेसिडेंट लोकसभा के अंदर बिठाएंगे। लेकिन अभी रिसेंटली 2019 के अंदर एक बिल आया था, वो बिल पास हो गया है और अब <clears throat> ये जो रिजर्वेशन था एंग्लो इंडियंस के लिए, ये रिजर्वेशन खत्म हो चुका है। देखिए पहले आता है बिल, बिल से बनता है एक्ट, तो कौन से एक्ट से ये रिजर्वेशन खत्म कर दिया है? 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हमने चेंज लेके आए, कॉन्स्टिट्यूशन को हमने अमेंड किया 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से, और एंग्लो इंडियंस का जो वो था रिजर्वेशन उसको खत्म कर दिया है। अब एंग्लो इंडियंस की नॉमिनेशन नहीं होती है। इसी 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से क्या किया है, एससी और एसटी की जो रिजर्वेशन है पार्लियामेंट के अंदर उसको 10 सालों के लिए और एक्सटेंड कर दिया है। ठीक है, ये आपको याद रखना है क्योंकि ये रिसेंट इवेंट है, करंट अफेयर्स का पार्ट है आपका।
तो ये यहाँ तक आपको मेंबरशिप समझ में आ गई होगी कि किस हाउस में कितने मेंबर होते हैं। राज्यसभा कभी भी डिसॉल्व नहीं होता, राज्यसभा नेवर डिसॉल्व, राज्यसभा का टर्म कभी भी खत्म नहीं होता, ये हमेशा चलता रहता है। राज्यसभा के जितने भी मेंबर हैं हर दूसरे साल, एवरी सेकेंड ईयर, हर दूसरे साल एक बटा तीन मेंबर जो हैं वो रिटायर कर जाते हैं, मतलब उनकी जो टर्म है, उनकी जो टर्म है, उनकी टर्म खत्म हो जाती है और उनके लिए इलेक्शन करा दिए जाते हैं। तो हर दूसरे साल वन बटा तीन जो मेंबर्स हैं उनकी टर्म के लिए इलेक्शन होते हैं। पर राज्यसभा, राज्यसभा एज अ बॉडी हमेशा एग्जिस्ट करेगी। हर दूसरे साल एक बटा तीन जो है उनकी टर्म खत्म होगी और उनके इलेक्शन कराए जाएंगे, दो बटा तीन अपना काम करती रहेगी। ठीक है, लोकसभा, लोकसभा हर पांच साल के बाद डिसॉल्व करानी होती है ताकि लोग जो हैं अपने पसंद के लोगों को चुन के भेज सकें। तो लोकसभा का टेन्योर है पांच साल का। यहाँ पे आप एक चीज और याद करेंगे कि हम एक इमरजेंसी आगे पढ़ने वाले हैं। मान लीजिए देश के अंदर एक नेशनल इमरजेंसी लगी हुई है, एक इमरजेंसी वाली सिचुएशन थी, तो जब इमरजेंसी लगी होती है तो लोकसभा की जो ये पांच साल की टर्म है इसको एक्सटेंड किया जा सकता है। कितना एक्सटेंड कर सकते हैं? एक बारी में एक साल के लिए एक्सटेंड कर सकते हैं और कितनी भी बार एक्सटेंड कर सकते हैं। और ये कब तक रहे, कब तक एक्सटेंड किया जा सकता है? मान लीजिए इमरजेंसी लगी, यहां पे इमरजेंसी लग गई, लोकसभा को डिसॉल्व होना था, यहां पे लोकसभा को डिसॉल्व होने का समय था, ठीक है, लेकिन डिसॉल्व होने से पहले ही इमरजेंसी लग गई। तो क्या कर सकते हैं हम, लोकसभा का जो टेन्योर है उसको एक साल के लिए बढ़ा दिया, वन ईयर के लिए बढ़ा दिया। फिर उसके बाद एक साल के बाद अभी भी इमरजेंसी लगी हुई है और हम चाहते हैं कि इलेक्शन नहीं हो सकते तो लोकसभा का टर्म बढ़ जाए, तो फिर से उसके टर्म को एक साल के लिए बढ़ा देते हैं, फिर एक साल के लिए बढ़ा देते हैं। ऐसा वो कब तक बढ़ा सकते हैं? जब तक इमरजेंसी लगी हुई है तब तक, जब तक इमरजेंसी लगी हुई है तब तक, प्लस में, प्लस में इमरजेंसी खत्म होने के छह महीने बाद तक, ठीक है, इमरजेंसी खत्म होने के छह महीने बाद तक इसको बढ़ाया जा सकता है, उससे आगे नहीं बढ़ाया जा सकता। राज्यसभा के जो मेंबर्स बनेंगे उनकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, कौन-कौन आदमी राज्यसभा का मेंबर बनने के लिए एलिजिबल है। अभी हम एलिजिबिलिटी की बात कर रहे हैं कि अगर आपको राज्यसभा के लिए चुनाव लड़ना है तो आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। आप सिटीजन होने चाहिए, आपकी जो उम्र है वो तीस साल की होनी चाहिए। साथ ही साथ आप इलेक्शन लड़ने से पहले ये बोलेंगे कि मैं ओथ लेने को तैयार हूं ऐसे किसी आदमी के सामने जिसको इलेक्शन कमीशन चुनेगा, ठीक है। आप तीस साल के सिटीजन होने चाहिए जो कि ओथ लेने को तैयार हो ऐसे आदमी के सामने जिसको इलेक्शन कमीशन बोलेगा। इलेक्शन कमीशन बोल देगा कि एक्स वाई जेड आदमी के पास जाके ओथ ले लेना, तब तुम इलेक्शन लड़ सकते हो, तो वो जाके ओथ ले लेगा, ठीक है। लोकसभा के अंदर कौन-कौन चुनाव लड़ सकता है? लोकसभा के अंदर चुनाव लड़ने के लिए आपका सिटीजन होना जरूरी है और आपकी उम्र पच्चीस साल होना बहुत जरूरी है, ठीक है। और साथ के साथ आप चुनाव लड़ने से पहले ओथ लेने के लिए तैयार होने चाहिए, और किस आदमी के सामने? उस आदमी के सामने जिसको इलेक्शन कमीशन बोल दे, ठीक है।
प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के लिए क्या चाहिए था? सिटीजन होना चाहिए था, 35 साल की उम्र चाहिए थी और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं होना चाहिए था। 35 साल की उम्र, लोकसभा में 25 साल, राज्यसभा में 30 साल। तो ये तो था चुनाव लड़ने के लिए जो जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। आपने चुनाव लड़ा और आप जीत के आ गए और अब आपको ओथ लेनी है। अब आप एमपी बन चुके हैं, अब आप एमपी बन चुके हैं तो आप ओथ किसके सामने लेंगे? आप ओथ लेंगे प्रेसिडेंट के सामने। ओथ लेंगे आप किसके सामने? प्रेसिडेंट के सामने आपको ओथ लेनी पड़ेगी। तो हमने अभी लोकसभा और राज्यसभा के बारे में क्या देख लिया कि इनके मेंबर्स कौन-कौन से होते हैं, मेंबर्स बनने के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन चाहिए होती है, और हमने देख लिया कि वो ओथ किसके सामने लेते हैं। ये दोनों चीज, ये तीनों चीजें हमने राज्यसभा और लोकसभा की देख ली। अब हमें देखना है राज्यसभा और लोकसभा के ऑफिसर्स कौन-कौन होते हैं। ये जो ऑफिसर वाला टॉपिक है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। राज्यसभा के दो ऑफिसर होते हैं, ऑफिसर का नाम होता है चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन, चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन। और लोकसभा के जो दो ऑफिसर होते हैं उनका नाम होता है स्पीकर और डिप्टी स्पीकर। जो चेयरमैन होता है राज्यसभा का वो कोई और नहीं बल्कि वाइस प्रेसिडेंट ही होता है। मैंने क्या बताया था, वाइस प्रेसिडेंट या तो राज्यसभा के चेयरमैन की तरह काम करता है या फिर वो प्रेसिडेंट की तरह काम कर रहा होता है, ठीक है। तो राज्यसभा का चेयरमैन कौन होता है? वाइस प्रेसिडेंट होता है। तो यहाँ पे एक जल्दी से देख लेते हैं कि वाइस प्रेसिडेंट के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि कौन चुनता है और कैसे बनता है वाइस प्रेसिडेंट। जो वाइस प्रेसिडेंट है उसको चुनने के लिए इलेक्शन होते हैं और इलेक्शन का एक इलेक्टोरल कॉलेज बनता है। इलेक्टोरल कॉलेज में कौन-कौन बैठा होता है? इसके अंदर सारे के सारे एमपी होते हैं, चाहे वो इलेक्टेड हो चाहे वो नॉमिनेटेड हो, सारे के सारे एमपी जो हैं वो बैठते हैं चुनाव के अंदर और एक वाइस प्रेसिडेंट को इलेक्ट कर लेते हैं। वाइस प्रेसिडेंट को इलेक्ट करने से पहले हमें 20 प्रपोजर और 20 सेकेंडर्स चाहिए होते हैं, ठीक है। तो 20 प्रपोजर और 20 सेकेंडर्स चाहिए होते हैं और जो भी कैंडिडेट आते हैं उनके लिए वोटिंग कौन करता है? वोटिंग करते हैं सारे के सारे एमपी। अगर वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव करना होता है तो कैसे रिमूव किया जाता है? वाइस प्रेसिडेंट को राज्यसभा के अंदर ही रिमूव कर देते हैं, एक मेजॉरिटी चाहिए होती है, मेजॉरिटी ऑफ टोटल मेंबरशिप, ठीक है, majority of total membership, majority of total membership से राज्यसभा के वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव किया जाता है। प्लस में लोकसभा जो है वो इससे बस एग्री कर जाए, लोकसभा एग्री कर जाए। ये तो वाइस प्रेसिडेंट का था, तो वाइस प्रेसिडेंट ही राज्यसभा का चेयरमैन बनता है, तो इसीलिए हम चेयरमैन के बारे में ज्यादा नहीं पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे डिप्टी चेयरमैन के बारे में, ठीक है। जब भी चेयरमैन की बात होगी तो आप वाइस प्रेसिडेंट के जो भी हमने प्रोविजन पढ़ रखे हैं सिर्फ उनको ही याद रखेंगे। डिप्टी चेयरमैन के बारे में बात की जाए तो डिप्टी चेयरमैन को कौन चुनता है? डिप्टी चेयरमैन को राज्यसभा के मेंबर्स चुनते हैं, सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा के मेंबर्स चुनते हैं। और कहां से चुनते हैं राज्यसभा के मेंबर्स? फ्रॉम राज्यसभा।
ठीक है, यानी कि जो राज्यसभा में चुन के लोग आए हुए हैं वही लोग आपस में किसी एक आदमी को चुन के बोल देंगे भाई आज से तू डिप्टी चेयरमैन, आज से तू डिप्टी चेयरमैन, तो वो डिप्टी चेयरमैन बन जाएगा। तो एक सवाल आता है कि क्या डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा के बाहर से चुना जा सकता है? बिल्कुल भी नहीं। डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा के अंदर से ही चुना जाएगा और उसको राज्यसभा के मेंबर्स ही चुनेंगे। पेपर के अंदर ये सिंपल सिंपल बातें जो हैं वो कंफ्यूज कर देती हैं जब ध्यान नहीं देते तो। इसीलिए डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा के अंदर से ही चुना जाएगा, राज्यसभा के मेंबर्स ही चुनेंगे। डिप्टी चेयरमैन की सीट कब खाली होगी, कब उसकी सीट का वेकेशन होगा? वेकेशन उसकी कब होगी? जब वो राज्यसभा का मेंबर नहीं रहेगा, ceases to be a member of Rajya Sabha, यानी कि अब वो राज्यसभा का मेंबर नहीं रहा। अगर वो राज्यसभा का मेंबर नहीं है तो वो डिप्टी चेयरमैन नहीं बन सकता। दूसरा तरीका क्या है, डिप्टी चेयरमैन ने डिप्टी चेयरमैन ने रिजाइन कर दिया। डिप्टी चेयरमैन किसको रिजाइन करता है? डिप्टी चेयरमैन रिजाइन करता है चेयरमैन को, यानी कि वाइस प्रेसिडेंट को। यहीं पे याद करें, वाइस प्रेसिडेंट किसको रिजाइन करता है? प्रेसिडेंट को। प्रेसिडेंट किसको रिजाइन करता है? वाइस प्रेसिडेंट को। डिप्टी चेयरमैन किसको रिजाइन करता है? डिप्टी चेयरमैन रिजाइन करता है चेयरमैन को, और चेयरमैन कोई और नहीं बल्कि वाइस प्रेसिडेंट ही है। ठीक है, तो डिप्टी चेयरमैन वाइस प्रेसिडेंट को रिजाइन करता है, ये याद रखना है आपको। ठीक है, फिर उसके बाद अगर हम रिमूवल की बात करें कि क्या हम किसी डिप्टी चेयरमैन को रिमूव भी कर सकते हैं, जैसे हम वाइस प्रेसिडेंट को कौन रिमूव करता है? वाइस प्रेसिडेंट को राज्यसभा के मेंबर्स वोटिंग करके रिमूव कर देते हैं। कैसे? मेजॉरिटी ऑफ टोटल मेंबरशिप से। किससे? Majority of total membership plus में लोकसभा उससे एग्री कर जाए। ये वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव करने का तरीका देखा था हमने। राज्यसभा के डिप्टी चेयरमैन को कैसे रिमूव किया जाता है? राज्यसभा के डिप्टी चेयरमैन को रिमूव करते हैं राज्यसभा के मेंबर, उसके ऊपर वोटिंग करके कि भाई हम इसको रिमूव करना चाहते हैं, और किस मेजॉरिटी से? मेजॉरिटी ऑफ टोटल मेंबरशिप से, मेजॉरिटी ऑफ टोटल मेंबरशिप। ठीक है, तो राज्यसभा के अंदर वोटिंग होगी कि हम इसको हटाना चाहते हैं और टोटल मेंबरशिप की अगर मेजॉरिटी आ जाए तो उसको रिमूव कर देते हैं। क्या इसके अंदर लोकसभा से एग्री कराना होता है? नहीं, इसमें लोकसभा से एग्री नहीं कराना, राज्यसभा इसको खुद ही हटा देगी। पूरा तरीका क्या होता है? पूरा तरीका ये होता है कि पहले एक रेजोल्यूशन लेके आते हैं, पहले एक नोटिस देते हैं, नोटिस देते हैं, नोटिस के अंदर ये लिखा होता है कि हम डिप्टी चेयरमैन को हटाना चाहते हैं, उसके लिए हम एक रेजोल्यूशन लाना चाहते हैं ताकि डिप्टी चेयरमैन को हटाया जा सके। नोटिस देके चौदह दिन का समय दिया जाता है। चौदह दिन के समय के बाद उस रेजोल्यूशन के ऊपर वोटिंग की जाती है, उस रेजोल्यूशन के ऊपर डिस्कशन होती है, वोटिंग की जाती है। अगर ये रेजोल्यूशन पास हो जाता है by majority of total membership, majority of total membership, तो डिप्टी चेयरमैन हट जाता है। इसमें लोकसभा का कोई भी रोल नहीं रहता। ठीक है, राज्यसभा का डिप्टी चेयरमैन कैसे हटता है वो देख लिया हमने।
जब राज्यसभा का, देखिए राज्यसभा में दो लोगों को हटाया जा रहा है, एक तो चेयरमैन को हटाया जा रहा है, ठीक है, और एक डिप्टी चेयरमैन को हटाया जा रहा है, दोनों के दोनों राज्यसभा में ही हटते हैं। जब चेयरमैन को हटाया जाता है राज्यसभा से तो चेयरमैन राज्यसभा के अंदर प्रेजेंट होता है, वहीं पे ही मौजूद होता है, राज्यसभा की जितनी भी बातें चल रही होती हैं उन सब बातों में पार्टिसिपेट करता है, वो उसके अंदर पार्ट लेता है, लेकिन चेयरमैन राज्यसभा को कभी भी प्रिसाइड नहीं करता, ठीक है। जब उसको रिमूव, जब उसके रिमूवल की प्रोसीडिंग चल रही होती है तब की बात है ये। जब चेयरमैन को रिमूव करने की बातें चल रही हैं तो चेयरमैन वहां पे मौजूद होगा, भाग लेगा डिस्कशन के अंदर, लेकिन प्रिसाइड नहीं करेगा और उस प्रोसीडिंग के ऊपर वोट भी नहीं डालेगा। तो यहाँ पे नहीं वाले हैं, यहाँ पे हाँ वाले हैं, ठीक है। तो जो चेयरमैन है वो प्रेजेंट होगा, पार्टिसिपेट करेगा, लेकिन प्रिसाइड नहीं करेगा और वोट नहीं डालेगा। जो डिप्टी चेयरमैन है, डिप्टी चेयरमैन प्रेजेंट होगा लेकिन वो पार्ट नहीं ले सकता, वो पार्ट नहीं ले सकता डिप्टी चेयरमैन, ठीक है। क्या वो प्रिसाइड कर सकता है? वो प्रिसाइड भी नहीं कर सकता। क्या वो वोट डाल सकता है? वो वोट भी नहीं डाल सकता। तो ये हमारे ऑफिसर्स का जो आपको जानना चाहिए वो मैंने यहाँ पे आपको बताया, ठीक है। अगर अब हम स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की बात करें तो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर कहाँ से चुने जाते हैं? इनको लोकसभा के मेंबर चुनते हैं। कहाँ से चुनते हैं? लोकसभा के अंदर से ही चुनते हैं। तो ढेर सारे लोकसभा के मेंबर्स आए हुए हैं, ठीक है, लोकसभा बनी हुई है ये। ये लोग आपस में ही आपस में ही अपने ही किसी दो मेंबर्स को उठा लेते हैं कि भाई साहब आप हो गए आज से स्पीकर और आप हो गए आज से डिप्टी स्पीकर। तो इस तरह से इस तरह से स्पीकर और डिप्टी स्पीकर को ये चुन लेते हैं आपस में ही। जो कन्वेंशन चला रहा है, कन्वेंशन ये है कि जो स्पीकर होता है वो रूलिंग पार्टी से होता है, ये कन्वेंशन है सिर्फ, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा। स्पीकर रूलिंग पार्टी से होता है और जो डिप्टी स्पीकर है ये अपोजिशन पार्टी से होता है। ये सिर्फ एक प्रथा चलती आ रही है, ठीक है। तो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर कौन चुनता है? लोकसभा के मेंबर्स चुनते हैं। कहां से चुनेंगे? लोकसभा के अंदर से ही चुनेंगे। अब ये जो मेंबर चुन के आए इसकी वेकेशन अगर देखी जाए, जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर चुने ये कैसे कैसे अपनी सीट को खाली करते हैं। अगर वो लोकसभा का मेंबर नहीं रहा, अगर वो सीज कर जाए लोकसभा का मेंबर रहने से, तो वो स्पीकर या डिप्टी स्पीकर भी नहीं रह सकता। अगर वो रिजाइन कर दे, रिजाइन कौन किसको रिजाइन करता है? स्पीकर जो है वो रिजाइन करता है डिप्टी स्पीकर को, और डिप्टी स्पीकर रिजाइन करता है स्पीकर को। तो दोनों के दोनों आपस में चिट्ठियां अदला बदली करते रहते हैं रेजिग्नेशन की। रिमूवल की अगर बात की जाए तो रिमूवल का प्रोसेस बिल्कुल डिप्टी स्पीक डिप्टी चेयरमैन के जैसा है। इसके अंदर क्या होता है, एक नोटिस दिया जाता है, नोटिस के बाद चौदह दिन का समय मिलता है, चौदह दिन के समय के बाद एक रेजोल्यूशन आता है, इस रेजोल्यूशन के ऊपर डिस्कशन होती है, लोकसभा के अंदर ही हो रहा है ये सब कुछ, ठीक है। लोकसभा में नोटिस दिया, चौदह दिन गए, रेजोल्यूशन आया लोकसभा के अंदर, इसके ऊपर डिस्कशन हो रही है। अगर लोकसभा की मेंबर्स वोटिंग के अंदर एक मेजोरिटी दे देते हैं, मेजोरिटी ऑफ टोटल मेंबरशिप, ठीक है, टोटल मेंबरशिप की मेजोरिटी मिल जाती है तो लोकसभा के जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर हैं वो रिमूव हो जाते हैं। क्या इसमें राज्यसभा का कोई रोल रहा? राज्यसभा का रोल नहीं रहा इसके अंदर, ठीक है। जब स्पीकर या डिप्टी स्पीकर के रिमूवल की प्रोसीडिंग चल रही होती है, रिमूवल की प्रोसीडिंग चल रही है, ठीक है, लोकसभा की बात कर रहे हैं, रिमूवल की बात कर रहे हैं, तो जब स्पीकर के रिमूवल की बात चल रही है, स्पीकर के रिमूवल की बात चल रही है, तो वो प्रेजेंट होता है लोकसभा के अंदर। प्रेजेंट होने के साथ साथ वो हिस्सेदारी भी लेता है, हिस्सेदारी भी लेता है किस चीज में? सारी डिस्कशंस के अंदर वो हिस्सेदारी लेता है, अपनी बात सामने रखता है। क्या वो प्रिसाइड करता है? वो प्रिसाइड नहीं कर सकता, वो प्रिसाइड नहीं कर सकता। क्या वो वोटिंग कर सकता है? जी हाँ, वो वोट डाल सकता है, लेकिन वोट डालेगा सिर्फ पहली बारी में, ठीक है, फर्स्ट इंस्टांस में। सेकंड इंस्टांस में या डेडलॉक के केस में वोट नहीं डालता, डेडलॉक में नहीं डालेगा, फर्स्ट इंस्टांस में डालेगा। इसका क्या मतलब है ये आपको थोड़ी देर में क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अभी बस आप याद कर लीजिए कि जब स्पीकर के रिमूवल की बात चल रही है तो वो प्रेजेंट होगा, पार्टिसिपेट भी करेगा, लेकिन प्रिसाइड नहीं कर सकता, पर वो वोट डाल सकता है। डिप्टी स्पीकर क्या कर सकता है? डिप्टी स्पीकर प्रेजेंट होगा लेकिन वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, वो प्रिसाइड नहीं कर सकता और वो वोट नहीं डाल सकता। तो डिप्टी स्पीकर और डिप्टी चेयरमैन का ऑलमोस्ट सेम है। डिप और स्पीकर और चेयरमैन में एक फर्क है कि स्पीकर को वोट डालने की ताकत दी हुई है, और यहां से आपका क्वेश्चन निकलता है कि रिमूवल प्रोसीडिंग के दौरान क्या स्पीकर वोट डाल सकता है, तो जवाब होगा बिल्कुल वो वोट डाल सकता है। तो ये थे आपके लोकसभा और राज्यसभा के ऑफिसर्स। अब जो कंडक्ट ऑफ बिजनेस के कुछ आर्टिकल्स हैं, ठीक है, ये सब अभी हम डिटेल में देखेंगे, ये सिर्फ ओवरव्यू आपको याद रखने के लिए। सारे के सारे जितने भी मेंबर ऑफ Parliament चुन के आ जाएंगे, जितने भी मेंबर ऑफ Parliament अपनी लोकसभा या राज्यसभा में आएंगे, उनको ओथ लेनी होती है। किसके सामने? प्रेसिडेंट के सामने वो ओथ लेते हैं। ये जो ओथ है ये कहाँ लिखी हुई है? ये आपके थर्ड शेड्यूल के अंदर लिखी हुई है। फर्स्ट शेड्यूल के अंदर आपकी यूनियन और उसकी टेरिटरीज आती हैं। सेकंड शेड्यूल के अंदर आपकी सैलरी आती है, कुछ लोगों की इमोल्यूमेंट्स आते हैं, प्रिविलेजेस आते हैं। थर्ड शेड्यूल के अंदर आपकी ओथ आती है। फोर्थ शेड्यूल के अंदर राज्यसभा के अंदर हर स्टेट को कितनी सीट अलॉटेड है वो आती हैं, ये हम देख चुके हैं। फिफ्थ शेड्यूल के अंदर शेड्यूल्ड एरिया और शेड्यूल्ड ट्राइब की बात होती है, लेकिन तामेमी स्टेट के शेड्यूल्ड एरिया और शेड्यूल्ड ट्राइब की बात नहीं होगी। सिक्स्थ शेड्यूल के अंदर तामेमी एरिया के ट्राइबल एरियाज की बात होगी, तामेमी एरियाज के ट्राइबल एरियाज की बात होती है। सेवंथ शेड्यूल के अंदर आपकी लिस्ट है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। एट्थ शेड्यूल के अंदर आपकी ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, ऑफिशियल लैंग्वेजेस। नाइन्थ शेड्यूल हमने कल ही देखा फंडामेंटल राइट्स के अंदर। टेंथ शेड्यूल के अंदर डिस्क्वालिफिकेशन वाला है। तो अभी आप याद करें, मैंने आपसे बोला था कि प्रेसिडेंट की Parliament के अंदर एक पावर जो है वो ये कि आर्टिकल 102 क्लॉज 1, और 102 क्लॉज 2 जो है वो डिस्क्वालिफिकेशन की बात करता है। प्रेसिडेंट जो है आर्टिकल 102 क्लॉज 1 के अंदर जो डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं उसके अंदर फाइनल अथॉरिटी प्रेसिडेंट की है, जो कि इलेक्शन कमीशन के अकॉर्डिंग ही डिसाइड करेगा कि हम इस मेंबर को डिस्क्वालीफाई करें या ना करें। ठीक है, कोई मेंबर डिस्क्वालीफाई होगा या नहीं होगा 102 1 के अंदर वो प्रेसिडेंट डिसाइड करता है इलेक्शन कमीशन के अकॉर्डिंग। 102 2 जो है ये डायरेक्टली जुड़ा हुआ है टेंथ शेड्यूल से। इलेवेंथ शेड्यूल और ट्वेल्थ शेड्यूल ये आपके पंचायत की लिस्ट और म्यूनिसिपैलिटी की लिस्ट है जो कि सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट से आई है। ठीक है, तो ये भी हम देखते जा रहे हैं साथ साथ, इसलिए आपको दोबारा से रिवाइज करा दी है। तो जो कंडक्ट ऑफ बिजनेस की बात होती है, कंडक्ट ऑफ बिजनेस के अंदर सबसे पहले तो एमपी जैसे ही अपने हाउस के अंदर घुसेंगे वो प्रेसिडेंट के सामने ओथ लेगा कि अब मैं ढंग से काम करूंगा। ठीक है, अभी तक मैंने जितना भी क्राइम किया वो उस अब मैं क्राइम नहीं करूंगा, मतलब मजाक में बोल रहा हूं बस। ठीक है, एमपी जो है वो प्रेसिडेंट के सामने ओथ लेगा। फिर उसके बाद हाउस के अंदर मैंने आपसे कहा, हाउस के अंदर ये कोई भी बिल आता है, ठीक है, तो हाउस जो है वो मीटिंग करता है, वो सिटिंग करता है, सिटिंग हो रही है। तो मान लीजिए हाउस के मेंबर हैं 545 और सिर्फ 10 लोग आ गए, 10 लोग आ गए। हाउस के अंदर ज्यादातर जो डिसीजन होते हैं, डिसीजन होते हैं मेजोरिटी पे, और वो मेजोरिटी कौन सी होती है, 50% प्लस 1 प्रेजेंट एंड वोटिंग। यानी कि हाउस के अंदर जितने लोग प्रेजेंट हैं उन प्रेजेंट में से जितने लोग वोट दे रहे हैं, यानी कि जो लोग आए हुए हैं और वोट डालने के लिए इच्छुक हैं वो लोग वोट डालेंगे। उन लोगों में से अगर किसी चीज को 50% प्लस 1 वोट मिल जाता है तो वो चीज जो है वो पास हो जाती है। यानी कि कोई बिल आया, इस बिल के ऊपर डिस्कशन हो रही है, उस हाउस के अंदर 100 लोग उस दिन आए थे, 100 में से 90 लोगों ने कहा कि हम वोट डाल रहे हैं, हम प्रेजेंट भी हैं और वोट भी डाल रहे हैं। तो इस बिल को पास करने के लिए कितने लोगों की मेजोरिटी चाहिए? इस बिल को पास करने के लिए 50% इसका 45 हो गया, 45 प्लस 1 वोट चाहिए, 45 प्लस 1 वोट चाहिए। अगर इतना मिल गया तो ये पास हो जाएगा। क्या ये आपको सही लगता है? ठीक है, ये ये तो बहुत कम नंबर है, मान लीजिए इससे भी कम नंबर ले लेते हैं, एकदम एक्सट्रीम एग्जांपल लेके चलते हैं। ठीक है, एक्सट्रीम एग्जांपल क्या है, मान लीजिए किसी दिन कोई बिल आना था, किसी दिन कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट बिल हाउस के अंदर आना था, हाउस के अंदर उस उस दिन सिर्फ 10 लोग आए, केवल और केवल 10 लोग आए। ठीक है, बिल के ऊपर इन 10 लोगों ने डिस्कशन करी, इन 10 लोगों ने डिस्कशन करी, फिर उसके बाद केवल 8 लोगों ने कहा कि हम वोटिंग डालने को तैयार हैं। 8 में से 7 लोगों ने वोट डाल दिया, 7 लोगों ने वोट डाल दिया। तो लोग कहेंगे कि देखो जो बिल है, बिल को कितनी ज्यादा मेजोरिटी मिली है, प्रेजेंट एंड वोटिंग कितने लोग थे, 8 लोग प्रेजेंट एंड वोटिंग थे, और 8 में से 7 लोगों ने उस बिल के फेवर में वोट किया है, तो ये बिल पास कर दो। तो जो तो आप खुद कहेंगे कि भाई साहब 545 मेंबर टोटल हैं, उस दिन 10 लोग आए थे, तो आपने इसके ऊपर चर्चा ही क्यों करी, आपने इसके ऊपर चर्चा ही क्यों की, 10 लोगों की क्या ही बात माने हम, है ना। तो तो इसीलिए हमने एक सेफ गार्ड दिया हुआ है और उस सेफ गार्ड का नाम है कोरम। सेफ गार्ड का नाम है कोरम, यानी कि किसी भी हाउस के अंदर कोई भी मीटिंग तब तक नहीं होगी जब तक एक मिनिमम नंबर ऑफ लोग वहां पे नहीं बैठे होंगे। यानी कि कुछ ना कुछ मिनिमम नंबर होना चाहिए लोगों का वहां पे प्रेजेंट होना, तभी मीटिंग होगी। और कोरम कितना है? कोरम है वन टेंथ, ठीक है, एक बटा दस मेंबर जब होंगे हाउस के अंदर तभी उसके ऊपर चर्चा की जा सकती है, तभी जो चीज है उसके ऊपर फैसला लिया जा सकता है, ठीक है। तो यानी कि जब लोकसभा के अंदर मिनिमम पचपन लोग बैठे होंगे तभी उसकी मीटिंग होगी। अगर किसी दिन ऐसा है कि कोरम नहीं है, एक बटा दस मेंबर भी Parliament के अंदर या लोकसभा के अंदर राज्यसभा के अंदर नहीं बैठे एक बटा दस मेंबर भी, तो जो उसका प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, प्रिसाइडिंग ऑफिसर उस मीटिंग को या तो सस्पेंड कर देगा, सस्पेंड करके कहेगा कि जब तक बाकी लोग नहीं आ जाते तब तक हम कोई बात नहीं कर रहे, या फिर वो एडजर्न कर देगा, एडजर्न कर देगा कि भैया बाद में कभी मिलेंगे, आज तो नहीं मिल रहे, या फिर कुछ घंटों के बाद मिलेंगे, अभी तो बात नहीं हो सकती, अभी जो कोरम है वो पूरा नहीं हुआ। कोरम को आप कैसे याद रखेंगे? Minimum number of members which should be present for a meeting to convene. इस तरह से आप एक सिंपल सी डेफिनेशन याद रख सकते हैं। तो क्या याद रखना है? कोरम याद रखना है, कितना होता है? One by tenth of membership of house, house की मेंबरशिप का एक बटा दस, ठीक है। अगर कोरम नहीं होता तो कौन उस कोर उस मीटिंग को सस्पेंड या एडजर्न करता है? Presiding officer. प्रिसाइडिंग ऑफिसर क्या होता है? लोकसभा के अंदर प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा स्पीकर, अगर स्पीकर प्रेजेंट नहीं है तो डिप्टी स्पीकर। राज्यसभा के अंदर प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है चेयरमैन, अगर चेयरमैन नहीं है प्रेजेंट किसी वजह से तो डिप्टी चेयरमैन, ठीक है। तो जो भी प्रिसाइड कर रहा होगा उस मीटिंग को सही से चला रहा होगा उसको प्रिसाइडिंग ऑफिसर कहते हैं, वो डिसाइड करता है। जो डिसीजन होते हैं हाउसेस के अंदर वो डिसीजन कैसे लिए जाते हैं? डिसीजन लिए जाते हैं majority of present and voting से, प्रेजेंट एंड वोटिंग की मेजॉरिटी से लिए जाते हैं, यानी कि fifty percent plus one of present and voting. अगर कहीं पे कोई डेडलॉक आ जाता है तो फिर आपको ज्वाइंट सेशन या ज्वाइंट सिटिंग बुलानी होती है। कौन बुलाता है इसको? प्रेसिडेंट बुलाता है, ठीक है। अब हम डिस्क्वालिफिकेशन को भी, या चलिए वो बाद में देखते हैं, पहले अपने नोट से थोड़ा सा देख लेते हैं। अब जो नोट्स हम अपनी इस वीडियो के अंदर यूज़ करेंगे वो हैंड रिटन नोट्स हैं M laxmikant से। अगर आप हमारे वो नोट्स लेना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो लाइक करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब जो अभी तक पढ़ा है उसको एक बार जल्दी से हम नोट्स से देख लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। वैसे मैं आपको एक टेबल की फॉर्म में, फ्लो चार्ट की फॉर्म में आपको वो वाले पेज भी अटैच करके दे दूंगा। Parliament के जो हमारे प्रोविजन है वो आर्टिकल 79 से लेके 123 तक जाते हैं, 78 तक हम कल देख ही चुके हैं। 79 देखिए Parliament चालू हो रहा है तो सबसे पहले तो यही बताएंगे कि Parliament के कॉन्स्टिट्यूएंट्स कौन-कौन से हैं। तो Parliament कंसिस्ट करता है एक प्रेसिडेंट का, एक लोकसभा से और एक राज्यसभा से। लोकसभा का नाम है हाउस ऑफ द पीपल, राज्यसभा का नाम है काउंसिल ऑफ, ये स्टेट्स है, आई हटा लीजिएगा स्टेट्स। दो हाउसेज हैं इसलिए इसको बाय कैमरल कहा जाता है। बाय का मतलब टू, कैमरल का मतलब हाउसेज। तो बाय कैमरल लेजिस्लेचर है इंडिया का।
कंपोजिशन ऑफ हाउसेज की बात करें तो राज्यसभा की कंपोजिशन देखेंगे और लोकसभा की देखेंगे। राज्यसभा के अंदर 238 मेंबर्स प्लस 12 इसी तरह याद किया था। 12 जो है वो प्रेसिडेंट चुनता है एलसेस से, एलसेस लिटरेचर, साइंस, आर्ट्स और सोशल सर्विस से। ऐसे लोग जिनकी स्पेशल नॉलेज है या फिर प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है इन चार फील्ड में, वो राज्यसभा के अंदर नॉमिनेट किए जा सकते हैं, प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है। इसका मैंने आपको एक एग्जांपल मनमोहन सिंह का दिया था, एक और एग्जांपल आप याद कर सकते हैं सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर भी नॉमिनेट होके ही राज्यसभा में बैठा था। 238 जो मेंबर्स हैं, 238 मेंबर्स स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी टेरिटरी के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। हर स्टेट की कितने लोग, हर स्टेट के कितने रिप्रेजेंटेटिव राज्यसभा में आएंगे, वो कहाँ लिखे हुए हैं? वो लिखे हैं फोर्थ शेड्यूल के अंदर। कौन चुन के भेजता है इनको? इनको स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्टेड मेंबर्स चुन के भेजते हैं, इलेक्टेड मेंबर्स। ये इंपॉर्टेंट याद रखना है आपको। नॉमिनेटेड मेंबर्स जो है वो राज्यसभा में इलेक्शन में वो नहीं लेते, हिस्सा नहीं लेते हैं, ठीक है। स्पेलिंग देख लीजिएगा, वो लिख नहीं पाया मैं। और कौन सा तरीका फॉलो होता है? Proportional representation by single transferable vote, ठीक है। और आपके लोकसभा के जो मेंबर्स देखें तो लोग, ये आर्टिकल नंबर लिखा है 80 और 81, ये आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, जहां पे याद रखना होगा मैं आपको बताऊंगा। 81 आर्टिकल लोकसभा का, इसके अंदर 530 जो लोग हैं वो डायरेक्ट राज्यों से, स्टेट्स में डायरेक्ट इलेक्शन होंगे। जो जनता है, पीपल है, पीपल पीपल डायरेक्टली इलेक्ट करेंगे अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को और वो एमपी बनेंगे। यूनियन टेरिटरी से 20 लोग चुन के आएंगे। कॉन्स्टिट्यूशन हमारा कहता है कि यूनियन टेरिटरी से कैसे लोग आएंगे ये Parliament डिसाइड करेगा। और Parliament ने क्या डिसाइड किया? Parliament ने ये डिसाइड किया कि यहाँ पे भी डायरेक्ट इलेक्शन कराए जाएंगे। दो मेंबर जो है वो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के होने चाहिए थे जिनको प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता था लोकसभा के अंदर, लेकिन एक बिल आया था 2019 में, 126 अमेंडमेंट बिल। ये अमेंडमेंट बिल पास होके बन गया है 104th अमेंडमेंट एक्ट। एक्ट जब वो आया था तब उसका नंबर 126 था, पास हो गया तो उसका हो गया 104th अमेंडमेंट एक्ट। तो 104 अमेंडमेंट एक्ट से ये हटा दिया गया है, ठीक है। अच्छा, जब जब भी हम वो करेंगे, इलेक्शन होंगे लोकसभा के, तो स्टेट्स को ढेर सारी कॉन्स्टिट्यूएंसीज के अंदर डिवाइड किया जाएगा। तो कॉन्स्टिट्यूएंसीज कैसे बनाई जाएंगी? कॉन्स्टिट्यूएंसी ऐसे बनाई जाएंगी कि जितनी भी आप, आपके पॉपुलेशन का क्राइटेरिया इसके अंदर आएगा। मतलब ये है कि जितनी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी होगी उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में, या फिर चलिए आप इसको इस तरह देखिए, ये एक राज्य है और ये एक राज्य है, इस राज्य के अंदर इतने लोग रहते हैं और इस राज्य के अंदर ढेर सारे लोग रहते हैं, ढेर सारे लोग रहते हैं। तो इस राज्य को ढेर सारी कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड किया जाएगा। तो क्या ध्यान रखेंगे? ध्यान ये रखते हैं कि जितनी भी सीट इस राज्य को मिली हुई है, total seats total seats divide by population जो है वो बराबर होनी चाहिए, इसकी भी और इसकी भी, ठीक है। यानी कि पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग हम सीटों को डिवाइड कर देंगे। जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसके अंदर भी यही ध्यान रखा जाएगा। तो इतना आपको ये डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है, बस ये याद रख लें कि ये प्रोपोर्शन सेम रखने की कोशिश की जाती है सीट्स और पॉपुलेशन की। और क्या ध्यान में रखते हैं? ध्यान में ये रखते हैं कि राज्यों की कौन सी पॉपुलेशन लेंगे, स्टेट्स की कौन सी पॉपुलेशन लेंगे। स्टेट्स की पॉपुलेशन लेंगे 1971 सेंसस में जो आई थी वो, ठीक है। एक राज्य की कितनी सीटें होंगी, कितनी सीटें होंगी लोकसभा में, ये 1971 के सेंसस के आधार पर निकाला गया है। स्टेट्स को हम कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड करेंगे तो उस कॉन्स्टिट्यूएंसी की पॉपुलेशन बाय सीट्स की रेशियो भी सेम रखते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूएंसी की कौन सी पॉपुलेशन लेंगे? कॉन्स्टिट्यूएंसी की पॉपुलेशन लेंगे 2001 के सेंसस की, बस इतना याद रख लें। राज्य की कौन सी पॉपुलेशन लेंगे? 1971 सेंसस, और कॉन्स्टिट्यूएंसी की कौन सी पॉपुलेशन लेंगे? 2001 का सेंसस, बस इतना आप याद रख लें, ठीक है। ये आर्टिकल 82 ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, ये बस ये कहता है कि जब भी सेंसस हो जाएगा, हर 10 साल के बाद सेंसस होता है, जनगणना, ठीक है, लोगों की देश के अंदर कितनी पॉपुलेशन है, कितने लोग रहते हैं, उसकी जनगणना होती है, वो जब भी हो जाएगी उसके बाद Parliament के अंदर सीट्स को एडजस्ट किया जाएगा, ठीक है। तो बस यही लिख दिया कि 2026 तक स्टेट्स के लिए पॉपुलेशन कौन सी लेंगे, 1971, और 2026 तक कॉन्स्टिट्यूएंसीज के लिए पॉपुलेशन लेंगे 2001 की। यहाँ पे हो सकता है मैं गलती से 2016 मुझे कहीं दिखाई दिया था, नहीं 2026 ही है, ये 16 जैसा दिख रहा है पर ये 26 है, ठीक है। तो ये पॉपुलेशन का देख लिया, सीट का देख लिया, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर हमें देखनी है ड्यूरेशन। 83 के अंदर ड्यूरेशन देखने को मिलती है। राज्यसभा की ड्यूरेशन क्या है? इनडेफिनेट, ये कभी भी खत्म नहीं होता राज्यसभा, इसके सिर्फ एक तिहाई मेंबर रिटायर हो जाते हैं हर दूसरे साल, ठीक है। लोकसभा हर पांच साल के बाद, पहली मीटिंग से पांच साल के बाद डिसॉल्व हो जाती है। इमरजेंसी अगर लगी हुई है तो इसके पांच साल को एक्सटेंड किया जा सकता है, एक साल एट अ टाइम, ठीक है। लेकिन जब इमरजेंसी खत्म हो गई तो उसके सिर्फ छह महीने बाद तक किया जा सकता है, ये मैं आपको समझा चुका हूं ऑलरेडी। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो 30 साल का सिटीजन जो कि ओथ लेने को तैयार हो ऐसे आदमी के सामने जिसको इलेक्शन कमीशन चुने। इलेक्शन कमीशन एक्स वाई जेड को चुनेगा तो उसके सामने ओथ ले रहे हो तो तुम कैंडिडेट बन सकते हो एमपी बनने के लिए, ये कैंडिडेट बनने के लिए क्वालिफिकेशन है। लोकसभा में कौन इलेक्शन लड़ सकता है? जो 25 साल का हो, सिटीजन हो और ओथ लेने को तैयार हो इलेक्शन कमीशन के किसी के सामने। तो ये कैंडिडेट के लिए, जब ये कैंडिडेट चुन के, अगर ये चुन गया और ये एमपी बन गया, मेंबर ऑफ Parliament बन गया, तो ये ओथ किसके सामने लेगा? तो ये ओथ लेगा प्रेसिडेंट के सामने। कैंडिडेट ओथ लेता है ऐसे आदमी के सामने जिसको इलेक्शन कमीशन चुने, और एमपी ओथ लेता है प्रेसिडेंट के सामने। तो यहाँ पे ये कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है।
फिर उसके बाद पिचासी, छियासी, सतासी, ये आपको आर्टिकल नंबर से याद रखना है, 85, 86, 87। यहाँ पे प्रेसिडेंट का रोल है। तो मैंने आपको जब पहले ही चार्ट बनाया था तो प्रेसिडेंट के रोल बताए थे। प्रेसिडेंट समन करता है, प्रोरोग करता है और लोकसभा को डिसॉल्व करता है। तो यही लिखा हुआ है पिचासी, छियासी और सॉरी पिचासी, पिचासी के अंदर ये तीन चीजें लिखी हुई हैं, ठीक है। पिचासी के अंदर वो समन, प्रोरोग और डिसॉल्व की बात करता है, ठीक है। तो जो प्रेसिडेंट है वो समन करेगा, समन करेगा हाउसेस को, और इस तरह से समन करेगा कि दो सेशन के बीच में छह महीने का समय पूरा ना हुआ हो। जो प्रेसिडेंट है वो प्रोरोग करता है, यानी कि जब एक सेशन खत्म हो रहा है तो आखिरी दिन प्रेसिडेंट बोलता है कि बस ये सेशन को यहाँ पे हम खत्म करते हैं, पूरा का पूरा सेशन जो बजट सेशन था वो खत्म हो गया है, या फिर मानसून सेशन था वो खत्म हो गया, और इस खत्म होने को कहा जाता है प्रोरोग करना, ठीक है। हर दिन की मीटिंग को खत्म करने को कहते हैं एडजर्न करना। एडजर्न करने का मतलब ये नहीं है कि मीटिंग खत्म हो गई, एडजर्न करने का मतलब ये है कि यार बहुत काम हो गया, बीवी बच्चों की याद आ रही है, खाना भी खाना है, तो एक काम करते हैं, जो काम है अब हम कल दोबारा से देखेंगे। तो हमने क्या कर दिया, हमने काम को पोस्टपोन कर दिया है, पोस्टपोन कर दिया है हमने काम को, ठीक है। तो हर दिन ये एडजर्न किया जाता है, यानी कि काम को हर दिन पोस्टपोन करके घर चले जाते हैं, फिर अगले दिन आके काम करेंगे, फिर घर चले जाएंगे, फिर अगले दिन काम करेंगे। ऐसा कब तक करते रहेंगे? जब तक उनका आखिरी दिन ना आ जाए। और आखिरी दिन क्या होगा, आखिरी दिन प्रेसिडेंट आएगा और कहेगा भैया बहुत काम हो गया इस सेशन में, अब इसको किया जाए प्रोरोग, ठीक है। एडजर्न करने की पावर किसके पास है? उस हाउस का जो भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा, यानी लोकसभा के प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होगा? स्पीकर, स्पीकर की एब्सेंस में डिप्टी स्पीकर, राज्यसभा का प्रिसाइडिंग ऑफिसर चेयरमैन, चेयरमैन की एब्सेंस में डिप्टी चेयरमैन, ठीक है। तो प्रोरोग समझ गए आप। तो समन, प्रोरोग और डिसॉल्व 85 आर्टिकल कहता है, और किसकी ताकत है? ये प्रेसिडेंट की ताकत है, ठीक है। अभी हम जब एडजर्नमेंट देखेंगे, अभी आगे एडजर्नमेंट को और भी देखना है, तो दो तरह की एडजर्नमेंट देखेंगे। एक होती है एडजर्नमेंट नॉर्मल, अगर प्रिसाइडिंग ऑफिसर कह दे कि मैं हाउस को एडजर्न कर रहा हूं, बस ये बोल के चला गया, तो इसमें उसने कोई डेट नहीं दी। प्रिसाइडिंग ऑफिसर अगर ऐसे बोले कि the house is adjourned till seven A M, seven A M on second December, तो इसका मतलब क्या है कि हाउस जो है एक डेट बता दी गई है, उस डेट को, उस टाइम को हाउस के सारे के सारे लोग फिर से आके मिलेंगे, तो ये एडजर्नमेंट होती है, ठीक है। इसको कहा जाता है एडजर्नमेंट। और एक होता है adjournment sine die. Sine die के अंदर वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर बस ये कह देता है कि हाउस जो है वो एडजर्न हो गया, वो डेट बता के नहीं जा रहा, ठीक है। तो एडजर्नमेंट साइन डाई मतलब इनडेफिनेटली, मैंने कोई डेट नहीं बताई है, प्रिसाइडिंग ऑफिसर ऐसे ही बोल के चला गया, अभी हमें डेट नहीं पता कब मिलना है, और वैसे एडजर्नमेंट के अंदर डेट बताई जाती है।
कौन एडजर्न करता है? इसको प्रिसाइडिंग ऑफिसर करता है, ये दोनों ही काम, ये याद रखना आपको, ठीक है। ये हो गया पिचासी, पिचासी के अंदर समन, प्रोरोग और डिसॉल्व आ गया। फिर उसके बाद आता है आपका आर्टिकल नंबर 86। 86 के अंदर क्या है, जो प्रेसिडेंट है वो एड्रेस कर सकता है या मैसेज भेज सकता है। प्रेसिडेंट को अपनी कोई बात पहुंचानी थी किसी हाउस तक, या तो वो खुद जाके एड्रेस कर दे उस हाउस को या फिर मैसेज पहुंचा दे, ठीक है। जब भी वो मैसेज पहुंचा देगा तो उसको कंसिडर करना पड़ेगा, ये भी आपको मैं बता चुका हूं उसी फ्लो चार्ट के अंदर। 87 आपको आर्टिकल नंबर से याद रखना है, ठीक है। तो 85, 86 और 87 प्रेसिडेंट से जुड़े हैं और आपको ये तीनों आर्टिकल नंबर याद रखने हैं। 85 है स्पेशल एड्रेस वाला। स्पेशल एड्रेस कब होगा? पहला सेशन जनरल इलेक्शन के बाद लोकसभा के, और पहला सेशन हर साल का। इसके अंदर दोनों हाउसेस को बोलेगा भैया साथ में आओ, मुझे कुछ कहना है। जो भी वो बात कहेगा उसके ऊपर वोटिंग होगी, उसको कहा जाता है मोशन ऑफ थैंक्स। प्रेसिडेंट की स्पीच को एक चिट्ठी में लिख दिया जाएगा, एक पेज पे लिख दिया जाएगा और उस पेज के ऊपर वोटिंग होगी। ये मोशन ऑफ थैंक्स हाईलाइट करेगा गवर्नमेंट की पॉलिसीज को, विजन को और अप्रोच को, यानी कि गवर्नमेंट क्या करना चाह रही है, ठीक है। और इसको अगर वो पास नहीं करा पाती है सरकार, अगर वो फेल हो जाती है तो इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट की डिफीट हो गई है, गवर्नमेंट गिर गई है, गवर्नमेंट का कोलैप्स हो गया है। अच्छा, अगर, अगर मोशन ऑफ थैंक्स पास नहीं होता तो, तो गवर्नमेंट का कोलैप्स हो गया। मान लीजिए मोशन ऑफ थैंक्स में किसी चीज से आपत्ति है और हम गवर्नमेंट नहीं गिराना चाहते, हम बस ये चाहते हैं कि मोशन ऑफ थैंक्स के अंदर थोड़ा सा चेंज ले आओ, तो मोशन ऑफ थैंक्स को अमेंड किया जा सकता है, ठीक है। तो अमेंडमेंट किया जा सकता है मोशन ऑफ थैंक्स का। फिर इसके बाद अच्छा, ये एक आर्टिकल है जो आप आर्टिकल नंबर से याद करेंगे, आर्टिकल नंबर है 88। ये मैंने आपको अभी तक नहीं बताया, ये आप सुनिए, ये थोड़ा नया है। यह आर्टिकल क्या कहता है? ये आर्टिकल ये बताता है कि हमारे हाउसेस के अंदर बैठने की, हाउसेस के अंदर बैठने की, उसके अंदर पार्टिसिपेट करने की और उसके अंदर बोलने की ताकत किस किस को है, किस किस को इसका अधिकार मिला हुआ है, हाउस के अंदर कौन कौन बैठेगा, बात करेगा, इसका अधिकार किसको मिला हुआ है। तो इसका अधिकार मिला हुआ है सारे मंत्रियों को। देखिए एमपी तो बैठेंगे ही बैठेंगे, एमपी तो बैठेंगे बैठेंगे, एमपी के अलावा कौन बैठेगा? सारे के सारे मिनिस्टर बैठ सकते हैं। मिनिस्टर चाहे लोकसभा का हो चाहे राज्यसभा का हो। मान लीजिए लोकसभा की कोई मीटिंग चल रही है और कोई मंत्री है, मंत्री ओरिजिनली राज्यसभा का एमपी है और उसको गवर्नमेंट ने अपना मंत्री बना लिया, ठीक है। एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे मनमोहन सिंह की बात ले लेते हैं। मनमोहन सिंह जी राज्यसभा के, राज्यसभा से, राज्यसभा के एमपी थे। लोकसभा की मीटिंग चल रही है और मनमोहन सिंह चाहते हैं कि वो लोकसभा में जाके बात करें, तो वो लोकसभा की मीटिंग में बैठ सकते हैं क्या? बिल्कुल बैठ सकते हैं। क्यों? क्योंकि जितने भी मिनिस्टर हैं वो किसी भी मीटिंग में बैठ सकते हैं किसी भी हाउस की, ये याद रखना है आपको। तो जो भी मिनिस्टर है वो ईदर हाउस में बैठ सकता है, चाहे वो लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, ये फर्क नहीं पड़ता कि वो मंत्री, मंत्री किस हाउस का, किस हाउस का एमपी है, ठीक है।
मैंने आपको बताया था ना, मिनिस्टर जो है वो एमपी भी होता है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी होता है और एग्जीक्यूटिव भी होता है। वो मान लीजिए एमपी राज्यसभा का है लेकिन वो तब भी लोकसभा में बैठ सकता है। ऐसी मान लीजिए एमपी लोकसभा का है तब भी वो राज्यसभा में जाके बैठ सकता है, ठीक है। चाहे वो किसी भी हाउस में हो बैठ सकता है, जॉइंट सिटिंग हो उसमें बैठ सकता है। अगर वो अगर वो पार्लियामेंट की किसी कमेटी का मेंबर है तो उस कमेटी में बैठ सकता है, ठीक है। तो एक तो मंत्री बैठ सकता है, एमपी तो बैठ ही सकते हैं, एमपी के अलावा मिनिस्टर्स बैठ सकते हैं सारे के सारे, और अटॉर्नी जनरल बैठ सकता है। याद है आर्टिकल नंबर 76, अटॉर्नी जनरल ये गवर्नमेंट का वकील होता है, ये गवर्नमेंट का लॉयर होता है, इसको कहा जाता है first law officer of India. तो ये जो अटॉर्नी जनरल है ये भी किसी भी हाउस में, किसी भी जॉइंट सिटिंग में, या अगर ये किसी कमेटी का मेंबर बना दिया गया तो उस कमेटी में जाके बैठ सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको क्या ख्याल रखना है, ये सिर्फ बैठ सकते हैं, बोल सकते हैं, क्या ये वोट डाल सकते हैं? ये वोट नहीं डाल सकते। वोट डालने का अधिकार सिर्फ एमपीज को है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मिनिस्टर और अटॉर्नी जनरल वहां पे जाके बैठ सकते हैं, बात कर सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन वोट नहीं डाल सकते। But this does not give them the right to vote. ये बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन है, ये पूछ लेते हैं कि एक मिनिस्टर जो कि राज्यसभा का एमपी है, क्या वो लोकसभा में बैठ सकता है? बिल्कुल बैठ सकता है। मंत्री किसी भी हाउस में बैठ सकता है। अब हम ऑफिसर्स देखेंगे। आर्टिकल 88 आपको नंबर से याद करना है, तो आपको 85, 86, 87 एक सांस में बोलेंगे और प्रेसिडेंट के साथ याद कर लेंगे। 88 जो है वो बैठने का और पार्टिसिपेट करने की बात कहता है। फिर उसके बाद हमारे ऑफिसर्स चालू हो जाते हैं, ठीक है। ऑफिसर्स को मैंने इस तरह से यहाँ पे लिखा है, इधर राज्यसभा और इधर लोकसभा। राज्यसभा के ऑफिसर चेयरमैन और deputy chairman, chairman vice president होता है जिसके बारे में ऑलरेडी हम कल की क्लास में देख चुके हैं। डिप्टी चेयरमैन राज्यसभा के मेंबर्स चूज करते हैं किसी और राज्यसभा के मेंबर को, अगर वो कभी वैकेंसी आ जाती है तो दूसरे आदमी को चुन लेते हैं, पर चुना जाएगा वो राज्यसभा का मेंबर ही। वेकेशन कब होगी? डिप्टी चेयरमैन की सीट खाली कब होगी? जब वो राज्यसभा का मेंबर नहीं रहेगा, या फिर वो चेयरमैन को रिजाइन कर दे, या फिर उसको रिमूव कर दिया। रिमूव करने का प्रोसेस क्या है कि एक नोटिस दिया जाएगा कि हम डिप्टी चेयरमैन को रिमूव करना चाहते हैं और उस रिमूवल के लिए एक रेजोल्यूशन लाना चाहते हैं। इस नोटिस के चौदह दिन के बाद रेजोल्यूशन लेके आएंगे राज्यसभा के अंदर, और राज्यसभा के मेंबर जो हैं वो उस रेजोल्यूशन पे डिस्कस करके वोटिंग कर देंगे। वोटिंग में अगर रेजोल्यूशन पास हो जाता है बाय मेजॉरिटी ऑफ मेंबरशिप तो उसको रिमूवल माना जाता है। ऐसी लोकसभा के अंदर स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, लोकसभा के ही मेंबर्स, लोकसभा के ही दो मेंबर्स को स्पीकर और डिप्टी स्पीकर बना देंगे, ठीक है। इसके अंदर वेकेशन कब आएगी? ये वेकेशन है। वेकेशन कब आएगी? जब वो मेंबर्स लोकसभा के मेंबर नहीं रहेंगे, they cease to be a member of Lok Sabha, तो वो स्पीकर या डिप्टी स्पीकर भी नहीं रहेंगे। रिजाइन कैसे करेंगे वो आप देख लीजिए। रिमूवल का प्रोसेस बिल्कुल सेम वही वाला है, ठीक है। रिमूवल का प्रोसेस बिल्कुल सेम है।
अगला रिमूवल के प्रोसेस की ही बात है कि जब रिमूवल का प्रोसेस चल रहा है तो उस टाइम पे डिप्टी चेयरमैन और चेयरमैन प्रेजेंट होंगे लेकिन प्रिसाइड नहीं करेंगे। चेयरमैन जो है वो जो मैंने आपको टेबल बताई थी ना, आप उसी टेबल से याद कर लेना, इसको अभी के लिए इस पैराग्राफ को भूल जाओ, मैं आपको इसको दोबारा से याद कराता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद पावर की बात की जाए, पावर की बात की जाए कि डिप्टी चेयरमैन की क्या क्या पावर है, वो कौन कौन सी ड्यूटी करता है डिप्टी चेयरमैन की, ठीक है। तो जब भी, जब भी जो हमारा चेयरमैन है, चेयरमैन की सीट खाली होगी, वैकेंसी होगी चेयरमैन की सीट पे, या फिर चेयरमैन कौन होता है, चेयरमैन वाइस प्रेसिडेंट होता है, तो चेयरमैन की या तो सीट खाली है या फिर चेयरमैन प्रेसिडेंट की तरह एक्ट कर रहा है, ठीक है, प्रेसिडेंट का काम कर रहा है। तो जब वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट का काम कर रहा है तो वो राज्यसभा का तो चेयरमैन नहीं बना रहेगा, तो यानी कि चेयरमैन की सीट खाली है। तो जब भी चेयरमैन की सीट खाली होगी तो deputy chairman, deputy chairman chairman की तरह काम करेगा, यानी कि राज्यसभा को प्रिसाइड करेगा। अगर चेयरमैन की भी सीट खाली हो गई, चेयरमैन की भी सीट खाली है, यानी कि चेयरमैन डेथ डेजिग्नेशन और डेथ रेजिग्नेशन या फिर रिमूवल हो गया है, ठीक है, चेयरमैन की सीट का डेथ रेजिग्नेशन या रिमूवल हो गया है, तो प्रेसिडेंट किसी आदमी को अपॉइंट कर देगा और वो जाके बैठेगा। ये आपको ध्यान रखना है कि अगर कि अगर चेयरमैन भी चेयरमैन नहीं है, चेयरमैन डेथ रेजिग्नेशन रिमूवल हो गई चेयरमैन की, या फिर वाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट की तरह एक्ट कर रहा है, तो उस केस में डिप्टी चेयरमैन प्रिसाइड करेगा राज्यसभा की मीटिंग को। अगर डिप्टी चेयरमैन की भी डेथ रेजिग्नेशन रिमूवल हो गई तो प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा, ठीक है। ये तो था जब चेयरमैन की सीट खाली है। मान लीजिए चेयरमैन की सीट खाली नहीं है, चेयरमैन है लेकिन आज उसको हो गया है बुखार और वो आज मीटिंग में नहीं आ सकता, आज मीटिंग में नहीं आया, यानी कि वो एब्सेंट है। अगर चेयरमैन एब्सेंट है तो डिप्टी चेयरमैन प्रिसाइड करेगा। मान लीजिए डिप्टी चेयरमैन भी एब्सेंट है तो उसके बाद रूल्स ऑफ प्रोसीजर बने होंगे, उसके अकॉर्डिंग जो आदमी होगा उस आदमी को बिठा दिया जाएगा। अगर ऐसा भी कोई आदमी रूल्स ऑफ प्रोसीजर में जो आदमी बने हुए हैं वैसा भी कोई आदमी प्रेजेंट नहीं है, सबके सब छुट्टी पे हैं, तो फिर राज्यसभा खुद डिसाइड कर लेगी कि कौन प्रिसाइड करेगा, ठीक है। सेम जो इसके बारे में पढ़ा है वो डिट्टो सेम यहाँ पे। अगर स्पीकर की सीट वेकेंट है, डेथ रेजिग्नेशन या रिमूवल हो गया है, स्पीकर की सीट खाली है, तो डिप्टी स्पीकर जो है वो प्रिसाइड करेगा लोकसभा को। अगर लोकसभा की डिप्टी स्पीकर की सीट भी खाली है डेथ रेजिग्नेशन रिमूवल से, तो प्रेसिडेंट अपॉइंट कर देगा किसी आदमी को। अगर स्पीकर एब्सेंट है बीमारी की वजह से या किसी और वजह से, बस वो एब्सेंट है, उसकी सीट खाली नहीं है, तो डिप्टी स्पीकर करेगा। डिप्टी स्पीकर भी एब्सेंट है किसी वजह से, तो रूल्स ऑफ प्रोसीजर जो आदमी को चूज करेंगे वो बैठेगा। अगर ऐसे जो आदमी चूज हो रहे हैं रूल्स ऑफ प्रोसीजर से वो भी सारे के सारे एब्सेंट हैं, तो फिर लोकसभा किसी को बिठा देगी, ठीक है। अब जो मैं कह रहा था रिमूवल का, आप वहां पे याद ना करें, मैं आपको दोबारा याद कराऊंगा, तो आप वो देख लीजिए।
ठीक है, रिमूवल की बात कर रहे हैं। जब रिमूवल का प्रोसीजर चल रहा है चेयरमैन का, तो वो प्रेजेंट होगा लेकिन प्रिसाइड नहीं करेगा, वो पार्टिसिपेट करेगा लेकिन वोट नहीं देगा। डिप्टी चेयरमैन सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट होगा, बाकी कोई भी काम नहीं कर सकता। स्पीकर जो है वो प्रेजेंट होगा, प्रिसाइड नहीं करेगा, पर वो पार्टिसिपेट भी करेगा और वोट भी डालेगा। वोट डालेगा सिर्फ फर्स्ट इंस्टांस में। ये फर्स्ट इंस्टांस अभी थोड़ी देर में आपका क्लियर होगा। डिप्टी स्पीकर सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट होगा, बाकी वो कोई और काम नहीं कर सकता। ये आपको याद रखना है। सैलरी अलाउंसेस वगैरह Parliament डिसाइड करती है। सेक्रेटेरिएट की अगर बात करें तो राज्यसभा और लोकसभा इन दोनों के सेपरेट सेपरेट सेक्रेटेरिएट होंगे। सेक्रेटेरिएट क्या होता है देखिए, राज्यसभा और लोकसभा के अंदर कौन बैठे हैं? चुने हुए लोग बैठे हुए हैं, एमपीज बैठे हुए हैं, ठीक है। ये चुने हुए लोग हैं, इलेक्टेड लोग हैं, चाहे डायरेक्ट इलेक्शन से आए हों यहाँ पे या फिर इनडायरेक्ट इलेक्शन से आए हों, ठीक है। तो ये एमपी होते हैं। अब इन एमपीओ को काम करने के लिए कुछ ऑफिसर्स की जरूरत होती है, कुछ ऐसे एक्सपर्ट्स की जरूरत होती है जैसे कि असिस्टेंट हो गए, सेक्शन ऑफिसर हो गए, फिर उसके बाद जॉइंट सेक्रेटरी हो गए, फिर आपके डिप्टी सेक्रेटरी हो गए, फिर आपके सेक्रेटरी हो गए। तो इस तरह के ऑफिसर्स की जरूरत होती है जो कि परमानेंटली काम करते हैं, फाइलों को मेंटेन करते हैं, फाइलों के अंदर सारी चीजें लिखते हैं और फिर डिसीजन ये मंत्री ले लेते हैं। तो मंत्रियों को कुछ एक्सपर्ट्स की जरूरत होती है और वो सारे के सारे जो ये एक्सपर्ट्स होते हैं ये सारे गवर्नमेंट सर्वेंट हैं। ये मंत्री ये मंत्री या फिर एमपी एमएलए विधायक हैं, ठीक है। ये कौन है? ये गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, नौकरी हैं जिसके लिए आप तैयारी कर रहे हैं। तो ये जो लोग जहां बैठते हैं उसको सेक्रेटेरिएट कहा जाता है। तो राज्यसभा का अपना अलग सेक्रेटेरिएट है, लोकसभा का अपना अलग सेक्रेटेरिएट है, लेकिन ये दोनों अगर चाहें तो कोई पोस्ट बना सकते हैं जो पोस्ट दोनों के लिए कॉमन हो, यानी कि किसी आदमी को हायर किया और वो आदमी इन दोनों के लिए काम करे, वो भी किया जा सकता है। तो बस यही लिखा है, ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, एक बार रीड कर लेना, उससे ज्यादा आपको इसमें जानने की जरूरत नहीं है। कंडक्ट ऑफ बिजनेस में आपको तीन चीजें देखनी है, दो आर्टिकल देखने हैं, आर्टिकल 99 और 100। आर्टिकल 100 आप याद करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। आर्टिकल 100 याद करना आसान है, 100 का मतलब शतक हो गई, इसी से ही कोई कहानी बना लेना कि शतक हो गई यानी कि डिसीजन हो गया। तो डिसीजन लेने का जो तरीका है, डिसीजन लेने के लिए जो वो वोटिंग बताते हैं वो 100 में लिखी हुई है, ठीक है। तो ऐसे करके याद कर लेना। तो कंडक्ट ऑफ बिजनेस में दो चीजें, पहला तो ये जैसे ही एमपी चुन के आ गए तो अपनी सीट पे बैठने से पहले प्रेसिडेंट के सामने शपथ लोगे, मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। ये निन्यानवे का आर्टिकल नंबर याद नहीं रखना, सौ का रखना है। सौ क्या कहता है कि कोई भी क्वेश्चन, कोई भी सवाल जो Parliament के अंदर उठा है, इस Parliament के चाहे लोकसभा में उठा हो चाहे राज्यसभा में हो, लोकसभा के अंदर कैसे डिसीजन होगा? मेजॉरिटी से डिसीजन होगा। मेजॉरिटी किसकी? प्रेजेंट एंड वोटिंग की। राज्यसभा में कैसे डिसीजन होगा? वोटिंग से होगा, वोटिंग में मेजॉरिटी से होगा, मेजॉरिटी किसकी? प्रेजेंट एंड वोटिंग की मेजॉरिटी से होगा, ठीक है।
अगर कोई जॉइंट सिटिंग हो रही है जिसमें लोकसभा और राज्यसभा दोनों के दोनों आके बैठे हुए हैं, तो वहां पे अगर कोई डिसीजन लेना है तो वहां पे भी वोटिंग होगी, और डिसीजन कैसे होगा? प्रेजेंट एंड वोटिंग से ही होगा। तो हर एक सिटिंग, चाहे वो जॉइंट सिटिंग हो या फिर दोनों हाउसेज अलग अलग बैठे हो, वहां पे डिसीजन प्रेजेंट एंड वोटिंग की मेजोरिटी से होता है। इस प्रेजेंट एंड वोटिंग की जो मेजोरिटी है, देखिए क्या हो रहा है, किसी चीज के ऊपर डिस्कशन हुई, मैं लोकसभा का एग्जाम्पल ले लेता हूं, या चलिए राज्यसभा हो या फिर जॉइंट सिटिंग हो, जॉइंट सिटिंग रहने दीजिए, लोकसभा या राज्यसभा लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे किसी चीज के ऊपर डिस्कशन हो रही है, बहुत ही अच्छी डिस्कशन हुई, अब वोटिंग का समय आया, तो यहाँ पे हेड कौन बैठा है? लोकसभा अगर लेके चले तो स्पीकर इसको प्रिसाइड कर रहा है, स्पीकर के अलावा बाकी सारे के सारे लोकसभा के मेंबर हैं। तो जितने भी लोकसभा के मेंबर्स हैं, स्पीकर को छोड़ के, स्पीकर को छोड़ के जितने भी लोकसभा के मेंबर्स हैं, ये वोटिंग डालेंगे, वोटिंग डालेंगे और इनकी जो मेजॉरिटी आएगी, majority of present and voting से डिसाइड होगा कि बिल पास होगा या नहीं। तो वोटिंग कैसे होती है? वोटिंग होती है आइज में या फिर नेज में, ठीक है। या तो तुम हाँ बोल रहे हो या तो तुम ना बोल रहे हो, ठीक है। तो मान लीजिए वोटिंग हुई, इस वोटिंग में जब पहली बार वोटिंग होती है तो सिर्फ और सिर्फ स्पीकर के अलावा जितने भी मेंबर हैं लोकसभा के, वो सारे के सारे वोट डालते हैं जो उस टाइम पर प्रेजेंट हैं और वोट डालना चाहते हैं, ठीक है। स्पीकर यहाँ पे वोट नहीं डाल रहा है, इसको कहते हैं फर्स्ट इंस्टांस की वोटिंग हो रही है। तो पहले इंस्टांस में स्पीकर ने वोट नहीं डाला है। फिर उसके बाद मान लीजिए ये पहले इंस्टांस की वोटिंग हुई जिसमें स्पीकर ने वोट नहीं डाला है। अब जो है, अब क्या हुआ है, आइज के अंदर, हाँ के अंदर, आइज के अंदर आए पचास वोट, नेज के अंदर आए पचास वोट। तो ये क्या हो गया, इक्वालिटी ऑफ वोट हो गई, इक्वालिटी ऑफ वोट हो गई। तो इस इक्वालिटी ऑफ वोट के अंदर क्या होता है, अब स्पीकर से बोला जाएगा कि स्पीकर भाई साहब पहले इंस्टांस में आपने वोट नहीं डाला था, इक्वालिटी ऑफ वोट आ चुका है, अब बताओ आप किसकी तरफ वोट डालना चाहते हो। तो मान लीजिए उसने इस तरफ डाला तो वोट हो गए इक्यावन, तो अब क्या इसको मेजोरिटी मिल गई ना, तो ये चीज पास हो जाएगी। तो ये जो इक्वालिटी ऑफ वोट के टाइम पर स्पीकर को वोट डालने को कहा गया है, इस वोट को कहा जाता है कास्टिंग वोट। कास्टिंग वोट जो है वो लास्ट में जब कोई डेडलॉक आ गया है, ठीक है, हाउस के अंदर डेडलॉक आ गया है, हाउस के अंदर, हाउस के अंदर डेडलॉक आ गया है, तो जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है उसको कास्टिंग वोट मिला हुआ है। क्या याद रखेंगे आप? आप ये याद रखेंगे कि जो भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा वो फर्स्ट इंस्टांस में वोट नहीं करता है, वो हमेशा सेकंड इंस्टांस में वोट करेगा। सेकंड इंस्टांस का मतलब है कि डेडलॉक आ गया है हाउस के अंदर, इक्वालिटी ऑफ वोट्स आ गए हैं, तो वो कास्टिंग वोट डालता है ताकि वो डेडलॉक खत्म हो सके, कोई एक चीज का चुनाव हो सके, ठीक है। तो ये मैंने लोकसभा का एग्जाम्पल लिया था जिसमें स्पीकर को कास्टिंग वोट था। राज्यसभा का एग्जाम्पल लूंगा तो चेयरमैन के पास कास्टिंग वोट है। मान लीजिए किसी मीटिंग के अंदर चीजें डिसाइड हो रही हैं और स्पीकर प्रेजेंट नहीं था, डिप्टी स्पीकर प्रिसाइड कर रहा था, तो क्या डिप्टी स्पीकर पहले इंस्टांस में वोट डालेगा या कास्टिंग वोट डालेगा? ये कास्टिंग वोट डालेगा। तो यानी कि जो भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा उसके पास फर्स्ट इंस्टांस में वोटिंग पावर नहीं होती, सिर्फ कास्टिंग वोट उसको मिलता है। अब हम एक बारी दोबारा से इस पे आएंगे कि जब रिमूवल की प्रोसीडिंग चल रही थी, जब रिमूवल की प्रोसीडिंग चल रही है स्पीकर की, डिप्टी स्पीकर, चेयरमैन की, ठीक है, ये देखिए आप, तो रिमूवल की प्रोसीडिंग के टाइम पे स्पीकर के पास कास्टिंग वोट नहीं है, सिर्फ वो रिमूवल के टाइम पर फर्स्ट इंस्टेंस में वोट करता है, कास्टिंग वोट नहीं होता यहाँ पे, यहाँ पे उसका फर्स्ट इंस्टेंस में वोट होता है। एक सवाल ये आ सकता है कि उसको फर्स्ट इंस्टेंस में वोटिंग करने को क्यों नहीं कहते, तो ये माना जाता है कि जो भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा, जो भी स्पीकर है या चेयरमैन है, इस ऑफिस को कहा जाता है कि ये ऑफिस इम्पार्शियल होना चाहिए, इम्पार्शियल होना चाहिए, ये नहीं पता चलना चाहिए, ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये किसी एक पार्टी को फेवर कर रहा है। तो इसीलिए इसे कह देते हैं कि जब पहली बार वोटिंग हो रही है तो तू अपना वोट डाल के ये मत बता कि तू किस पार्टी को फेवर कर रहा है, ठीक है, तू पहली बारी में वोट मत डाल, तू अपनी इम्पार्शियलिटी मेंटेन कर। लेकिन जब ऐसी सिचुएशन आ गई कि 50-50 में बट गया, 50% 50% में बट गया और कोई भी डिसीजन नहीं आ पा रहा है, तो उसे कहते हैं कि भाई चल अब डिसीजन लाने के लिए तू एक वोट डाल दे जिसको कास्टिंग वोट कहा जाएगा, ठीक है। अब ये छोटे छोटे से पॉइंट होते हैं, ये छोटा सा पॉइंट जो कोई भी नहीं पूछेगा, वो पॉइंट क्या, मान लीजिए कोई वैकेंसी थी, उस वैकेंसी में मतलब कोई आदमी एमपी प्रेजेंट नहीं था और वोटिंग हो गई और कोई बिल पास हो गया, तो वो एमपी जाके स्पीकर के पास ये नहीं रो सकता कि यार मैं तो कल आया नहीं था, तुमने वोटिंग क्यों करा ली, मेरा तो तुमने वोट लिया ही नहीं, मुझसे तो पूछा ही नहीं, मैं डिस्कस भी नहीं कर पाया, ये तुम नहीं बोल सकते। अगर कोरम है, अगर कोरम है हाउस के अंदर तो हाउस की मीटिंग होगी, उस मीटिंग के अंदर कोई भी डिसीजन जो है वो majority of present and voting से पास करके लिया जा सकता है। तो कोरम क्या है, वन बाय टेंथ है, ठीक है। कोरम का ये जो वन बाय टेंथ की वैल्यू है इसको चेंज किया जा सकता है, Parliament चेंज करेगा। अगर किसी सिटिंग में कोरम नहीं होगा तो जो भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, चाहे स्पीकर हो या डिप्टी स्पीकर हो, वो उस प्रोसीडिंग को, उस सिटिंग को सस्पेंड कर सकता है या एडजर्न कर सकता है। एडजर्न जहां पे भी दिख जाए तो प्रेसिडेंट नहीं करता, एडजर्न सिर्फ और सिर्फ स्पीकर या फिर कोई भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर करेगा। अब जो डिस्क्वालिफिकेशन है इसको देखते हैं हम, इससे पहले मैं आपको ये समझा देता हूँ, फिर ये आपको नोट्स दिखाऊंगा मैं, ठीक है। अच्छा, डिस्क्वालिफिकेशन से पहले एक चीज़ देख लीजिए कि ये जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स होते हैं, स्पीकर हो, स्पीकर हो गए या फिर चेयरमैन हो गए, इनकी एक मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो भी प्रोसीडिंग चल रही है हाउस के अंदर, उस प्रोसीडिंग को सुचारू रूप से अच्छे तरीके से चलाने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो इन प्रिसाइडिंग ऑफिसर की होती है। तो अगर कोई ज़्यादा ही शोर शराबा मचा रहा है या फिर तंग कर रहा है या फिर डिस्कशन नहीं करने दे रहा, तो ये जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है उसकी ड्यूटी है कि वो उस चीज़ को सॉल्व करे। तो डिस्क्वालिफिकेशन में ज़्यादा कुछ आपको नहीं देखना, तो अलग से बताने के बजाय यहीं देखते हैं डायरेक्टली। देखिए, पहले हम देखते हैं आर्टिकल नंबर 101। 101 आर्टिकल हमारी बात करता है। देखिए 100 के अंदर हम डिसाइड कर रहे थे कि हर एक चीज़ जो है वो मेजॉरिटी से डिसाइड होगी, majority of present and voting. 100 के अंदर हम डिसीजन ले रहे हैं।
101 के अंदर हम ये देखते हैं कि सीटें एमपी की, मेंबर ऑफ Parliament की जो सीट है वो खाली कैसे होती है। मान लीजिए कोई एक एमपी था जो कि लोकसभा से भी चुना गया था और राज्यसभा में भी चुन लिया गया है, वो दोनों हाउसेस का, लोकसभा और राज्यसभा का मेंबर बन गया है, तो ऐसा नहीं हो सकता, उसे अपने किसी एक हाउस की जो सीट है वो सीट उसको खाली करनी पड़ेगी। ठीक है, अगर वो सीट खाली नहीं करेगा तो Parliament डिसाइड कर देगा कि तेरे को तेरी कौन सी सीट खाली हो रही है। ठीक है, तो एक तो ये हो गया कि वो लोकसभा का भी मेंबर बन गया, बोथ हाउसेस का मेंबर है, लोकसभा भी राज्यसभा भी, तो एक सीट खाली कर दे वरना पार-, Parliament डिसाइड कर लेगा। दूसरा केस क्या होता है कि वो लोकसभा या राज्यसभा में से किसी एक हाउस का मेंबर है, साथ ही साथ वो किसी राज्य का एमएलए भी बन चुका है, ठीक है, एमएलए या फिर एमएलसी बन चुका है, तो यानी कि वो सेंटर पे भी चुना जा चुका है और स्टेट में भी चुना जा चुका है। तो उसे कहेंगे भैया देखो साफ सीधी बात है, कोई एक सीट या तो तुम पहले से खाली कर दो, अगर तुम खाली नहीं करोगे तो एक टाइम के बाद, एक टाइम के बाद तुम्हारी Parliament के अंदर जो सीट है उसको खाली मान लिया जाएगा, तुम राज्य के ही रहोगे फिर। ठीक है, तो इससे, इससे अच्छा तुम उस समय से पहले ही डिसाइड कर लो तुम्हें कहाँ पे रहना है। तो इसके अंदर क्या होगा, प्रेसिडेंट जो है वो एक टाइम बताएगा, उस टाइम से पहले अगर उसने डिसाइड नहीं किया कि उसको Parliament का मेंबर बनना है या फिर स्टेट लेजिस्लेचर का, तो उस टाइम के बाद उसकी Parliament की जो सीट है, Parliament की सीट है वो खाली हो जाएगी। जो एमपी होते हैं, मेंबर ऑफ Parliament होते हैं, वो रिजाइन किसको करते हैं? अगर वो राज्यसभा का है तो चेयरमैन को करेगा, लोकसभा का है तो स्पीकर को करेगा। चेयरमैन और रा-, चेयरमैन और स्पीकर की ये ड्यूटी होती है कि जब भी उसके पास कोई रेजिग्नेशन आए तो वो ये चेक करे कि ये रेजिग्नेशन जो है वो जेन्युइन है और वॉलेंट्री है, उसके ऊपर किसी ने दबाव दे के तो उससे रिजाइन नहीं करवाया। ठीक है, तो बस ये याद रखना आपको। अगर कोई एमपी ऐसा है जो साठ दिनों से, साठ दिनों से उसने कोई मीटिंग ही अटेंड नहीं की और किसी से परमिशन भी नहीं ली थी, वो सारी मीटिंगों से एब्सेंट था, तो भी उसकी सीट जो है वो एब्सेंट, उसकी जो सीट है वो खाली मानी जाएगी। और पांचवा तरीका क्या है उसकी सीट खाली होने का, कि वो डिस्क्वालीफाई हो गया अंडर आर्टिकल 102। 102 आर्टिकल के अंदर डिस्क्वालिफिकेशन लिखी है दो तरह की, 102 क्लॉज 1 और 102 क्लॉज 2। ठीक है, इन दोनों, इन दोनों तरीकों से किसी भी तरीके से वो डिस्क्वालीफाई हो गया तो, तो पहले तो क्या है, वो सेंटर लेवल पे दोनों हाउसेस का मेंबर बन गया तो उसको किसी ना किसी की सीट खाली करनी पड़ेगी। वो सेंटर पे एक हाउस का मेंबर है, एमपी भी बन गया और एमएलए भी बन गया, तो उसको सीट खाली करनी पड़ेगी कहीं से। वो रिजाइन कर सकता है या फिर 60 दिनों तक एब्सेंट रहेगा बिना परमिशन के तो उसकी सीट खाली मानी जाएगी, या फिर वो डिस्क्वालीफाई हो गया। ये पांच तरीकों से सीट खाली होती है एक एमपी की। डिस्क्वालिफिकेशन के दो तरीके हैं, एक है 102 क्लॉज 1 और एक है 102 क्लॉज 2, और ये आपको आर्टिकल नंबर से याद रखना है।
102 क्लॉज एक की बात करें तो एक एमपी कब डिस्क्वालीफाइड होगा मेंबर ऑफ Parliament बनने से, मतलब वो चुन चुका है, वो एमपी की तरह काम कर रहा है, लेकिन वो डिस्क्वालीफाई हो गया बाद में। क्यों हुआ डिस्क्वालीफाई? वो कोई और ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को होल्ड करता था, वो अनसाउंड माइंड का था, मतलब वो दिमाग से अनसाउंड था, अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट हो गया, उसने बहुत ज्यादा उधार ले लिया, उधार चुका नहीं पाया और उसने कह दिया कि भैया मेरे पास तो कुछ है ही नहीं, वो अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट हो चुका है, वो इंडिया का सिटीजन नहीं रहा। ठीक है, तो ये चार तरीके आप याद कर लें कि ऑफिस ऑफ प्रॉफिट होल्ड करता है, अनसाउंड माइंड का है, इनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट है, इंडिया का सिटीजन नहीं रहा, या फिर पांचवा तरीका है कि Parliament ने कोई कानून बनाया था, उस कानून के अंदर वो डिस्क्वालीफाई हो गया। ठीक है, ये जनरल तरीका है। लास्ट तरीका है कि वो 102 क्लॉज 2 के अंदर डिस्क्वालीफाई हो रहा है। ठीक है, 102 क्लॉज 2 के अंदर डिस्क्वालीफाई। 102 क्लॉज 2 के अंदर क्या कहते हैं, इसके अंदर डिस्क्वालिफिकेशन का तरीका आपके टेंथ शेड्यूल में लिखा है, और टेंथ शेड्यूल को हम कब करेंगे, जैसे ही हमारा लेजिस्लेचर खत्म होता है हम टेंथ शेड्यूल उसके बाद करेंगे। तो टेंथ शेड्यूल के अंदर 102 2 आता है। ठीक है, 103 क्या कहता है, 103 कहता है कि 102 एक से जो भी डिस्क्वालीफाई हुआ है इसके ऊपर फाइनल डिसीजन किसका होगा, कि वो सही में डिस्क्वालीफाई हुआ है या उसको मौका मिलना चाहिए, इसका फाइनल डिसीजन किसका होगा, प्रेसिडेंट का होगा। और प्रेसिडेंट डिसाइड करने के लिए इलेक्शन कमीशन से पूछेगा, इलेक्शन कमीशन जो बोलेगा वही प्रेसिडेंट को मानना पड़ेगा। तो ये क्या कहते हैं, अगर कोई क्वेश्चन अराइज होता है डिस्क्वालिफिकेशन को लेके तो डिसीजन प्रेसिडेंट का होगा और प्रेसिडेंट एक्ट करेगा according to the opinion of election commission. ठीक है, ये है 102 क्लॉज 1 के लिए। 102 क्लॉज 2 के लिए फाइनल डिसीजन किसका होगा, स्पीकर का या फिर चेयरमैन का, यानी कि प्रिसाइडिंग ऑफिसर का, प्रिसाइडिंग ऑफिसर का। 104 कुछ खास नहीं है, बस इसको रीड कर लीजिएगा, कुछ भी नहीं है, वो नहीं भी पढ़ेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> ये यहाँ पे मैंने आपको ये साइड में लिख भी दिया, फाइनल अथॉरिटी कौन है, 102 एक में president with election commission, according to election commission. 102 के अंदर स्पीकर या चेयरमैन रहेगी। फिर आते हैं पावर प्रिविलेजेस इम्यूनिटी, बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसके अंदर आप आर्टिकल नंबर 105 याद रखेंगे। ठीक है, 105 आपको याद रखना है। जितने भी लोग जितने भी लोग Parliament के किसी भी हाउस में बैठते हैं या पार्टिसिपेट करते हैं उनको कुछ पावर मिले हैं, कुछ प्रिविलेज मिली है और कुछ इम्यूनिटी मिली है, उसके बारे में बात करेंगे। कौन कौन लोग किसी भी हाउस में बैठ सकते हैं, सारे के सारे एमपी तो बैठेंगे ही। एमपी अगर लोकसभा का है तो वो कहाँ बैठ सकता है, लोकसभा में बैठ सकता है। एमपी अगर राज्यसभा का है तो वो कहाँ बैठ सकता है, राज्यसभा में बैठ सकता है। लोकसभा का ये एमपी ज्वाइंट सिटिंग में भी बैठेगा, ज्वाइंट सिटिंग में भी बैठेगा। ठीक है, अगर कोई मंत्री है, मिनिस्टर है, तो वो कहाँ बैठ सकता है, लोकसभा में भी बैठ सकता है, राज्यसभा में भी बैठ सकता है और ज्वाइंट सिटिंग में भी बैठ सकता है। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कहाँ बैठ सकता है, लोकसभा, राज्यसभा और ज्वाइंट सिटिंग। अगर इनमें से कोई भी किसी भी कमेटी का मेंबर है तो वो वहां पे भी बैठ सकता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको। 105 के अंदर 105 के अंदर क्या दिया हुआ है प्रिविलेजेस की अगर बात की जाए तो दो तरह की हमें अधिकार मिले हैं, जो भी एमपी होते हैं उनको दो तरह के अधिकार मिले हुए हैं।
एक अधिकार जो मिला हुआ है वो ये कि वो किसी, देखिए हाउस का काम क्या है, हाउस का काम ये है, चाहे वो लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, उसका काम ये है कि यहाँ पे एक फ्री डिस्कशन होनी चाहिए। डिस्कशन ऐसी होनी चाहिए कि जितने भी हमारे एमपीज हैं वो खुल के अपनी बात करें, खुल के उन्हें जो भी दिक्कत लगती है वो दिक्कत सामने लेके आएं, जो सॉल्यूशन है वो सॉल्यूशन को ढूंढें ताकि देश का भला हो। तो फ्री डिस्कशन होनी चाहिए। ऐसे में उनको स्पीच की आज़ादी मिलनी चाहिए। जब उन्हें स्पीच की आज़ादी मिलेगी तभी तो वो ढंग से डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे उन्हें फ्रीडम ऑफ स्पीच मिलता है। दूसरा, हाउस के अंदर जो भी चीज़ डिसाइड होती है उसकी प्रोसीडिंग्स को छापा जाता है ताकि लोग उसको पढ़ सकें। उसके अंदर जो भी डिसीजन लिए जाते हैं वो डिसीजन को प्रिंट किया जाता है ताकि लोग पढ़ सकें। जो भी यहाँ पे वोटिंग की है वो वोटिंग के बारे में बताया जाता है कि कौन किस चीज़ के फेवर में वोट कर रहा है और किसके अगेंस्ट वोट कर रहा है। ये जो सारी चीज़ें हैं ये सारी चीज़ें पब्लिश की जाती हैं। तो यहाँ पे आज़ादी होनी चाहिए पब्लिकेशन की। तो दो तरह की आज़ादी, खुल के बोलो और खुल के पब्लिश करो। तुम जो भी बोल रहे हो या जो भी पब्लिश कर रहे हो इसकी वजह से तुम्हारे ऊपर कोई भी लायबिलिटी नहीं होगी। तुम चाहे जो भी बोलो, जो भी वोट दो, तुम्हारे ऊपर लायबिलिटी नहीं होगी। चाहे तुम कुछ भी पब्लिश करो, रिपोर्ट, पेपर, वोट या प्रोसीडिंग्स, तो उसके ऊपर कोई भी लायबिलिटी नहीं आएगी। ठीक है, यहाँ पे आपको क्या देखना है कि ये जो बोलने वाली चीज़ है इस पे कुछ कंडीशन लगी हुई है। एक कंडीशन आपको याद रखनी है वो ये कि आप कोई भी बात बोल सकते हैं, कुछ भी पब्लिश कर सकते हैं, पर आप एक चीज़ नहीं कर सकते, और वो क्या है? वो है आपके सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस के कंडक्ट को आप डिस्कस नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस कैसे हैं ये डिस्कस नहीं कर सकते। सिर्फ एक कंडीशन में इनके कंडक्ट को डिस्कस किया जा सकता है, और वो कंडीशन है जब आप सुप्रीम कोर्ट के या हाई कोर्ट के जज को रिमूव करना चाहते हो, केवल उनके रिमूवल के बारे में बात कर सकते हो, उसके अलावा उनके कंडक्ट के बारे में बात नहीं करोगे। ठीक है, एक तो ये करेंगे। फिर उसके बाद कुछ कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट जाके बात नहीं कर सकते। ठीक है, कुछ रूल्स और स्टैंडिंग ऑर्डर बने होंगे उसके खिलाफ जाके बात नहीं कर सकते। कुछ प्रोसीजर बना होगा उस प्रोसीजर के अकॉर्डिंग ही बात करोगे। इसके अलावा तुम्हारे ऊपर, तुम्हारे बोलने के ऊपर और तुम्हारी पब्लिकेशन के ऊपर कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है इन दो के अलावा। ठीक है, ये जजेस वाला आप याद रखेंगे। और ये कुछ अलाउंसेज हैं जो Parliament डिसाइड करेगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि एमपीज की सैलरी और अलाउंस कौन डिसाइड करता है, Parliament डिसाइड करता है। अब हमें लेजिस्लेटिव प्रोसेस देखना है। ठीक है, लेजिस्लेटिव प्रोसेस के अंदर हम डिटेल में देखेंगे कि कैसे बिल, कितने तरह के बिल होते हैं और इन बिल को किस तरह से पास किया जाता है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा किसी भी एग्जाम के लिए। अब हम देखेंगे कि असली में जो कानून है वो कानून बनता कैसे है। तो हमें चार तरह के कानून देखने हैं, चार तरह के बिल्स देखने हैं। बिल कौन से होंगे? एक तो आपका ऑर्डिनरी बिल होगा, दूसरा आपको देखना है मनी बिल, फिर आपका देखना है फाइनेंस बिल, और लास्ट में हम देखेंगे अमेंडमेंट बिल। ठीक है, डरना नहीं है, ये सुनने में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगता है। दो बार ही आप इसकी वीडियो देखेंगे, दो बार ही आप इसको रीड करेंगे, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जिसमें आपको दिक्कत होगी और आपको यहाँ से सवाल मिल सकते हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो इसको अच्छे से समझेंगे हम। बिल पे जाने से पहले मैं आपको एक दो चीज़ें और बताना चाहता हूँ। पहली चीज़ मैं बताना चाहता हूँ जॉइंट सिटिंग के बारे में। देखिए, कोई भी प्रपोजल अगर किसी एमपी को चाहिए कि मैं चाहता हूं कि किसी चीज़ के ऊपर कानून बने, तो वो अपने प्रपोजल को एक बिल के माध्यम से हाउस के अंदर इंट्रोड्यूस करता है। वो एक हाउस में इंट्रोड्यूस करता है, वो हाउस जब उसको पास कर देता है तो वो दूसरे हाउस में जाता है, दूसरा हाउस जब उसको पास कर देता है तो वो प्रेसिडेंट के पास जाता है। अब यहाँ पे ये जो दोनों हाउसेज हैं, इन दोनों हाउस के बीच में डिसएग्रीमेंट हो सकता है, इन दोनों हाउस के बीच में एक डेडलॉक की सिचुएशन हो सकती है। हाउसेस के बीच में जब डेडलॉक होता है तो उस केस में जॉइंट सिटिंग बुलाई जा सकती है। जॉइंट सिटिंग क्या कहती है? जॉइंट सिटिंग कहती है कि मान लीजिए पहले हाउस ने बिल को पास कर दिया, पहले हाउस ने बिल को पास कर दिया और सेकंड हाउस में भेज दिया। सेकंड हाउस में जाने के बाद सेकंड हाउस जो है उसने उस बिल को रिजेक्ट कर दिया। वो कहता है भैया मैं पास नहीं कर रहा, तुझे ना जाने इस बिल में क्या अच्छा लगा, मुझे तो नहीं अच्छा लग रहा, मैं रिजेक्ट कर रहा हूँ। रिजेक्ट ही कर सकता है वो। दूसरा काम क्या कर सकता है? दूसरा काम ये कह सकता है देख बिल जो तूने पास किया है वो ठीक है, लेकिन इसके अंदर कुछ बदलाव आना चाहिए, कुछ चेंज आना चाहिए, तो मैं कुछ अमेंडमेंट बता रहा हूँ, ये अमेंडमेंट कर दे। तो दूसरे हाउस ने अमेंडमेंट बताए और अमेंडमेंट बता के उसने पहले हाउस को भेजा कि जो मैंने बदलाव बोले हैं क्या तेरे को वो बदलाव पसंद है? पहले हाउस ने कह दिया मुझे वो बदलाव पसंद नहीं है। तो दूसरे हाउस ने अमेंडमेंट बोले थे फर्स्ट हाउस को, लेकिन जो फर्स्ट हाउस है उसने क्या कह दिया कि मुझे अमेंडमेंट पसंद नहीं है, यानी कि अमेंडमेंट को लेके कोई डिसएग्रीमेंट हो गया। ठीक है। तीसरा क्या है, सेकंड हाउस के पास बिल आया था, पहले हाउस ने पास करके बिल सेकंड हाउस के पास भेजा, सेकंड हाउस ने उसके ऊपर कोई डिसीजन ही नहीं लिया और छह महीने हो गए, छह महीने निकल गए और सेकंड हाउस उसको ना हाँ बोल रहा है ना ना बोल रहा है। देखिए, जब एक आदमी से दूसरे आदमी के पास चीज जाएगी तो वो क्या करेगा, वो या तो हाँ बोलेगा, अगर उसने हाँ बोल दिया, यस बोल दिया, तो तो बिल प्रेसिडेंट के पास जाएगा और बिल प्रेसिडेंट के एसेंट देते ही बिल एक्ट बन जाएगा, तो तो यहाँ पे दिक्कत ही नहीं है। लेकिन दूसरा क्या कर सकता है, दूसरा हाउस, दूसरा हाउस नो बोल सकता है, यानी कि रिजेक्ट कर दिया। वो ये बोल सकता है कि कुछ चेंज ले आओ फिर मैं पास करूंगा, लेकिन उस चेंज को लेकर डिसएग्रीमेंट हो सकता है दोनों के बीच में। और तीसरा क्या हो सकता है, दूसरा हाउस कोई उसके ऊपर काम ही नहीं कर रहा। यही तो चार ऑप्शन होते हैं। तो पहले ऑप्शन में तो कोई डेडलॉक हो ही नहीं रहा, वो तो एक्ट बन ही गया, इसमें डेडलॉक आता है। तो अगर इन तीनों में से कोई भी चीज होती है तो इसको कहा जाता है कि दोनों हाउसेस के बीच में डेडलॉक हो गया है। उस केस के अंदर प्रेसिडेंट क्या कहता है, प्रेसिडेंट कहता है दोनों के दोनों हाउसेज आओ और एक साथ बैठो। लोकसभा और राज्यसभा जो है एक साथ बैठते हैं, उस बिल के ऊपर चर्चा करते हैं, उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। फिर ये दोनों के दोनों लोकसभा के कुछ मेंबर्स आके बैठे, राज्यसभा के कुछ मेंबर्स आके बैठे, जितने भी लोग बैठे हैं ये सब क्या करते हैं, ये वोट करते हैं, कंबाइंड वोट करते हैं। इन दोनों का कंबाइंड वोट देखा जाता है। जो वोटिंग होती है, वोटिंग अगर जितने भी लोग प्रेजेंट और वोटिंग हैं वो लोग वोट करते हैं, और अगर उसके अंदर 50% प्लस वन की मेजॉरिटी आ जाती है, जिसको सिंपल मेजॉरिटी कहते हैं, अगर ये सिंपल मेजॉरिटी आ जाती है तो बिल पास हो जाता है। यहाँ पे एक ट्रिकी सवाल ये बन सकता है कि लोकसभा के मेंबर होते हैं 545, राज्यसभा के मेंबर होते हैं 250। तो इसके अंदर यह है कि अगर लोकसभा के ज्यादा लोग जाके बैठ गए तो लोकसभा की ज्यादा बात मानी जाएगी, है ना, क्योंकि मेजॉरिटी दोनों की कंबाइंड मेजॉरिटी देख रहे हैं। तो यहाँ पे लोकसभा की जो है ज्यादा बात मानी जा सकती है, या ये कह सकते हैं कि लोकसभा का जो पलड़ा है वो थोड़ा सा भारी हो जाता है। ठीक है, तो ये हमारा जॉइंट सिटिंग का होता है। ऑर्डिनरी बिल में आप जॉइंट सिटिंग बिठा सकते हैं। ये मैंने इसलिए बता दिया क्यों अभी जब हम इन चारों को देखेंगे तो इन चारों में आपको ये देखना है कि क्या इन चारों के ऊपर जॉइंट सिटिंग बुलाई जा सकती है या नहीं बुलाई जा सकती। तो ये जॉइंट सिटिंग होती है जो आपको पता होनी चाहिए। दूसरी चीज जो आपको हम बिल देखने से पहले पता होना चाहिए वो ये कि प्रेसिडेंट के पास जब बिल पहुंचा है तो प्रेसिडेंट उसके ऊपर क्या-क्या एक्शन ले सकता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, वो भी इसीलिए ही देखेंगे कि जब बिल आ गए तो किस बिल पे प्रेसिडेंट क्या एक्शन ले रहा है, वो आपको तभी समझ में आएगा जब आपको एक्शन पहले से ही पता होंगे। दोनों हाउसेज ने बिल को पास कर दिया है। दोनों हाउसेज को बिल को पास करने के बाद बिल पहुंचा है, पहले हाउस ने पास किया, सेकंड हाउस पे पहुंचा, सेकंड हाउस के बाद वो प्रेसिडेंट के पास पहुंचा। अब प्रेसिडेंट के पास क्या चॉइस है, प्रेसिडेंट या तो उस बिल के ऊपर एसेंट दे दे, प्रेसिडेंट ने हामी भर दी और साइन कर दिया तो वो जो बिल था वो क्या बन जाएगा, वो एक्ट बन जाएगा। तो यहाँ पे तो कोई दिक्कत है ही नहीं, ये तो बहुत ही अच्छी चीज हो गई। दूसरी चीज प्रेसिडेंट क्या कर सकता है, प्रेसिडेंट ने कह दिया भैया मैं नहीं दे रहा हूं अपनी हामी, मैं विदहोल्ड कर रहा हूं अपनी एसेंट को, मैं अपनी एसेंट को नहीं दे रहा। तो यहां पे क्या हो जाता है, यहां पे बिल का यहीं पे ही खात्मा हो जाता है, एंड ऑफ बिल कहते हैं उसको, एंड ऑफ बिल। बिल जो है अब इसके आगे नहीं बढ़ेगा, बिल जो है वो एक्ट नहीं बन सकता। ठीक है, प्रेसिडेंट ने एसेंट को विदहोल्ड कर दिया। ये जो विदहोल्ड करता है प्रेसिडेंट एसेंट, ये किसके, किसकी एडवाइस पे करता है, ये council of minister which is headed by prime minister, council of minister की एड और एडवाइस पे ही वो एसेंट को विदहोल्ड करता है, और इसको कहा जाता है एब्सोल्यूट वीटो, एब्सोल्यूट वीटो। ठीक है, ये प्रेसिडेंट की वीटो पावर होती है। ये ज्यादातर कहां पे यूज होता है, ये प्राइवेट मेंबर के केस में यूज होता है, प्राइवेट मेंबर बिल के केस में यूज होता है। प्राइवेट मेंबर बिल क्या होता है, देखिए ये आपका parliament है, parliament के अंदर कुछ लोग, देखिए parliament के अंदर कुछ लोग एमपी होंगे, ठीक है, ये सारे एमपी हैं, ये सारे एमपी हैं। जिस पार्टी की मेजोरिटी होगी वो अपनी सरकार बना लेगा, तो कुछ एमपी जो हैं वो मंत्री भी बन जाएंगे, कुछ एमपी मंत्री बन जाएंगे और बाकी एमपी एमपी ही रह जाएंगे। ठीक है, यही होगा ना। तो जो बिल है, बिल कौन इंट्रोड्यूस कर सकता है, बिल इंट्रोड्यूस करने वाला या तो कोई मिनिस्टर होगा, मिनिस्टर भी तो एक एमपी ही होता है, तो मिनिस्टर भी बिल को इंट्रोड्यूस कर सकता है, या फिर बिल को इंट्रोड्यूस करने वाला कोई नॉर्मल एमपी होगा। जब कोई नॉर्मल एमपी बिल को इंट्रोड्यूस करता है तो उसको कहा जाता है प्राइवेट मेंबर बिल। क्या कहते हैं उसको, प्राइवेट मेंबर बिल कहा जाता है। ठीक है, जब कोई ऐसा एमपी जो कि मंत्री भी है वो बिल को इंट्रोड्यूस करता है तो उसको कहा जाता है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट बिल।
ठीक है, गवर्नमेंट ने बिल इंट्रोड्यूस किया है। तो ज्यादातर देखिए ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और पीएम क्या है, यही तो गवर्नमेंट होती है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर यानी मंत्रिमंडल और प्रधानमंत्री मिलके ही तो गवर्नमेंट बनाते हैं। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ही एसेंट को विदहोल्ड करने को कह रहा है। तो गवर्नमेंट, मान लीजिए कोई बिल गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया था, यानी कि मिनिस्टर ने बिल इंट्रोड्यूस किया था, मिनिस्टर ने बिल इंट्रोड्यूस किया और मिनिस्टर ही प्रेसिडेंट को कह रहे हैं कि एसेंट मत दे, ऐसा क्या होगा? ऐसे होने के चांसेस बहुत कम है। तो ये जो विदहोल्डिंग एसेंट है या फिर एब्सोल्यूट वीटो है वो ज्यादातर प्राइवेट मेंबर बिल में यूज होता है कि किसी नॉर्मल एमपी ने जो कि मंत्री नहीं है उसने बिल इंट्रोड्यूस किया था, उसने बिल पास करवाया था, सिर्फ उस केस में ही ज्यादातर ये यूज होता है विदहोल्डिंग एसेंट। ठीक है, तो ये विदहोल्डिंग एसेंट हो गई। प्रेसिडेंट के पास दो ऑप्शन आप देख चुके हैं, एक तो ये कि वो अपनी एसेंट दे दे या फिर एसेंट को विदहोल्ड कर दे। तीसरा उसके पास ऑप्शन क्या होता है? तीसरा ऑप्शन होता है कि वो हाउस के पास, दोनों हाउसेज ने बिल को पास करके प्रेसिडेंट के पास भेजा है, प्रेसिडेंट कहता है कि तुमने जो बिल पास करके भेजा है इसको दोबारा से रिकंसिडर करो, इसको दोबारा से रिकंसिडर करो। तो प्रेसिडेंट हाउस के पास दोबारा से वापस भेज देता है बिल को, किसके लिए? To reconsider, to reconsider, reconsider करने के लिए दोबारा से वापस भेज देता है। जब वो हाउसेस के पास दोबारा से वापस जाता है तो अगर हाउस, अगर हाउस उसको रिकंसिडर करने के बाद फिर से पास कर देता है और पास करके प्रेसिडेंट के पास भेज देता है तो प्रेसिडेंट को अपनी एसेंट देनी ही होती है। यानी कि इस केस में प्रेसिडेंट क्या कह रहा है? प्रेसिडेंट कह रहा है कि जो तुमने बिल भेजा है उसको एक बारी और पढ़ लो, फिर अगर तुम मेरे पास भेजोगे तो मैं साइन कर दूंगा, ये कह रहा है। तो बेसिकली उसने यहाँ पे क्या कर दिया, उसने थोड़ी देर के लिए डिले कर दिया। ठीक है, थोड़ी देर के लिए उसने बिल को सस्पेंशन में रख दिया है। इस वीटो को कहा जाता है सस्पेंसिव वीटो। क्या कहते हैं इसको? इसको कहते हैं सस्पेंसिव वीटो। जो हमने कल की क्लास की थी, कल की क्लास में मैंने कहा था कि जो प्रे-, प्रेसिडेंट है वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एड और एडवाइस पे काम करता है, लेकिन प्रेसिडेंट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की जो ये एड और एडवाइस है, एड और एडवाइस है उसको एक बारी वापस भेज सकता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास, ये बोल के कि तुमने मुझे जो एडवाइस दी है उसको दोबारा से सोच लो। यही बताया था ना मैंने, और मैंने कहा था कि ये सस्पेंसिव वीटो की तरह है। तो सस्पेंसिव वीटो लेजिस्लेटिव प्रोसेस में यूज होता है और ये जो है ये एग्जीक्यूटिव प्रोसेस है, एग्जीक्यूटिव प्रोसेस है। दोनों लगभग सिमिलर हैं, इसलिए मैं बार-बार ही एक साथ बता देता हूं आपको, ठीक है, क्योंकि जब मैं स्टार्टिंग में पढ़ता था पॉलिटी तो मैं बार-बार कंफ्यूज हो जाता था कि ये सस्पेंसिव वीटो कहां पे आ रही है, दोनों सिमिलर साउंड कर रहे हैं, दोनों में अंतर क्या है। अंतर यह है कि वो एग्जीक्यूटिव की एड और एडवाइस को वापस भेज रहा है। प्रेसिडेंट जो हमने कल देखा था उसमें एग्जीक्यूटिव की एड और एडवाइस को एक बारी रिकंसिडर करने के लिए वापस भेज रहा था। सस्पेंसिव वीटो में वो लेजिस्लेचर के जो बिल पास हो गए हैं उनको एक बारी रिकंसिडर करने के लिए भेजता है, ठीक है। तो इसको सस्पेंसिव वीटो कहते हैं।
तो ये इसके तीन हो गए। एक चौथी चीज और होती है। चौथी चीज क्या होती है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि बिल एक्ट तब बनेगा जब उसको दोनों हाउसेस पास कर देंगे, फिर प्रेसिडेंट उसके ऊपर एसेंट दे देगा, ठीक है। लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये नहीं बताता कि प्रेसिडेंट को एसेंट कितने घंटों में देनी है, कितने दिन में देनी है या कितने सालों में देनी है। प्रेसिडेंट के एसेंट देने की ताकत के ऊपर कोई भी टाइम लिमिट नहीं है। तो कई बारी प्रेसिडेंट ने क्या किया है, प्रेसिडेंट ने बिल को अपनी पॉकेट में डाल लिया और भूल गया। उसने बिल को ना तो एसेंट दी, ना ही विदहोल्ड किया, ना ही उसने सेंड बैक किया, उसने अपनी जेब में रख लिया बिल को और उसको अब वो बिल्कुल भी उसके बारे में बात नहीं कर रहा। इसको कहा जाता है पॉकेट वीटो। ऐसा क्यों है? क्योंकि कोई टाइम लिमिट नहीं दी हुई। तो हमारे प्रेसिडेंट के पास ये चार ऑप्शन होते हैं एक नॉर्मल केस में, एक ऑर्डिनरी केस में, ठीक है। तो जब हम वो सारे बिल देखेंगे, ऑर्डिनरी, मनी, फाइनेंस और अमेंडमेंट बिल देखेंगे, तब हम देखेंगे कि प्रेसिडेंट किस बिल में कौन सी वीटो यूज कर सकता है, इन चार में से कौन-कौन से ऑप्शन वो किस किस बिल के अंदर यूज कर सकता है, ये हमें देखना है। या फिर हम यहीं पे ही देख लेते हैं, ज्यादा क्यों इसको देखें। जो ऑर्डिनरी बिल होता है और जो आपका फाइनेंस बिल होता है, ऑर्डिनरी बिल और फाइनेंस बिल, इसके इन दो बिलों के लिए प्रेसिडेंट के पास अपने चारों के चारों ऑप्शन होते हैं। वो या तो एसेंट दे या विदहोल्ड करे या फिर सेंड बैक कर दे या फिर वो पॉकेट वीटो का यूज करे, ठीक है। ये ऑर्डिनरी बिल और फाइनेंस बिल का है। जो मनी बिल होते हैं और जो अमेंडमेंट होती है, अमेंडमेंट में प्रेसिडेंट को एसेंट देनी ही होती है, ठीक है, एसेंट देनी ही होती है। और मनी बिल के अंदर प्रेसिडेंट यूजुअली एसेंट दे देता है, बाय कन्वेंशन है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा कि उसको एसेंट देनी ही होती है, लेकिन कन्वेंशन यही है कि वो एसेंट दे देता है, ठीक है। तो ये चार बिल थे। अब हम जल्दी से उन चार बिलों को देख लेते हैं और उनका लेजिस्लेटिव प्रोसेस देखते हैं। देखिए, पहले हम बात करते हैं ऑर्डिनरी बिल के बारे में। जो ऑर्डिनरी बिल होता है, <clears throat> देखिए, बिल को पहले एक हाउस में इंट्रोड्यूस किया जाता है, फिर वो दूसरे हाउस में जाता है, फिर प्रेसिडेंट के पास। तो ऑर्डिनरी बिल की अगर हम बात करें, जो भी ऑर्डिनरी बिल होता है उसको किस हाउस में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। ऑर्डिनरी बिल को किसी भी हाउस के अंदर इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, चाहे वो लोकसभा में करें या राज्यसभा में करें। अगर लोकसभा में इंट्रोड्यूस होगा तो लोकसभा में पास होने के बाद जो सेकंड हाउस बनेगा वो राज्यसभा बन जाएगा, और अगर ऑर्डिनरी बिल राज्यसभा में इंट्रोड्यूस हुआ है तो सेकंड हाउस जो है वो लोकसभा बन जाएगा। फिर उसके बाद वो सेकंड हाउस पास करेगा और प्रेसिडेंट के पास दे देगा। प्रेसिडेंट के पास चारों ऑप्शन होते हैं कि वो कौन सा ऑप्शन दे, एसेंट दे, विदहोल्ड करे या अपनी कोई भी वीटो वगैरह यूज करे। ऑर्डिनरी बिल के लिए जॉइंट सिटिंग बुलाई जा सकती है, यानी कि दोनों हाउसेज के बीच में लड़ाई हो गई, डेडलॉक हो गया, तो प्रेसिडेंट जॉइंट सिटिंग बुला के उस डेडलॉक को खत्म करवा सकता है। ऑर्डिनरी बिल को पास करने के लिए जो मेजॉरिटी चाहिए होती है उसका नाम होता है सिंपल मेजॉरिटी। सिंपल मेजॉरिटी मतलब fifty percent, fifty percent plus one vote मिल जाए किन लोगों के, जो कि प्रेजेंट एंड वोटिंग है।
ठीक है, कोरम की कंडीशन तो आपको पता ही है। जॉइंट सिटिंग में एक चीज और आप याद रखेंगे, जॉइंट सिटिंग को प्रिसाइड कौन करता है? जॉइंट सिटिंग को स्पीकर प्रिसाइड करता है। अगर स्पीकर नहीं है प्रेजेंट, मौजूद नहीं है, तो डिप्टी स्पीकर करता है, और अगर डिप्टी स्पीकर भी मौजूद नहीं है तो डिप्टी चेयरमैन करता है। ठीक है, यहाँ पे लोग फंस जाते हैं कि डिप्टी स्पीकर के बाद वो चेयरमैन मार्क कर देते हैं। चेयरमैन जॉइंट सिटिंग को प्रिसाइड नहीं करता है, डिप्टी चेयरमैन करता है। ठीक है, ये आपका ऑर्डिनरी बिल हो गया। इसके बाद हम देख लेते हैं ऑर्डिनरी बिल के बाद मनी बिल देखते हैं। जो मनी बिल होते हैं, मनी बिल की इंट्रोडक्शन कहां पे की जा सकती है? मनी बिल केवल और केवल लोकसभा में इंट्रोड्यूस होता है। मनी बिल कभी भी राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं होता। मोस्ट इंपॉर्टेंट याद कर लें आप। मनी बिल को इंट्रोड्यूस करने से पहले आपको प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है। ऑर्डिनरी बिल में रिकमेंडेशन चाहिए थी? नहीं चाहिए थी। मनी बिल में प्रेसिडेंट पहले रिकमेंड करेगा कि मनी बिल को इंट्रोड्यूस किया जाए, और मनी बिल सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के अंदर इंट्रोड्यूस होता है। फिर उसके बाद लोकसभा में जब वो पास हो जाता है तो बिल को राज्यसभा के पास भेजा जाता है। राज्यसभा यहाँ पे राज्यसभा को दिए जाते हैं चौदह दिन, और कहा जाता है भैया चौदह दिन है, चौदह दिन के अंदर या तो तुम हाँ बोलो या तुम ना बोलो या अपनी कोई भी जो भी तुम्हें बात बोलनी है वो बोलो, पर तुम्हारे पास केवल चौदह दिन है। तो राज्यसभा चाहे कुछ भी बोले वो लोकसभा के ऊपर बाइंडिंग नहीं होता, बाइंडिंग नहीं होता। ठीक है, तो क्या होता है देखिए, लोकसभा ने पास करके राज्यसभा पे भेजा, राज्यसभा ने कहा कि ओके ठीक है, तो बिल को प्रेसिडेंट के पास भेज देते हैं, प्रेसिडेंट एसेंट दे देता है। लोकसभा ने पास करके राज्यसभा के पास भेजा, राज्यसभा ने मना कर दिया, तो लोकसभा कहेगा करने दो मना, हम तो प्रेसिडेंट के पास भेजेंगे, और प्रेसिडेंट जो है उसके ऊपर बाय कन्वेंशन एसेंट दे ही देता है। लोकसभा ने राज्यसभा के पास भेजा, राज्यसभा ने कोई भी ओपिनियन नहीं दी और चौदह दिन निकल गए, तो लोकसभा कहता है कि नहीं दे रहा ना तो मत दे, हम इसको डायरेक्ट प्रेसिडेंट के पास भेज रहे हैं, और प्रेसिडेंट उसको एसेंट दे देता है। यानी कि मनी बिल के अंदर लोकसभा की जो ताकत है वो राज्यसभा से ज्यादा है। ऑर्डिनरी बिल के अंदर लोकसभा और राज्यसभा की बराबर ताकत थी। ठीक है, तो ये याद रखना है कि मनी बिल के अंदर राज्यसभा की ताकत क्या है कि वो सिर्फ चौदह दिनों के लिए डिले कर सकता है, उससे ज्यादा उसके पास कोई ताकत नहीं है। और उसकी जो भी बात बोले, चाहे हाँ बोले ना बोले या कोई और अमेंडमेंट बोले, वो कोई भी चीज बाइंडिंग नहीं है लोकसभा के ऊपर। देखिए अब लोकसभा जो है, लोकसभा और राज्यसभा में लोकसभा हर एक चीज में राज्यसभा को बाईपास कर सकता है, राज्यसभा को दबा सकता है। तो क्या इन दोनों के बीच में कभी डेडलॉक की सिचुएशन आएगी? इनके बीच में डेडलॉक आ ही नहीं रहा। अगर राज्यसभा मना करेगा तो भी लोकसभा कहता है तू करता रहे मना, हम तो प्रेसिडेंट के पास भेज रहे हैं। राज्यसभा अमेंडमेंट बोलेगा तो भी लोकसभा कहेगा करता रहे अमेंडमेंट, हम तो प्रेसिडेंट के पास भेज रहे हैं, और प्रेसिडेंट उस पर बाय कन्वेंशन साइन करके उसको एक्ट बना देता है। तो यहाँ पे डेडलॉक आ ही नहीं रहा, दिक्कत आई नहीं रही। तो जब दिक्कत ही नहीं आ रही तो क्या यहाँ पे जॉइंट सिटिंग होगी? नहीं, यहाँ पे जॉइंट सिटिंग नहीं होती है। ऑर्डिनरी बिल के अंदर जॉइंट सिटिंग होती है, इसमें कोई जॉइंट सिटिंग नहीं है। तीसरा बिल जो हम देख रहे हैं उसका नाम है फाइनेंस बिल। फाइनेंस बिल क्या होता है? फाइनेंस बिल देखिए, मनी बिल क्या है? मनी बिल के लिए, मनी बिल की जो डेफिनेशन है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कुछ आइटम दे रखे हैं।
अगर कोई भी बिल सिर्फ और सिर्फ उन आइटम के बारे में बात करे, सिर्फ इन्हीं आइटम में से किसी एक के बारे में या दो के बारे में बात करे, तो उसको मनी बिल कह देते हैं। और जो स्पीकर है, स्पीकर लोकसभा का स्पीकर, राज्यसभा की कोई पावर नहीं है इसमें, जो स्पीकर है वो एक सर्टिफिकेट देता है कि ये मनी बिल है। तो जब भी मनी बिल लोकसभा से राज्यसभा में जाएगा उस पर वो सर्टिफिकेट लगा होगा, जब भी वो बिल प्रेसिडेंट के पास जाएगा वो सर्टिफिकेट उसके ऊपर लगा होगा। तो मनी बिल क्या होता है, वो सिर्फ और सिर्फ इन्हीं आइटम्स के ऊपर लॉ बनाता है। फाइनेंस बिल क्या होता है, फाइनेंस बिल एक कॉम्बिनेशन होता है मनी बिल का प्लस में ऑर्डिनरी बिल का। वो मनी बिल के आइटम्स पे भी बनाता है, साथ के साथ कुछ और भी बात करता है। मनी बिल केवल और केवल इन्हीं चीजों के बारे में बात करता है, फाइनेंस बिल इनके अलावा किसी और चीज के बारे में भी बात करता है। ठीक है, तो फाइनेंस बिल दो तरह के होते हैं, टाइप वन और टाइप टू। टाइप वन वाले जो होते हैं, टाइप वन में यहां पे <clears throat> बिल को इंट्रोड्यूस करने से पहले, बिल को इंट्रोड्यूस करने से पहले प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है। जो टाइप टू वाले होते हैं, इसमें जब बिल को कंसिडर किया जाता है, कंसिडरेशन स्टेज में आता है, तब प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है। ठीक है, इसमें इंट्रोडक्शन में नहीं चाहिए टाइप टू में, टाइप वन में इंट्रोडक्शन में चाहिए और टाइप टू में कंसिडरेशन में चाहिए। ठीक है, तो सिर्फ ये दोनों अलग से कंडीशन लगी होती है, इसके बाद कोई और कंडीशन नहीं है। इस बिल को किस मेजोरिटी से पास करते हैं, सिंपल मेजोरिटी से। मनी बिल किस मेजोरिटी से पास होता है, सिंपल मेजोरिटी से पास होता है। ठीक है, मनी बिल सिंपल मेजोरिटी से पास हो जाता है। और इसके अंदर जॉइंट सिटिंग हो सकती है, इसके अंदर जॉइंट सिटिंग हो सकती है। मनी बिल में जॉइंट सिटिंग नहीं है, इसमें जॉइंट सिटिंग हो सकती है। फिर एक लास्ट बिल जो हमें देखना है वो लास्ट बिल है आपका अमेंडमेंट बिल, अमेंडमेंट का बिल। ठीक है, अमेंडमेंट का बिल दिखाते हैं। अमेंडमेंट का बिल किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस हो सकता है, किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस होगा अमेंडमेंट का बिल। इसमें कोई जॉइंट सिटिंग नहीं हो सकती, कोई भी जॉइंट सिटिंग नहीं हो सकती। इसके इंट्रोडक्शन के लिए प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन नहीं चाहिए होती है। इसमें इसमें जो एक खास बात आप याद रखेंगे वो ये कि अमेंडमेंट का जो बिल है, अमेंडमेंट का बिल एक्ट तब बनता है जब ये स्पेशल मेजोरिटी से पास होता है। स्पेशल मेजोरिटी क्या होती है वो हम अमेंडमेंट के टाइम पे देख लेंगे, अभी आप बस स्पेशल मेजोरिटी याद रखें। ठीक है, अमेंडमेंट के बिल के अंदर प्रेसिडेंट के पास ज्यादा ताकत नहीं होती, प्रेसिडेंट को इसको एसेंट देना ही पड़ता है, president must give assent to amendment bill. तो ये हमारे चारों के चारों बिल थे। ठीक है, अब जल्दी से हम नोट्स देख लेते हैं, इनकी जो स्टेजेस होती हैं उनको भी अभी हम कवर करेंगे। तो यहाँ पे ये चारों के चारों बिल, ठीक है, इसमें से यहाँ पे लिखा हुआ है कि इन दोनों बिल को छोड़ के बाकी सारे बिल, ये जो दोनों बिल हैं ये किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस हो सकते हैं। ठीक है, जो फाइनेंस बिल है, फाइनेंस बिल का भी हम एक और डिटेल देखेंगे। उसके अंदर एक टाइप जो है वो सिर्फ एक हाउस में लोकसभा के अंदर इंट्रोड्यूस होती है, बाकी कहीं पे भी हो सकती है।
ऑर्डिनरी बिल, वही जो अभी सारी चीज़ें बताई हैं वही सब इसके अंदर लिखा है। ये जॉइंट सिटिंग के प्रोविजन है कि इन तीन केसेस के अंदर जॉइंट सिटिंग बुलाई जा सकती है, कौन बुलाता है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसके अंदर जब जॉइंट सिटिंग होती है तो जो भी डिसीजन लिया जाता है वो majority of present and voting से लिया जाता है। अगर यहाँ पे एक कंडीशन ये है कि मान लीजिए जॉइंट सिटिंग बुलाई गई आज की डेट में, आज की डेट हम मान लेते हैं बारह आठ को जॉइंट सिटिंग बुलाई गई, जॉइंट सिटिंग बुलाई गई है बीस आठ को और पंद्रह आठ को लोकसभा डिसॉल्व हो चुकी है, ठीक है, जॉइंट सिटिंग होने से पहले डिसॉल्व हो चुकी है, तो भी तो भी भले ही यहाँ पे लोकसभा डिसॉल्व हो गई है, लेकिन प्रेसिडेंट ने बारह तारीख को ही बोल दिया था कि हम बीस तारीख को जॉइंट सिटिंग करेंगे, तो लोकसभा के डिसॉल्व होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। इस बीस आठ को जॉइंट सिटिंग होगी और उसके अंदर वो लोकसभा और राज्यसभा आके डिस्कशन करेगी और फिर देखेंगे कि वो बिल पास होता है या नहीं होता। इसीलिए लोकसभा के डिसॉल्व होने का जॉइंट सिटिंग पे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। और एक बार जॉइंट सिटिंग डिसाइड हो गई तो उस बिल के ऊपर जब तक जॉइंट सिटिंग नहीं हो जाती तब तक कोई काम नहीं होता, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अच्छा, यहाँ पे ये प्रोरोगेशन की मैं आपसे बात कर लेता हूँ। प्रोरोगेशन मैं आपको बता चुका हूँ कि हाउस की सिटिंग जब से स्टार्ट होती है और ये लास्ट सिटिंग, लास्ट सिटिंग पे जब प्रेसिडेंट आके बोल देता है कि बस खत्म करो, तुम्हें जितना काम करना था इस सेशन में हो गया, आप घर जाओ, प्रेसिडेंट आके बोल देता है, इसको कहते हैं यहाँ पे कि उसने उस सेशन को प्रोरोग कर दिया है। डेली डेली सिटिंग होती है और ये पूरे को हम सेशन कहते हैं। तो जब सेशन एंड होता है उसको प्रोरोग कहते हैं, जब सिटिंग एंड होती है तो जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है वो एडजर्न करता है। एडजर्न भी हमने दो तरह के देखे, एक तो एडजर्नमेंट और दूसरा एडजर्नमेंट साइन डाई। तो प्रोरोगेशन जब एक सेशन खत्म होता है तो अगर मान लीजिए यहाँ पे कोई बिल था, किसी बिल के ऊपर डिस्कशन चल रही थी, अगर हाउस प्रोरोग हो गया तो उस बिल के साथ क्या होगा, क्या वो बिल खत्म हो जाता है? तो वो बिल लैप्स नहीं होता, ये आपको याद रखना है। सिर्फ मोशंस लैप्स होते हैं, बिल लैप्स नहीं होता। फिर अगला सेशन जब आएगा तो उस सेशन के अंदर उस बिल के ऊपर दोबारा डिस्कशन की जा सकती है। लेकिन मान लीजिए कि ये एक सेशन था, सेशन हो गया और लोकसभा डिसॉल्व हो गई, लोकसभा भंग हो गई, जो सरकार थी वो खत्म हो गई, लोकसभा के लिए अब दोबारा इलेक्शन होंगे, ठीक है। अब लोकसभा खत्म होने की वजह से क्या बिल के ऊपर कोई फर्क आता है या नहीं आता वो देखेंगे, और ये आपको याद करना है, इंपॉर्टेंट है ये। देखिए, अगर कोई बिल लोकसभा के पास पेंडिंग था, कोई बिल लोकसभा के पास पेंडिंग था और लोकसभा डिसॉल्व हो गई, तो वो बिल खत्म हो जाता है, जिसको कहते हैं कि वो बिल लैप्स कर गया। अगर कोई बिल लोकसभा ने पास कर दिया है और राज्यसभा के पास पेंडिंग है, राज्यसभा के पास पेंडिंग है, तो भी वो बिल लैप्स कर जाता है। लोकसभा ने लोकसभा ने पास कर दिया और राज्यसभा पे पेंडिंग है तो वो लैप्स कर जाता है। अगर कोई बिल लोकसभा ने पास नहीं किया और राज्यसभा के पास ही पड़ा है वो अभी तक, तो वो लैप्स नहीं होता, ठीक है। इन पे क्वेश्चन पूछा गया, इसलिए इसको आप याद रखेंगे। सिर्फ एक ऐसा ऑर्डिनरी बिल है जिसके ऊपर इंट्रोडक्शन से पहले प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है। नॉर्मली ऑर्डिनरी बिल पे प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन नहीं चाहिए, तो वो ऐसा कौन सा बिल है जिसमें प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है, वो है आपका आर्टिकल थ्री, जो कि सिंपल मेजोरिटी से पास हो जाता है, ठीक है।
और बाकी बिल देखते चलते हैं। मनी बिल सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस होगा, प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए। राज्यसभा की चौदह दिन की पावर है, वो भी नॉट बाइंडिंग है। लोकसभा ज़्यादा मजबूत होता है। ये मनी बिल की डेफिनेशन है एंड आई वुड सजेस्ट कि आप इसको पढ़ जरूर लें। जो भी बिल इन चीज़ के ऊपर लॉ बना रहा होगा उसको मनी बिल कहा जाता है। स्पीकर जो है एक सर्टिफिकेट लगाता है और हर एक स्टेज पे वो सर्टिफिकेट जाता है। स्पीकर का जो डिसीजन है वो फाइनल होता है, इसको चैलेंज नहीं किया जा सकता। यानी कि स्पीकर ने कह दिया कि ये बिल मनी बिल है तो वो मनी बिल कहलाया जाएगा। मनी बिल के ऊपर कोई भी सस्पेंसिव वीटो या पॉकेट वीटो नहीं होती। जनरली प्रेसिडेंट के पास दोनों पावर होती हैं, एसेंट की या विदहोल्ड की, लेकिन कन्वेंशन ये है कि वो एसेंट दे देता है, ठीक है, एसेंट दे देता है। सस्पेंसिव वीटो और पॉकेट वीटो मनी बिल पे यूज नहीं की जाती। इसको भी पास करने के लिए सिंपल मेजोरिटी चाहिए। इन सारे बिल की मैंने एक टेबल भी बना दी है ताकि आपको आसानी से याद हो जाए, वो बाद में देखेंगे। फाइनेंस बिल वो जिसमें मनी बिल और ऑर्डिनरी बिल दोनों के दोनों आ जाते हैं, दो तरह के होते हैं ये। पहला बिल वो जो कि आपके जो मनी बिल वाली चीजें हैं, मनी बिल वाली चीजों पे मनी बिल वाली चीजों पे लॉ बना रहा है, प्लस में कुछ और भी कुछ और भी काम कर रहा है, ठीक है। मनी बिल वाली जो आइटम थे ना, जो मैंने बताया मनी बिल की डेफिनेशन थी, उन आइटम पे भी काम करता है, प्लस में कुछ एक्स्ट्रा भी चीज वो कर रहा है, ठीक है। तो ऐसे जो बिल होते हैं, ऐसे बिल को सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। टाइप वन को सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में इंट्रोड्यूस करते हैं, प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन से वो इंट्रोड्यूस होता है। राज्यसभा इसको अमेंड भी कर सकता है, रिजेक्ट भी कर सकता है। कहने का मतलब क्या है कि फाइनेंस बिल में लोकसभा और राज्यसभा की इक्वल पावर होती है। बस एक डिफरेंस ये है कि जो टाइप वन है उसकी इंट्रोडक्शन सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में होगी और प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन से होगी। जो टाइप टू है वो वो बिल होते हैं जो कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया पे एक्सपेंडिचर कर रहे हो। ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया भी आगे आने वाला है। इन बिल में इंट्रोडक्शन में प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन नहीं चाहिए, इस बिल को कंसीडरेशन स्टेज में प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है, सिंपल मेजोरिटी से हो जाता है। अमेंडमेंट बिल आर्टिकल 368 है, ये आर्टिकल आप याद रखेंगे। अमेंडमेंट बिल जो है उसकी इंट्रोडक्शन किसी भी हाउस में हो सकती है, इस पे जॉइंट सिटिंग नहीं होगी, स्पेशल मेजोरिटी चाहिए और प्रेसिडेंट को इस पे एसेंट देना ही पड़ता है, कोई और उसके पास ऑप्शन नहीं होता। ये चौबीसवें अमेंडमेंट से किया था, ठीक है। तो ये सारी चीजें हमने कर ली हैं। ये प्रेसिडेंट की वीटो पावर, ये भी मैं आपको बता चुका हूं। प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट को एसेंट किन बिल पे देनी ही होती है, अमेंडमेंट बिल पे वो एसेंट देगा ही देगा, मनी बिल पे बाय कन्वेंशन दे देता है। मनी बिल पे कॉन्स्टिट्यूशन कहता है या तो वो एसेंट देगा या विदहोल्ड करेगा, लेकिन कन्वेंशन है कि वो एसेंट दे ही देता है। मनी बिल पे वो पॉकेट वीटो या सस्पेंसिव वीटो यूज नहीं कर सकता। सस्पेंसिव वीटो और पॉकेट वीटो ऑर्डिनरी बिल और फाइनेंस बिल पे होती है। यहाँ पे वो या तो एसेंट दे, विदहोल्ड करे या फिर कोई और वीटो यूज करे, चारों ऑप्शन उसके पास अवेलेबल होते हैं।
ठीक है, एसेंट टू बिल, ये वही सारी चीज़ें जो आपको बताई हुई है। एब्सोल्यूट वीटो, अगर उसने विदहोल्ड कर दिया तो एब्सोल्यूट वीटो, अगर उसने रिकंसिडरेशन के लिए भेजा है तो उसको सस्पेंसिव वीटो कहते हैं, और अगर वो पॉकेट में डाल के भूल गया तो उसको पॉकेट वीटो कहा जाता है। फाइनेंस मैटर पे बात करते हैं अभी। फाइनेंशियल मैटर का मतलब है बजट, जो कि आप हर साल सुनते ही होंगे कि बजट क्या होता है। अभी ये मत सोचिएगा कि वो जो लेजिस्लेटिव प्रोसेस है वो पूरा खत्म हो गया, जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है वो खत्म हो गया, Legislative Procedure जो है वो थोड़ा सा बचा है, जो हम कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के बाद करेंगे। ठीक है, फाइनेंशियल मैटर्स का मतलब है बजट। तो बजट कौन से आर्टिकल में लिखा है? आर्टिकल 112 के अंदर। आपको आर्टिकल 108 भी याद रखना है, जिसके अंदर क्या है, जॉइंट सिटिंग के प्रोविजन है। ठीक है, ये आर्टिकल नंबर से याद रखना है, ये भी आप आर्टिकल नंबर याद करेंगे। तो जब बजट होता है, हर साल प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट बजट को ले करता है दोनों हाउसेस के सामने, ईच हाउस के सामने बजट को कौन ले करता है, प्रेसिडेंट ले करता है। फिर उसके बाद उस बजट को रीड कौन करता है, प्रेजेंट कौन करता है, बजट को प्रेजेंट करने का काम होता है फाइनेंस मिनिस्टर का। तो फाइनेंस मिनिस्टर आपने सुना होगा निर्मला सीतारमन पूरा का पूरा बजट पढ़ती हैं, उसको प्रेजेंट करना कहते हैं, लेकिन उसकी कॉपी को हाउस के अंदर जो रखने का काम होता है वो प्रेसिडेंट का होता है। बजट हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बजट शब्द यूज नहीं होता है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो वर्ड यूज होता है उसका नाम है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। हर साल की फाइनेंशियल स्टेटमेंट को हाउसेस के सामने रखने का काम प्रेसिडेंट का होता है। ये जो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ये ये बताती है कि साल में हमें कितनी रिसीट्स हुई, कितने पैसा आया और कितना खर्चा हुआ। ये जो पैसा आया और खर्चा हुआ, ये हम जो दिखाते हैं, खर्चे को हम दो तरह के, दो तरह से तोड़ के दिखाते हैं। हम खर्चे को तोड़ के दिखाते हैं, मान लीजिए सौ रुपए का खर्चा हुआ तो हम ये बताते हैं कि सौ रुपए में कितना रेवेन्यू खर्चा था और कितना उसका अदर एक्सपेंडिचर था। रेवेन्यू खर्चा वो होता है जिससे हमारे एसेट्स पे कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारी लायबिलिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये वो खर्चा होता है जो कि रिकरिंग नेचर का होता है, बार बार ही होता है। जबकि हमारा जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है, ये खर्चा वो होता है जिससे या तो हमारे एसेट इंक्रीज हो रहे होंगे या फिर इससे हमारी लायबिलिटी जो है वो इंक्रीज हो रही होगी। इसका क्या मतलब है, देखिए एसेट का मतलब है, मान लीजिए मेरे पास पचास रुपए है, मैंने उस पचास रुपए से पचास में से चालीस रुपए में से मैंने रोड बनवा दी, एक रोड की कंस्ट्रक्शन कर दी। ये रोड बनवाने में मेरा वन टाइम का खर्चा आया होगा जो मैंने कॉन्ट्रैक्टर को पैसे दिए होंगे। मेरी रोड बन के तैयार हो गई, ये मेरे लिए एक एसेट का काम कर रहा है। एसेट का मतलब वो जिसका फायदा मैं लॉन्ग टर्म के लिए उठाता रहूंगा, आगे जाके ये मेरी पूंजी बनेगा। ठीक है, ये मेरा एसेट बन गया। मैंने हॉस्पिटल बनवा दिया, हॉस्पिटल की बिल्डिंग खड़ी कर दी, ये जो हॉस्पिटल बना है ये मेरा एक एसेट बन गया।
मैंने एक बार ये बिल्डिंग बनवा दी, क्या मैं बार बार बिल्डिंग बनवाता रहूंगा? नहीं, एक बारी का खर्चा है, ये सिंगल टाइम का खर्चा होता है। ये जो सिंगल टाइम का खर्चा है इससे मेरा एसेट इंक्रीज हो रहा है, या तो एसेट इंक्रीज हो रहा होगा या तो लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है। इसका मतलब क्या है कि मेरे पास पचास रुपए थे पर बिल्डिंग बनाने पे सत्तर रुपए का खर्चा हुआ, मैंने बीस रुपए उधार ले लिए और उधार लेके मैंने बिल्डिंग बनवा दी। जब मैं उधार लेता हूं तो ऐसा तो नहीं है ना कि मैं डेली डेली उधार लेता रहूंगा। अगर मैं डेली उधार लूंगा तो एक टाइम के बाद मिलना ही बंद हो जाएगा। तो लायबिलिटी इंक्रीज क्यों हो रही है? क्योंकि मैं उधार लेके काम कर रहा हूं। तो कभी भी आपको ऐसे वो दो तीन खर्चे दे देगा यूपीएससी, यूपीएससी खर्चे देके पूछेगा इसमें से कौन से कैपिटल एक्सपेंडिचर है और कौन से आपके रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हैं। तो आपको क्या देखना है, पहले तो ये देखना है कि क्या ये खर्चा रिकरिंग है, हर साल हो रहा है क्या ये खर्चा। अगर वो खर्चा हर साल हो रहा होगा तो फिर वो आपका रेवेन्यू अकाउंट के अंदर आ जाएगा। अगर वो खर्चा आपका एक ही बार हो रहा होगा तो वो कैपिटल एक्सपेंडिचर में है। एक बार ये रोड बन गई तो अब आप इस रोड को दोबारा नहीं बनवाएंगे, ये रोड तो बन गई, अगर आपका रोड पे खर्चा हुआ तो दूसरी रोड बन रही है, ये दूसरा कैपिटल एक्सपेंडिचर है, ठीक है। दूसरी चीज आप क्या चेक कर सकते हैं कि क्या इससे आपका कोई एसेट इंक्रीज हो रहा है, क्या इससे आपकी लायबिलिटी इंक्रीज हो रही है। एक और मैं आपको एग्जांपल देता हूं, हॉस्पिटल की बिल्डिंग बनवाई, कैपिटल एक्सपेंडिचर, क्योंकि एक ही बार बिल्डिंग बनती है। इस बिल्डिंग के अंदर डॉक्टर काम कर रहा है, डॉक्टर को सैलरी देनी है, सैलरी बार बार देनी होती है, बार बार देनी होती है, वो आपका रेवेन्यू अकाउंट। आपने रोड बनवाई, एक बार आपने रोड बनवा ली, अब दोबारा से रोड बनवाने पे आपका खर्चा नहीं होगा, तो ये आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर। फिर इसके बाद रोड की मरम्मत आपको बार बार करानी है, रोड की मेंटेनेंस करनी है, मेंटेनेंस मेंटेनेंस आपको बार बार करनी पड़ेगी। क्या इस मेंटेनेंस करने से, मेंटेनेंस को करने के लिए आपका कोई एसेट इंक्रीज हो रहा है? नहीं, वो तो रोड जितनी थी उतनी ही पड़ी रहेगी, बस आप उसको सुधार रहे हैं, ठीक है, उसको खराब होने से रोक रहे हैं। तो ये आपका रेवेन्यू खर्चा, मेंटेनेंस रेवेन्यू खर्चा। तो इस तरह से ये सौ रुपये को दिखाया जाता है। तो सौ रुपये को एक बारी तो हम ऐसे दिखाएंगे, दूसरा हम सौ रुपये को कैसे दिखाएंगे, वही सेम सौ रुपये उसको दो बार दो तरीके से दिखाया जाता है। एक बारी तो रेवेन्यू और कैपिटल एक्सपेंडिचर पे, और दूसरा दिखाया जाता है कि क्या ये खर्चा, क्या ये खर्चा एक्सपेंडिचर चार्ज्ड अपॉन है या ये खर्चा एक्सपेंडिचर मेड फ्रॉम है, ठीक है, चार्ज्ड अपॉन और मेड फ्रॉम, ये आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, चार्ज्ड अपॉन और मेड फ्रॉम। चार्ज्ड अपॉन जो खर्चा होता है इसके ऊपर कोई भी वोटिंग नहीं की जाती है कभी भी, इसमें आप कभी भी वोटिंग नहीं करते हैं, ये वाला खर्चा आपका बिना वोटिंग के ही पास कर दिया जाता है, इसके ऊपर केवल और केवल डिस्कशन होती है। तो चार्ज्ड एक्सपेंडिचर कैसा हुआ, ये ऐसा खर्चा है जो कि बहुत ऐसा जिस पे बात नहीं करनी चाहिए, जैसे कि आपके प्रेसिडेंट की सैलरी जा रही है, इस पे डिस्कशन कर लो लेकिन वोटिंग मत करो, उसकी सैलरी दे दो। Chairman, deputy chairman, speaker, deputy speaker, इन सब की सैलरी यहां से जाती है, charged upon consolidated fund of India होता है। देखिए प्रेसिडेंट की अगर सैलरी के ऊपर पार्लियामेंट में चर्चा होगी तो प्रेसिडेंट हमेशा दब दब के पार्लियामेंट की बातें मानता रहेगा, इसीलिए हर साल इसकी सैलरी पे चर्चा नहीं होती है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट की सैलरी जो है वो चार्ज अपॉन होती है, same with chairman, deputy chairman, इससे उनकी इंडिपेंडेंस मेंटेन रहती है, ये याद रखना है आपको।
और किस किस की सैलरी जाती है देखिए, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस की सैलरी, अलाउंस और पेंशन जो है वो चार्ज अपॉन खर्चा होता है। कैग का जो ऑफिस होता है, कैग का office, comptroller and auditor general का जो ऑफिस होता है, उस ऑफिस का सारा का सारा एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस चार्ज अपॉन होता है। यूपीएससी की सैलरी, अलाउंस और पेंशन चार्ज अपॉन होती है। फिर ये डेट चार्जेस होते हैं, उधारी के चार्जेस होते हैं, वो भी यहीं से जाएंगे। लोन को रेज करने के लिए जो खर्चा होता है वो भी यहीं से जाएगा। तो आप इसको एक दो बारी रीड कर लीजिएगा। पर याद क्या रखना है कि चार्ज अपॉन खर्चे पे वोटिंग नहीं होती है, इस पे केवल और केवल डिस्कशन होती है। Expenditure made from consolidated fund of India, इसके अंदर क्या होता है, expenditure made from consolidated India के ऊपर अच्छे से डिस्कशन होती है, डिबेट होती है, फिर इसके ऊपर वोट किया जाता है। इस खर्चे को कम भी किया जा सकता है, रिड्यूस भी किया जा सकता है, इस खर्चे को कट भी किया जा सकता है। तो कट मोशन अभी हम आगे देखेंगे, ठीक है। ये आप देख लीजिएगा, जो इलेक्शन कमीशन है ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इलेक्शन कमीशन की जो सैलरी है और खर्चा है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के चार्ज अपॉन खर्चा नहीं होता, यानी कि इलेक्शन कमीशन की जो सैलरी होती है उसके ऊपर वोटिंग होती है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर आर्टिकल तेरह जो कहता है वो कहता है कि जो चार्ज अपॉन खर्चा है उसके ऊपर कोई वोटिंग नहीं होगी, सिर्फ डिस्कशन होगी। एक्सपेंडिचर मेड फ्रॉम जो होता है, मेड फ्रॉम एक्सपेंडिचर में क्या होता है, देखिए बजट पेश किया जाता है। मान लीजिए दो हज़ार तेरह के लिए बजट पेश कर रहे हैं कि हम दो हज़ार तेरह के अंदर कितना खर्चा करें, या दो हज़ार बाईस ले लीजिए, पीछे क्यों जाते हैं हम, दो हज़ार बाईस में हम कितना खर्चा करना चाहते हैं। तो गवर्नमेंट बता रही है कि मैं इतने आइटम के ऊपर, इतने आइटम के ऊपर कुछ कुछ खर्चा करना चाहती हूँ, ये गवर्नमेंट ने बता दिया, ठीक है। ये जो है गवर्नमेंट के ढेर सारे डिपार्टमेंट बने हैं, जो डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट बोलते हैं कि भैया हमें इतना पैसा चाहिए तो तुम अपने बजट के अंदर ये पैसा रखना जरूर। तो गवर्नमेंट जो है वो कह देती है कि मुझे सौ रुपए चाहिए जो कि ये डिपार्टमेंट यूज करेगा। तो ये जो है ये क्या किया जा रहा है, ये डिमांड की जा रही है, ये डिमांड की जा रही है। तो जो expenditure made from consolidated fund of India है वो डिमांड की फॉर्म में किया जाता है और उसको कहा जाता है डिमांड फॉर ग्रांट्स। और ये लोकसभा के अंदर सबमिट किया जाता है प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन पे। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट कि डिमांड फॉर ग्रांट्स कहां पे सबमिट किया जाता है और क्या इसके लिए प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए, बिल्कुल चाहिए इसके अंदर। इसके अंदर जो लोकसभा के अंदर जब डिस्कशन होगी, उसकी वोटिंग होगी, तो उस टाइम पर लोकसभा क्या-क्या काम कर सकती है डिमांड फॉर ग्रांट पे। पहला तो काम यह है कि जितने पैसे मांगे उतने पैसे दे दिए। दूसरा काम है जितने पैसे मांगे उसका कुछ भी नहीं दिया, उसको रिफ्यूज कर दिया देने से। और तीसरा काम है कि मांग रहे थे सौ रुपए लेकिन लोकसभा को लगा नब्बे रुपए में काम हो जाएगा तो उसको थोड़ा सा रिड्यूस कर दिया, ठीक है। तो ये सारे होते हैं आपके कट motions. अब हम कट motions देखेंगे। ये आपको याद रखना है, कट motions का एक्रोनिम है पेट। पेट Policy cut, economy cut, token cut. आपको पॉलिसी बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, ठीक है, गवर्नमेंट कह रही है कि मुझे एक आइटम है ए, इस आइटम के लिए सौ रुपए चाहिए जिसको डिपार्टमेंट ऑफ, मान लीजिए डिपार्टमेंट ऑफ या फिर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है वो खर्च करना चाहती है। गवर्नमेंट ने अपने बजट के अंदर ये पेश किया, लोकसभा के अंदर उसकी डिस्कशन हो रही है। लोकसभा ने कहा कि मुझे तुम्हारी ये पॉलिसी पूरी की पूरी बेकार लग रही है, तो क्या करते हैं हम तुम्हारी इस पॉलिसी को, हम तुम्हारी इस पॉलिसी में तुम्हें सिर्फ एक रुपया देंगे। जिस काम को करने के लिए सौ रुपए चाहिए थे तुम उसके लिए एक रुपया दे रहे हो, तो क्या वो पॉलिसी कभी इंप्लीमेंट हो पाएगी? वो पॉलिसी इंप्लीमेंट ही नहीं हो पाएगी, इसीलिए कह देते हैं कि पॉलिसी ही कट हो गई, ठीक है। तो इसके अंदर क्या कर दिया, डिसअप्रूव कर दिया पॉलिसी का, और कितने रुपए दिए हैं, एक रुपया दिया है। इकोनॉमी कट का मतलब क्या है, तुम सौ रुपए मांग रहे थे, हमें लगता है कि ये जो काम है ये नब्बे रुपए में हो सकता है, तो हम दस रुपए काट रहे हैं, इसको इकोनॉमी कट कहते हैं। इसमें रिड्यूस कर देते हैं डिमांड को। टोकन कट क्या है, सौ रुपए मांगे, सौ रुपए मांगे, लेकिन लोकसभा कह रही है तुम जो मांग रहे हो पॉलिसी भी तुम्हारी ठीक है, तुमने जितने पैसे मांगे हैं वो पैसे भी ठीक है, लेकिन हम तुमसे थोड़े से नाराज हैं, हम तुमसे थोड़े से नाराज हैं। इसको सौ नहीं, इसको यहाँ पे हजार रखना पड़ेगा, उसके पीछे अभी कारण बताता हूँ। हजार क्या, दस हजार रख लीजिए, ठीक है। तो लोकसभा कहती है भैया हमें तुम्हारी पॉलिसी भी पसंद है, तुम्हारी अमाउंट भी पसंद है, लेकिन हमारी तुमसे कोई नाराजगी है और हम वो नाराजगी जताना चाहते हैं, तो हम शगुन के नाम के सौ रुपए काट रहे हैं, सिर्फ ये नाराजगी जताने के लिए। इसको कहा जाता है टोकन कट। टोकन कट किस लिए, सिर्फ तुम अपना एक ग्रीवांस वेंटिलेट करना चाहते हो, सिर्फ गुस्सा दिखाना चाहते हो, तो सौ रुपए से अमाउंट कटा लेते हैं। मैंने इसको दस हज़ार क्यों किया, क्योंकि मैं एग्जांपल सौ रुपए का लेके चल रहा था, फिर मैं बोलता कि सौ रुपए ही काट दिए तो आप कहते कि ये तो जीरो अमाउंट हो गई, तो ये पॉलिसी का ही डिसअप्रूवल हो गया। नहीं, ऐसा नहीं है, वो एग्जाम्पल मेरा गलत था, दस हज़ार का एग्जाम्पल लेके चला मैं इसीलिए, ठीक है। तो क्या देखना है, पॉलिसी कट में आप एक रुपया देते हो, इकोनॉमी कट में जितना आपको सही लगता है उतना देते हो, टोकन कट के अंदर आप सौ रुपए काट लेते हो, सिर्फ सौ रुपए काट लिए। गवर्नमेंट का खर्चा लाखों करोड़ों में होता है, तो सौ रुपए से कोई खास फर्क नहीं पड़ता, तुम सिर्फ अपना गुस्सा दिखाना चाह रहे हो, ठीक है। कौन से ये वाले जो कट मोशन है, ये कट मोशन एडमिट होंगे या नहीं होंगे, इस पे स्पीकर का डिसीजन अहम होता है। अगर स्पीकर मना कर दे तो ये पॉलिसी, इकोनॉमी या टोकन कट मोशन के ऊपर बात ही नहीं कर सकते, ठीक है। कोई भी आप कट मोशन अगर लेके आ रहे हैं, कट मोशन अगर आप लेके आ रहे हैं तो आपको जो स्पीकर है उसको एक दिन का नोटिस देना पड़ेगा। आपको एक दिन पहले बताना होगा कि कल हम कट मोशन लेके आ रहे हैं इसके ऊपर, ठीक है। जब तक आप नहीं बताएंगे स्पीकर आपको काम नहीं करने देगा आगे का। आर्टिकल 114 बता देते हैं अब। देखिए 112 के अंदर हमने बजट के बारे में देखा, फिर उसके बाद 113 के अंदर हमने देखा कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में चार्ज्ड अपॉन एक्सपेंडिचर देखा और एक्सपेंडिचर मेड फ्रॉम देखा। 114 के अंदर क्या कहते हैं, तुमने बजट पास करा लिया, बजट में हमने ये कह दिया कि गवर्नमेंट ने सौ रुपए मांगे, दस हजार रुपए मांगे थे और कितने पास हो गए, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए पास हो गए मान लीजिए, ठीक है। तो ये हमने अप्रूव कर दिया कि हाँ तुम इतने पैसे निकाल सकते हो। पर जब पैसे को निकालना होता है तो उसके लिए एक अलग से स्पेशल बिल लेके आते हैं जिसका नाम होता है एप्रोप्रिएशन बिल। एप्रोप्रिएशन बिल लेके आते हैं। एप्रोप्रिएशन बिल का एक ही काम होता है कि ये पैसे निकालने में मदद करता है, पैसे एप्रोप्रिएशन बिल के बिना नहीं निकाल सकते। तो विड्रॉ करने के लिए एप्रोप्रिएशन बिल लाते हैं जो कि 114 के अंदर लिखा हुआ है। कोई भी मनी विड्रॉ नहीं कर सकते आप कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से बिना एप्रोप्रिएशन बिल के। जो एप्रोप्रिएशन बिल है, जितना पैसा हमारा बजट में फाइनल हुआ है उतना ही पैसा आप एप्रोप्रिएशन बिल से निकाल सकते हो। जिस चीज के लिए वो अप्रूव हुआ है उसी चीज के लिए आप पैसा निकाल सकते हो। तो आप एप्रोप्रिएशन बिल के अंदर क्या चीज नहीं बदल सकते, आप अमाउंट नहीं बदल सकते और जहां पे वो पैसा जाना है वो नहीं बदल सकते। जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है उसका डिसीजन यहाँ पे फाइनल होता है। अब देखिए, मान लीजिए बजट आया, गवर्नमेंट ने कहा कि हमें दस हजार रुपए की जरूरत है और नौ हजार रुपए का बजट उनका पास, पास हो गया, नौ हजार रुपए का बजट पास हो गया, ये मान लेते हैं हम, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया होगा, बजट के अंदर ढेर सारे आइटम लिखे होंगे, A B C D E F करके आइटम लिखे होंगे और हर आइटम पे कितना खर्चा हो रहा है ये लिखा होगा। मान लीजिए, मान लीजिए एकदम से आ गया कोरोना और कोरोना के ऊपर गवर्नमेंट के हजार रुपए और खर्च होने वाले हैं, गवर्नमेंट के हजार रुपए और खर्च होने हैं। तो गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट एक और ग्रांट मांगेगी, ग्रांट मांगेगी, किससे मांगेगी वो ग्रांट, लोकसभा से ग्रांट मांगेगी। और ग्रांट के अंदर क्या बोलेगी, वो कहेगी कि भाई हमने जब बजट बनाया था तो ये वाला आइटम हमारे बजट में नहीं था क्योंकि हमें पता ही नहीं था कोरोना आने वाला है, ये हमारे आइटम्स के अंदर मेंशन्ड नहीं है, पर हमें इसके लिए पैसा चाहिए। तो उस पैसे को कहा जाता है सप्लीमेंट्री ग्रांट। ये उन सर्विसेज के लिए होता है, सॉरी इसको कहा जाता है additional grant, I am sorry, जो सर्विसेज मेंशन्ड नहीं है इसके अंदर उसको कहते हैं एडिशनल ग्रांट, ठीक है। ये वो सर्विसेज होती हैं जो कि हमारे बजट के अंदर मेंशन्ड नहीं थी, ठीक है। फिर उस, एक तो ये एग्जांपल हो गया, एक और एग्जांपल ले लीजिए। मान लीजिए ए के लिए हमने सौ रुपए रखे थे, लेकिन अब हमें लग रहा है कि ए पे सौ नहीं एक सौ दस रुपए खर्च होने हैं, हमें दस रुपए सप्लीमेंटल चाहिए, दस रुपए सप्लीमेंटल चाहिए, एक्स्ट्रा चाहिए। जब आप एग्जाम में पेपर देते थे तो आप टीचर से क्या बोलते थे, एक सप्ली शीट चाहिए हमें, तो वो क्या होता है, एक सप्लीमेंट्री शीट चाहिए होती थी आपको, है ना। तो यानी कि आप एक एक्स्ट्रा शीट मांग रहे हो, यहाँ पे आप एक्स्ट्रा दस रुपए मांग रहे हो। तो ये जो सर्विसेज आपके बजट में लिखी तो हुई हैं, लेकिन आप कह रहे थे कि सौ रुपए में उसका काम हो जाएगा, पर अब आपको लग रहा है कि एक सौ दस रुपए चाहिए होंगे, तो यानी कि आपके दस रुपए कम पड़ रहे हैं, दस रुपए और चाहिए, तो उसके लिए आप सप्लीमेंट्री ग्रांट की डिमांड करते हैं। फिर से आप क्या कहते हैं कि मुझे दस रुपए और दे दो, ये सर्विस ऑलरेडी मेंशन्ड है बजट के अंदर, पर मुझे एक्स्ट्रा खर्चा हो रहा है, उसका पैसा चाहिए।
अगर वो इस लिस्ट में मेंशन नहीं होता और एक नया आइटम आया है, नया आइटम आया तो आप एडिशनल ग्रांट मांगते हो। फिर मान लीजिए आपकी यहीं पे ही ये सी था, सी के लिए आपने नब्बे रुपए रखे थे, लेकिन आपके ऑलरेडी इसके ऊपर एक्स्ट्रा खर्चा हो गया। कितना एक्स्ट्रा खर्चा हो गया लग नहीं रहा, आप खर्चा कर चुके हैं, दस रुपए और खर्चा आप इसके ऊपर कर चुके हैं, कहीं और से निकाल लिया, डी डी से निकाल के आपने इस पे दस रुपए का खर्चा कर दिया। फिर आप बताते हैं parliament को, क्या बताते हैं, मेरा एक्सेस खर्चा हो गया तो मुझे एक एक्सेस ग्रांट दे दो, जो एक्चुअल खर्चा है वो ज्यादा हो गया, मोर हो गया than the approved grant. C के लिए अप्रूव्ड ग्रांट दस था पर मैंने सौ रुपए खर्च कर दिए हैं, तो फिर मेरे को एक्सेस ग्रांट दे दो, तो ये एक्सेस ग्रांट होता है। ठीक है, एक्सेस ग्रांट को, एक्सेस ग्रांट को प्रेसिडेंट प्रेजेंट करेगा और इस एक्सेस ग्रांट को जो कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है, ये आपको पॉइंट याद रखना है, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो है वो parliament को बताएगा कि भैया इन्होंने मांगे थे नब्बे रुपए और सौ रुपए खर्च कर चुके हैं, ये दस रुपए का ज्यादा खर्चा कर चुके हैं, तो कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो है वो parliament को बताता है। कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल को फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड कहा जाता है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का, ये आपको याद रखना है। ठीक है, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का जब हम कैग करेंगे तो ये क्लियर हो जाएगा, पर अभी के लिए आप इतना याद रखेंगे। ठीक है, तो एक बारी प्रोसीजर देख लेते हैं। देखिए, बजट पेश किया जाता है, हमने देखा बजट कौन प्रेजेंट करता है वो देखा, फिर हमने देखा बजट के जो एक्सपेंडिचर हैं वो या तो रेवेन्यू खर्चे होंगे या फिर चार्ज, या रेवेन्यू खर्चे होंगे या फिर कैपिटल खर्चे होंगे। बजट के खर्चों को हम दो पार्ट में और डिवाइड करते हैं, charged upon consolidated fund of India, charged upon, या फिर made from consolidated fund of India. Charged upon के ऊपर कभी भी वोटिंग नहीं होती है, सिर्फ और सिर्फ डिस्कशन होता है। मेड फ्रॉम के ऊपर वोटिंग भी होती है और इसको कट भी किया जा सकता है। कट करने के तीन मोशन देखे हमने, पेट देखा, पॉलिसी कट जिसमें एक रुपया ही दिया जाता है, इकोनॉमी कट जिसमें आपको लग रहा है कि सौ मांग रहे हैं पर नब्बे में काम चल जाएगा तो आप नब्बे रुपए दे देते हैं, टोकन कट उससे आप वो मांग रहे हैं दस हजार रुपए, लेकिन आपको अपना गुस्सा दिखाना है, आपको उनकी पॉलिसी भी पसंद है और आपको पता है कि दस हजार रुपए लगेंगे, लेकिन आपको गुस्सा दिखाना है तो आप क्या कर लेते हैं, आप सौ रुपए काट लेते हैं बस, ठीक है, गुस्सा दिखाने के लिए ये कट मोशन होता है। जो भी पैसा इसके अंदर made from consolidated fund of India होता है वो डिमांड फॉर ग्रांट की फॉर्म में पेश किया जाता है, डिमांड फॉर ग्रांट की फॉर्म में पेश किया जाता है और इसके ऊपर, इसके ऊपर डिस्कशन की जाती है। डिस्कशन के बाद, डिस्कशन के बाद मान लीजिए डिमांड फॉर ग्रांट में दस हजार रुपए आए थे, दस हजार से आपने नौ हजार रुपए पास कर दिए हैं, तो ये नौ हजार रुपए निकालने के लिए एक और बिल लेके आना पड़ता है, जिस बिल का नाम होता है अप्रोप्रिएशन बिल। क्या नाम होता है इसका? इसका नाम होता है अप्रोप्रिएशन बिल। ठीक है, तो ये अप्रोप्रिएशन बिल हो गया। सारे के सारे ग्रांट्स बता दिए मैंने आपको। अच्छा, ग्रांट्स को भी एक बार रिवाइज करा देता हूँ। तीन तरह के ग्रांट देखने हैं, सप्लीमेंट्री ग्रांट, एडिशनल ग्रांट और एक्सेस ग्रांट। आपने बजट पेश किया था, इस बजट के अंदर चार आइटम थे। आपने इस बजट के चार आइटम के लिए सौ रुपए, पचास रुपए, दस रुपए, पांच रुपए ये रखे थे। अब मान लीजिए कोई एक नया आइटम आ गया और उस नए आइटम के लिए आपको खर्चा करना है, तो आप क्या करते हैं, आप एडिशनल ग्रांट मांगते हैं।
ठीक है, ये नई सर्विस है, ये पहले से आपने लिखी हुई नहीं थी। फिर दूसरा केस क्या हो सकता है, आपने सौ रुपए मांगे हैं, ये सर्विस पहले से लिखी हुई है, आपने सौ रुपए मांगे हैं, पर अब आपको लग रहा है कि एक सौ दस रुपए का खर्चा होगा, तो आप दस रुपए और मांगते हैं, और ये होता है आपका सप्लीमेंट्री ग्रांट कि मुझे दस रुपए और दे दो, सौ रुपए मांगे थे, दस रुपए का खर्चा लग रहा है एक्स्ट्रा। और तीसरा होता है आपका एक्सेस ग्रांट। एक्सेस ग्रांट का मतलब क्या है, आपने पांच रुपए रखे थे डी के लिए, लेकिन आपका खर्चा ऑलरेडी दस रुपए का हो चुका है, आपने इधर उधर से जुगाड़ करके इस पे दस रुपए खर्च कर दिए हैं ऑलरेडी। तो कैग क्या करेगा, कैग Parliament की नोटिस में लाएगा कि भैया इसने एक्स्ट्रा खर्चा कर लिया है। तो ये जो एक्स्ट्रा खर्चा होता है, इस खर्चे को कहाँ पे दिखाया जाता है, इसको एक्सेस ग्रांट के अंदर दिखाया जाता है। एक और चीज याद कराई थी कि कैग को कहा जाता है friend, philosopher and guide of public accounts committee. अब बजट का जो प्रोसेस है आपने देखा इतना लंबा प्रोसेस है, पहले डिमांड फॉर ग्रांट सबमिट किए जाते हैं, फिर डिमांड फॉर ग्रांट के लिए वोटिंग की जाती है, तो बहुत लंबा समय इसमें लग जाता है। अब जो हमारा फाइनेंशियल ईयर है वो आपका एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च तक चलता है, ठीक है। इस साल की एक अप्रैल से स्टार्ट होगा फाइनेंशियल ईयर और अगले साल की इकतीस मार्च तक, सॉरी इकतीस मार्च तक वो चलेगा, ठीक है। एक अप्रैल से लेके इकतीस मार्च तक ये चलता है। यहाँ पे कहीं पे इस जगह पे इस जगह पे आपका बजट का सेशन स्टार्ट होता है और आप बजट यहाँ पे पेश करते हैं। ये बजट का जो सेशन है ये बहुत लंबा चलता है और आपका मई तक ये खिंच जाता है, मई तक ये खिंच जाता है। मई तक खिंचने की वजह से क्या होता है, देखिए इस पीरियड में यहां तक का तो जो खर्चा है ये गवर्नमेंट के पास होता है, क्यों? क्योंकि पिछले साल का चलता आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन ये वाला जो पीरियड है यहाँ पे उन्होंने बजट पेश कर दिया, बजट के ऊपर डिस्कशन चल रही है और बजट अब कब पास होगा, मई में पास होगा, लेकिन खर्चा कहां से स्टार्ट हो रहा है, एक अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। तो एक अप्रैल से लेके मई तक के लिए इनको पैसे की जरूरत पड़ती है, ठीक है। एक अप्रैल से लेके मई तक इनको पैसे की जरूरत पड़ती है और वो पैसा कैसे आता है, वो पैसा आता है आपका इन चीजों से, ठीक है। ये देखेंगे अब हम। पहला vote on account. Vote on account क्या होता है कि जब तक आपका बजट का प्रोसेस पूरा नहीं हो रहा तब तक एक अप्रैल से लेके मई तक का पीरियड मान लीजिए, सिर्फ मान लीजिए, ठीक है, अप्रैल से लेके मई तक का ये जो पीरियड है, इस पीरियड में आपका जो खर्चा होगा उसके लिए कुछ पैसे आपको दे दिए जाते हैं। कितने? वन बाय सिक्स के आसपास आपको पैसे दे दिए जाते हैं, ठीक है। इसको कहा जाता है वोट ऑन अकाउंट। जब तक आपका बजट का प्रोसेस पूरा नहीं हो रहा तब तक कुछ पैसे रख लो और अपना काम करते रहो। वोट ऑफ क्रेडिट क्या होता है? वोट ऑफ क्रेडिट को कहा जाता है ब्लैंक चेक। गवर्नमेंट को ब्लैंक चेक दे दिया जाता है कि आप जो करना चाहते हो कर लो। कोई एक अनएक्सपेक्टेड डिमांड आ गई है और हमें ये नहीं पता कि इसके ऊपर कितना खर्चा होगा। जैसे मान लेते हैं कोरोना, मान लेते हैं कि एकदम से कोरोना का कोरोना की महामारी आ गई, गवर्नमेंट को बहुत पैसे की जरूरत है, तो Parliament उसको वोट ऑफ क्रेडिट दे देता है कि तुम्हें जितना खर्चा करना है कर लो, ठीक है। ये जो खर्चा है ये एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में मेंशन्ड नहीं होता, इसको कहते हैं, कहते हैं वोट ऑफ क्रेडिट, ठीक है। तो अगर आ जाए ब्लैंक चेक किसको कहते हैं, तो वोट ऑफ क्रेडिट आप मार्क करके आएंगे। एक्सेप्शनल ग्रांट क्या होता है? एक्सेप्शनल ग्रांट का मतलब है कि ये सर्विस हमारे बजट में अभी पेश नहीं थी, उसके अंदर लिखी नहीं हुई थी, पर हमें इसके लिए पैसा चाहिए, तो फिर आप उसके लिए एक्सेप्शनल ग्रांट मांग लेते हैं। ये कुछ कुछ आपका जो वो वाला ग्रांट था, सप्लीमेंट्री सॉरी एडिशनल ग्रांट था, उसके जैसा ही है, ठीक है। लोकसभा के पास पावर है ये ग्रांट करने की, ठीक है, और सीएफआई से जो भी विड्रॉल होगा वो Parliament की अथॉरिटी के बिना नहीं हो सकता, इसलिए अप्रोप्रिएशन बिल लेके आना पड़ता है। फाइनेंशियल बिल जो है वो आपके आर्टिकल 117 के अंदर लिखे हुए हैं। 118 ये बस आप रीड कर लीजिएगा, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस रीड कर लीजिएगा इसको, ठीक है। जॉइंट सिटिंग के रूल्स कौन बनाता है? वो चेयरमैन बनाता है और स्पीकर दोनों के दोनों साथ में बैठ के, सॉरी चेयरमैन राज्यसभा का, लोकसभा का स्पीकर, ये दोनों के दोनों साथ में बैठते हैं और प्रेसिडेंट को बताते हैं कि क्या-क्या रूल होने चाहिए, तो प्रेसिडेंट इनसे कंसल्ट करके रूल्स बनाता है। तो जॉइंट सिटिंग के और हाउसेस के बीच में कैसे बात होगी उसके रूल जो है वो प्रेसिडेंट बनाता है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। ये आप देख लीजिएगा, इतना कुछ नहीं है। लैंग्वेज कौन सी यूज होगी? इंग्लिश और हिंदी यूज होगी। अगर, हाँ ये एक पॉइंट याद रखेंगे आप, अगर कोई मेंबर अपने आप को हिंदी या इंग्लिश में सही से एक्सप्रेस नहीं कर सकता, Parliament में सारी बातें हिंदी या इंग्लिश में होती है, पर अगर कोई मेंबर इस लैंग्वेज में एक्सप्रेस नहीं कर सकता तो जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा वो उस मेंबर को अलाउ कर सकता है कि अपनी मदर टंग के अंदर Parliament के अंदर बातचीत कर ले, ठीक है। 121 और 122 बहुत ही नॉर्मल से वो है। Parliament जो है वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज के कंडक्ट के ऊपर डिस्कशन नहीं करेगा, सिंपल। वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के कंडक्ट पे तब डिस्कस कर सकता है जब सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज को रिमूव करना है। जो 122 है वो क्या कहता है? वो ये कहता है कि जो कोर्ट है, कोर्ट Parliament की प्रोसीडिंग पे बात नहीं करेगा, Parliament कोर्ट के जो जजेस हैं जजेस के ऊपर बात नहीं करेगा और कोर्ट जो है वो Parliament के ऊपर बात नहीं करेगा। बस ये लिखा हुआ है इसके अंदर, तो इसको आपको बस रीड करना है और कुछ ज्यादा खास नहीं है। ये आर्टिकल 123, आ, 123 क्या है? मान लीजिए, मान लीजिए कि अभी कोई भी, अभी कोई एक हाउस सेशन में नहीं है, कोई भी एक्ट बनाना होता है तो क्या होता है, दोनों हाउसेस सेशन में चाहिए होते हैं, दोनों हाउसेस जो हैं, दोनों हाउसेस उसको जब पास करेंगे तभी तो वो एक्ट बनेगा। मान लीजिए एकदम से इमरजेंसी की सिचुएशन आ गई, इमरजेंसी नहीं, एक अर्जेंट सिचुएशन आ गई, इमरजेंसी नहीं बोल रहा हूं मैं, अर्जेंट याद रखिए, एक अर्जेंट सिचुएशन आ गई और ये अर्जेंसी है कि तुरंत से तुरंत ही हमें एक एक्ट की जरूरत है, लेकिन कोई, कोई हाउस जो है वो सेशन में नहीं है, तो क्या एक्ट इतनी जल्दी बन सकता है? नहीं बन सकता। तो उस केस में प्रेसिडेंट को एक पावर दी गई है कि वो ऑर्डिनेंस इशू कर दे। ये जो ऑर्डिनेंस है ये एक्ट की तरह ही काम करेगा, ठीक है। तो प्रेसिडेंट कब ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट कर सकता है?
प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट कर सकता है तब जब कोई या तो दोनों ही हाउसेस सेशन में ना हो या फिर कोई एक भी हाउस सेशन में ना हो, ठीक है। एक हाउस सेशन में दूसरा नहीं है तो भी तो एक्ट नहीं बन सकता, दोनों हाउसेस चाहिए हमें, या फिर दोनों ही हाउसेस सेशन में ना हो। और प्रेसिडेंट सेटिस्फाइड है, सेटिस्फाइड है कि हमें इमीडिएट एक्शन लेने की जरूरत है। ये जो ऑर्डिनेंस प्रेसिडेंट बनाएगा वो एक parliament के एक्ट की तरह ही उसकी ताकत होगी और parliament के एक्ट की तरह ही ये काम करेगा। लेकिन इसके ऊपर कुछ सेफगार्ड बना रखे हैं, कुछ कंडीशन दे रखी हैं। वो कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि जैसे ही parliament बैठेगा, जैसे ही parliament के दोनों हाउसेस सेशन में आएंगे, वैसे ही छह हफ्ते के अंदर उस ऑर्डिनेंस को पास करना पड़ेगा parliament के अंदर। अगर वो पास नहीं होगा तो ऑर्डिनेंस वहीं पे ही खत्म हो जाता है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि ये जो है इसको पास कराना होगा parliament से within six months from re assembly of parliament. जैसे ही parliament बैठेगा वैसे ही छह हफ्ते के अंदर उसको पास कराना पड़ता है। जो हाउस है वो उसको डिसअप्रूव भी कर सकता है, प्रेसिडेंट जो है उसको विड्रॉ भी कर सकता है, ठीक है। ऑर्डिनेंस प्रेसिडेंट सिर्फ उन मैटर पे बना सकता है जिनके ऊपर parliament की अथॉरिटी है लॉ बनाने की, यानी कि parliament कहां पे लॉ बना सकता है, यूनियन लिस्ट के ऊपर और कंकरेंट लिस्ट के ऊपर। यानी कि जो प्रेसिडेंट है वो स्टेट लिस्ट के ऊपर ऑर्डिनेंस इशू नहीं कर सकता। फिर इसके ऊपर दो एक केस आप याद रखेंगे, वधवा केस क्या होता था, देखिए प्रेसिडेंट बात मानता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की। तो बिहार में क्या होता था, बिहार में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली से ये जो प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस पावर है वो गवर्नर के पास भी है स्टेट में, ठीक है। तो बिहार में क्या होता था, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली कुछ एक्ट्स को पास नहीं करती थी, तो गवर्नमेंट ने क्या करना चालू किया, गवर्नमेंट ने गवर्नर से कहा भाई साहब एक ऑर्डिनेंस पास कर दो, गवर्नर ने वो ऑर्डिनेंस पास कर दिया। फिर जैसे ही वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली असेंबल हुई, छह हफ्ते के अंदर उसको यहां से पास कराना था लेजिस्लेचर से, लेकिन वो क्या करते थे, वो क्या करते थे, ये पास तो होता नहीं था, तो वो क्या करते थे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर गवर्नर से कहते थे आप फिर से ऑर्डिनेंस पास कर दो सेम, तो वो फिर से पास कर देता था। फिर जब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली बैठती थी तो छह हफ्ते के अंदर उसको पास कराना होता था, छह हफ्ते के अंदर उसको पास कराना होता था, वो पास करती नहीं थी, तो वो क्या कहते थे, फिर से ऑर्डिनेंस प्रोमलगेट कर दो। इसको कहते थे कि सेम ऑर्डिनेंस को आप बार बार रीप्रोमलगेट कर रहे हो तो आप अपनी अथॉरिटी को मिसयूज कर रहे हो। तो डीसी वधवा केस आया था, उसने कहा था कि बार बार ऑर्डिनेंस को रीप्रोमलगेट मत करो, ठीक है। और एक अमेंडमेंट हुई थी, अमेंडमेंट ये आप मत देखिए, बस एक बार रीड कर लीजिएगा, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। बस इतना याद रखिए कि यहां पे लिखा हुआ है, कंडीशन में लिखा है कि जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट सेटिस्फाई होना चाहिए कि इमीडिएट एक्शन की जरूरत है, तो ये जो प्रेसिडेंट की सेटिस्फैक्शन है इसको चैलेंज किया जा सकता है, ठीक है। तो ये ऑर्डिनेंस का है। आप बस हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन खत्म, ये एक टेबल आप देख लीजिए, ये सारे बिल हैं, इसका मैंने लिखा है कि वो कहाँ पे इंट्रोड्यूस हो सकते हैं। ऑर्डिनरी बिल किसी भी हाउस में होगा, मनी बिल सिर्फ लोकसभा में, फाइनेंशियल बिल अगर टाइप वन का है तो लोकसभा में, अगर टाइप टू का है तो किसी भी हाउस में, अमेंडमेंट किसी भी हाउस में, प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन ऑर्डिनरी में नहीं चाहिए।
मनी बिल में चाहिए। इसके अंदर इंट्रोडक्शन से पहले चाहिए टाइप वन में और टाइप टू में कंसिडरेशन स्टेज में चाहिए, अमेंडमेंट में नहीं चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से ये लिखा हुआ है, तो आप ये देख लेंगे। तो ये आपका एक इस टेबल से आप एक क्वेश्चन, मतलब बहुत सारे एग्जाम्स के अंदर ये क्वेश्चन आते रहते हैं। अब ये सारे के सारे हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन हो गए। अब कुछ प्रैक्टिकल चीजें हैं वो देखनी है, ठीक है, वो देख लेते हैं एक बारी जल्दी से। अब ज्यादा कुछ बचा नहीं है इसके अंदर। जो नोट्स हम अपनी इस वीडियो के अंदर यूज करेंगे वो हैंड रिटन नोट्स हैं M laxmikant से। अगर आप हमारे वो नोट्स लेना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो लाइक करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। एक बारी जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं जो जो चीज़ें अभी तक हमने देखी हैं। हमने देखा कि parliament, parliament कंसिस्ट करता है प्रेसिडेंट से, लोकसभा से और राज्यसभा से। हमने प्रेसिडेंट के बारे में ढेर सारी चीज़ों को एक साथ ही देख लिया था टेबल बना के, जिसके अंदर उसकी पावर देखी कि वो समन करता है, प्रोरोग करता है और लोकसभा को डिसॉल्व करता है, एडजर्न नहीं करता वो। फिर हमने देखा जो प्रेसिडेंट होता है वो हाउसेस को एड्रेस कर सकता है या फिर मैसेज भेज सकता है। प्रेसिडेंट जो है स्पेशल एड्रेस भी करता है। प्रेसिडेंट स्पेशल एड्रेस करता है दो ओकेजन पे। जनरल इलेक्शन के बाद जब भी नई लोकसभा आती है तो जो पहली सिटिंग होती है उस पहली सिटिंग में, और हर साल की जो पहली सिटिंग होती है वो। यहाँ पे ही हमने देखा कि वो मोशन ऑफ थैंक्स जो होता है, मोशन ऑफ थैंक्स प्रेजेंट किया जाता है। अगर मोशन ऑफ थैंक्स पास नहीं होता है तो फिर गवर्नमेंट फेल हो जाती है, गवर्नमेंट गिर जाती है। फिर हमने देखा कि जो प्रेसिडेंट है वो कुछ लोगों को नॉमिनेट करता है। लोकसभा के अंदर वो एंग्लो इंडियंस को नॉमिनेट करता था, लेकिन वो एंग्लो इंडियंस अब नहीं नॉमिनेट हुआ करेंगे। कौन से अमेंडमेंट के बाद से? 104 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद से। और प्रेसिडेंट राज्यसभा के अंदर 12 लोगों को नॉमिनेट करता है जो कि एलसेस, लिटरेचर, साइंस, आर्ट्स एंड सोशल सर्विस से बिलोंग करते हैं। प्रेसिडेंट की और जो हमने पावर्स देखी उसके अंदर हमने उसकी पावर देखी, जब भी बिल पास होके दोनों हाउसेस से पास होगा तो वो प्रेसिडेंट के पास जाएगा और प्रेसिडेंट या तो उसको एसेंट देगा या फिर उसके ऊपर अपनी कोई वीटो पावर यूज करेगा। वीटो के अंदर हमने तीन पावर देखी उसकी। पहली पावर देखी एब्सोल्यूट वीटो, जिसके अंदर उसने कह दिया कि वो विदहेल्ड कर रहा है, एसेंट दे ही नहीं रहा, उसने मना कर दिया साइन करने से। दूसरी उसकी देखी हमने सस्पेंसिव वीटो। सस्पेंसिव वीटो के अंदर वो क्या करता है, एक बारी, एक बारी बिल को दोबारा से हाउस के पास भेजता है और कहता है कि तुम इसको दोबारा रिकंसिडर करो। हाउस अगर उसको रिकंसिडर करके दोबारा से प्रेसिडेंट के पास भेजते हैं तो उसको एसेंट देनी पड़ती है। और तीसरी वीटो थी पॉकेट वीटो, जेब में डाल के वो भूल चुका है कि क्या वो, वो अब कोई और डिसीजन दे नहीं रहा। फिर उसके बाद हमने मेंबर्स की डिस्क्वालिफिकेशन देखी। डिस्क्वालिफिकेशन का आर्टिकल आपको आर्टिकल नंबर से याद रखना है 102। 102 के अंदर दो तरह की डिस्क्वालिफिकेशन है, एक तो है 102 क्लॉज 1 के अंदर और एक है 102 क्लॉज 2 के अंदर। 102 क्लॉज 2 के अंदर जो है वो हम 10th शेड्यूल के अंदर देखेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, लेजिस्लेचर के बाद वही होगा। और 102 क्लॉज 1 के अंदर जो डिस्क्वालिफिकेशन है उसमें डिसाइडिंग अथॉरिटी प्रेसिडेंट है, लेकिन प्रेसिडेंट किसकी बात पे काम करेगी, इलेक्शन कमीशन जो बोलेगा उसी हिसाब से वो काम करेगी। फिर देखा कि प्रेसिडेंट कुछ बिल को इंट्रोड्यूस करने के लिए प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है इंट्रोडक्शन से पहले, जैसे कि आर्टिकल तीन वाले जो बिल हैं और मनी बिल जो हैं और फाइनेंशियल बिल टाइप वन के, टाइप वन के फाइनेंशियल बिल जो हैं उसमें प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन चाहिए होती है। तो ये और वो बजट जो है, बजट पेश करता है, ये भी देखा हमने। प्रेसिडेंट 123 123 के अंदर ऑर्डिनेंस इशू करने की पावर है, ये 123 आपको आर्टिकल नंबर से याद रखना है। तो ये सारी हमने प्रेसिडेंट के बारे में देखी थी। प्रेसिडेंट के बाद जो पार्लियामेंट के जो दो बचे थे, लोकसभा और राज्यसभा, उसके बारे में हमने देखा था। उनके बारे में हमने क्या देखा, हमने देखा कि लोकसभा लोकसभा और राज्यसभा के हमने देखे कि मेंबर्स मेंबर्स कौन कौन बन सकते हैं, ठीक है, कितने मेंबर्स होते हैं पहले तो ये देखा था, ठीक है, राज्यसभा के और लोकसभा के कितने मेंबर्स होते हैं वो देखा था, मेंबर्स कैसे चुन के आते हैं ये देखा था। राज्यसभा में इनडायरेक्ट इलेक्शन का प्रोसेस देखा था पीआरएसटीवी से, जहां पे इलेक्टेड एमएलए, इलेक्टेड एमएलए चुन के भेजते हैं। लोकसभा के अंदर हमने देखा कि डायरेक्ट इलेक्शन होता है और लोग चुन के भेजते हैं। तो मेंबर्स देखे, मेंबर्स की क्या क्या एलिजिबिलिटी कंडीशंस होती हैं वो देखा था। राज्यसभा में 30 साल के सिटीजन्स, 30 साल के सिटीजन जो कि ओथ ले, और लोकसभा के अंदर 25 साल के सिटीजन्स जो कि ओथ ले, ठीक है। जब ये सेलेक्ट होके एमपी बन जाते हैं तो प्रेसिडेंट के सामने ओथ लेनी होती है, ये चीजें देखी थी हमने। और देखा था हमने कि ये जो सीटें हैं, सीटें खाली कैसे होती हैं, सीटें खाली होने का तरीका क्या था। एमपी अगर कोई बन गया है उसकी सीट यहाँ देखिए, यहाँ तक तो वो लड़ रहा था, यहाँ पे एमपी बन गया, एमपी बनने का सीट खाली कैसे होगी। सीट खाली होने के भी हमने तरीके देखे थे कि वो राज्यसभा का अगर एमपी था और राज्यसभा का मेंबर नहीं है तो वो जो है राज्यसभा का एमपी नहीं रहेगा। सेम लोकसभा के अंदर था कि अगर वो लोकसभा का मेंबर नहीं रहेगा तो वो तो वो आ, वो नहीं रहेगा, एमपी नहीं रहेगा, ठीक है। तो उसका हमेशा मेंबर रहना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो वो कंडीशंस फिर हमने देखा था, ऑफिसर्स देखे थे। फिर इसके बाद शायद हमने ऑफिसर्स में हमने देखे थे कि राज्यसभा के दो ऑफिसर, चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन, और यहाँ पे हमने देखे थे स्पीकर और डिप्टी स्पीकर। इनके हमने रिमूवल का, सिलेक्शन का जो प्रोसेस था वो प्रोसेस हमने कवर किया था। फिर उसके बाद जो हमने देखा था, उसके बाद हमने कंडक्ट ऑफ बिजनेस देखा था कि वोटिंग जो है, वोटिंग होती है सिंपल मेजोरिटी से, प्रेजेंट एंड वोटिंग की, प्रेजेंट एंड वोटिंग की यानी कि 50% प्लस वन से होती है, ये चीजें हमने देखी। फिर हमारा लेजिस्लेटिव प्रोसेस हमने स्टार्ट किया था, डिस्क्वालिफिकेशन तो 102 में देख लिया, लेजिस्लेटिव प्रोसेस हमने स्टार्ट किया, उसके अंदर हमने दो तीन चीजें देखी कि ऑर्डिनरी बिल क्या होते हैं, मनी बिल क्या होते हैं, फाइनेंस बिल क्या होते हैं, अमेंडमेंट बिल क्या होते हैं। हमने प्रेसिडेंट की पावर देखी, हमने ज्वाइंट सिटिंग के बारे में देखा जिसका आर्टिकल 108 आपको नंबर से याद रखना है। तो ये सारी चीजें हम कवर कर चुके हैं। अब कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखी हुई, लेकिन ये हमारे यहाँ पे प्रैक्टिकली होती हैं और जहां से आपको सवाल मिल सकता है, ठीक है। जल्दी जल्दी इसको कवर करेंगे, बहुत ज़्यादा इसकी डिटेल में नहीं जाएंगे, अपना जो पेपर है उसी के स्कोप में रहेंगे हम, ठीक है।
तो leader in leaders in parliament अगर आए तो parliament के कौन कौन से लीडर होते हैं? लीडर ऑफ द हाउस कहा जाता है प्राइम मिनिस्टर को, अगर वो लोकसभा का मेंबर है तो। अगर वो लोकसभा का मेंबर नहीं है तो किसको लीडर ऑफ द हाउस कहा जाता है? जिसको भी प्राइम मिनिस्टर चुन दे वही लीडर ऑफ द हाउस कहलाया जाएगा। ठीक है, ये लोकसभा की बात है, leader of house in Lok Sabha. फिर leader of house in Rajya Sabha कौन होता है? कोई भी मिनिस्टर, कोई भी मिनिस्टर जो कि राज्यसभा का मेंबर हो, जिसको पीएम ने नॉमिनेट कर दिया हो। ठीक है, तो राज्यसभा का लीडर कौन बनेगा? राज्यसभा का लीडर वो बनेगा जो कि राज्यसभा का एमपी है, साथ ही साथ वो गवर्नमेंट के अंदर मिनिस्टर भी है और उसको प्राइम मिनिस्टर नॉमिनेट करता है। लोकसभा के अंदर कौन बनेगा? लोकसभा के अंदर अगर पीएम लोकसभा का ही एमपी है तो पीएम ही लीडर बन जाएगा लोकसभा के हाउस का, और अगर पीएम लोकसभा से नहीं है तो पीएम किसी को नॉमिनेट कर देगा और वो बन जाएगा लीडर उस हाउस का। हेड ऑफ लोकसभा किसको कहते हैं? ठीक है, वो होता है स्पीकर। ये लीडर ऑफ द हाउस है in Lok Sabha, leader of the house है, और ये हेड है, हेड ऑफ लोकसभा स्पीकर को कहलाया जाता है। लीडर ऑफ अपोजिशन क्या होता है? ये डेफिनेशन आपको याद रखनी है। लीडर ऑफ अपोजिशन होता है लार्जेस्ट अपोजिशन पार्टी जो भी है, यानी कि जिसको सेकंड हाईएस्ट वोट मिले थे, सेकंड हाईएस्ट सीट मिली थी parliament के अंदर, ठीक है, वो प्लस में उसको एक बटा दस सीटें मिली हुई होनी चाहिए। यानी लोकसभा की अगर five five forty five seats हैं तो उसको कम से कम पचपन सीटें मिली होनी चाहिए। तो ऐसी जो भी पार्टी जिसको पचपन सीटें कम से कम मिली हो और जिसकी second highest seat, second highest उसकी रैंकिंग हो, यानी कि ये लोकसभा है, इसके अंदर ये वाली पार्टी मेजोरिटी में है, ये मेजोरिटी पार्टी है, तो ये बना लेगी अपनी गवर्नमेंट। फिर ये दो पार्टी और हैं, तो इस पार्टी को ये सेकंड हाईएस्ट इसको सीटें मिली हैं, तो ये सेकंड हाईएस्ट पार्टी जो है ये एलिजिबल है लीडर ऑफ अपोजिशन बनने के लिए। लेकिन हम ये देखेंगे कि इसको कितनी सीटें मिली हैं। अगर इसको एक बटा दस सीटें मिली हैं लोकसभा की तो इसको लीडर ऑफ अपोजिशन बना दिया जाता है। पहली बार, ये डेट याद रखेंगे, पहली बार लीडर ऑफ अपोजिशन 1969 के अंदर रिकॉग्नाइज किया था, और इसको स्टैट्यूटरी स्टेटस यानी लॉ के अंदर कब डाला था लीडर ऑफ अपोजिशन, वो डाला था 1977 के अंदर। शैडो कैबिनेट क्या होता है? ये ब्रिटेन के अंदर फॉलो होता है, इंडिया के अंदर शैडो कैबिनेट फॉलो नहीं होती, पर अगर पूछ ले तो इसका मतलब क्या है, ये parliament है, parliament के अंदर ये आपकी रूलिंग पार्टी है और इसको मान लेते हैं ये अपोजिशन पार्टी है। तो रूलिंग पार्टी के अंदर कोई मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस होगा, कोई डिफेंस होगा, कोई एजुकेशन होगा, कोई टेलीकॉम होगा। तो जो अपोजिशन पार्टी है वो क्या कर देती है, वो अपने किसी पार्टी मेंबर को ये बोल देते हैं कि भाई आज से तू मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस की शेडो, आज से तू मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस का पूरा काम देखेगा और उसकी उसकी सारी की सारी शॉर्टकमिंग्स को हाईलाइट करेगा। दूसरे को बोलेगी तू डिफेंस वाले का शेडो कर, तू एजुकेशन को शेडो कर, तू टेलीकॉम को शेडो कर। तो बेसिकली वो क्या कर रहे हैं, वो अपना एक अपना एक कैबिनेट बना के रख देते हैं। ठीक है, ये जो कैबिनेट है ये शेडो करता है रियल कैबिनेट को, रियल कैबिनेट को ये शेडो कर रहा होता है।
रियल कैबिनेट को शेडो कर रहा होता है। तो बेसिकली जो जनता होती है, जनता को पता चल जाता है कि अपोजिशन में अगर हम अगली बार अपोजिशन को जिताएंगे तो कौन मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस बनेगा, कौन डिफेंस बनेगा। ये अब सवाल आता है कि कैबिनेट क्या होता है। तो कैबिनेट होते हैं, देखिए ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अंदर जो कुछ गिने चुने सबसे इंपॉर्टेंट मिनिस्टर्स होते हैं उनकी बनाई जाती है कैबिनेट, ठीक है। तो कैबिनेट मेंबर्स कौन होते हैं? सबसे इंपॉर्टेंट मिनिस्टर्स। तो शेडो कैबिनेट आप देख लीजिएगा क्या होती है। विप को हम करेंगे टेंथ शेड्यूल के साथ, ठीक है, टेंथ शेड्यूल के साथ हम विप को कवर करेंगे। बस अभी आप ये याद कर लें कि विप ना तो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है, ना ही आपके रूल ऑफ द हाउस में मेंशन्ड है, ना ही आपके पार्लियामेंट्री स्टैट्यूट में मेंशन्ड है। विप केवल और केवल आपके कन्वेंशन से होती है, ये हमेशा से ट्रेडिशन की तरह चलता आ रहा है, इसीलिए विप चल रही है, ठीक है। या चलिए देख लेते हैं, जैसे कोई भी ये पार्लियामेंट है या कोई हाउस है, इस हाउस के अंदर ढेर सारी पार्टीज होंगी, तो हर पार्टी वाला इस पार्टी के ढेर सारे मेंबर्स यहाँ पे बैठते हैं, ठीक है, ढेर सारे मेंबर्स बैठे हैं, अलग अलग पार्टी के अलग अलग मेंबर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं। तो ये क्या करेंगे, पार्टी वाले किसी एक मेंबर को बोल देंगे भाई तू जो है तू हमारी विप है, तू हमारी विप है। विप का मतलब होता है चाबुक, ठीक है, तू हमारी चाबुक है। हर हर पार्टी अपने किसी एक मेंबर को विप बना के पार्लियामेंट के अंदर बिठा देगी। जब भी कोई इंपॉर्टेंट डिस्कशन होगा तो विप जो है अपने पार्टी के सारे मेंबर्स को डायरेक्शन देता है कि तुम्हें क्या काम करना है, तुम्हें इस बिल के फेवर में वोट देना है, बिल के अगेंस्ट वोट देना है, तुम्हें आज पार्लियामेंट आना ही आना है हर हाल में। तो विप क्या करता है, अपने पार्टी के मेंबर्स को काबू में रखता है, उन्हें बताता है तुम्हें क्या सारी चीजें करनी है। इसीलिए विप को क्या कहते हैं, विप पॉलिटिकल पार्टी अपॉइंट करती है, ये कोई कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट नहीं है, ये सिर्फ कन्वेंशन से हो रहा है, पार्टीज खुद कर लेती हैं। ये डिसिप्लिन मेंटेन करती है, ये असिस्टेंट फ्लोर लीडर का काम करता है अपनी पार्टी के लिए, ठीक है। और जो मेंबर्स हैं, मेंबर्स को अपने विप की बात माननी होती है, अगर वो अपने विप की बात नहीं मानेगा तो उसको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है टेंथ शेड्यूल के अंदर। तो इसीलिए टेंथ शेड्यूल के अंदर हम विप को दोबारा से भी देखेंगे। लेम डक क्या होता है, लोकसभा का जो टाइम पीरियड होता है वो होता है पांच साल का। पांच साल के बाद लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है। तो जो आखिरी सेशन होता है, आखिरी सेशन होता है जिसमें मान लीजिए कोई लोकसभा चुन के आई थी और उसके पांच साल पूरे होने वाले हैं और वो अपना आखिरी लोकसभा का सेशन हो रहा है, इसके बाद नया इलेक्शन होगा और नया नई लोकसभा चुन के आएगी। तो ये जो आखिरी सेशन होता है, इस आखिरी सेशन के अंदर जो मेंबर्स बैठे होते हैं उन्हें कहा, इस आखिरी सेशन को कह देते हैं लेम डक सेशन। और जो मेंबर्स बैठे होते हैं जो अगली बार चुन के नहीं आए गए उनको कहा जाता है लेम डक, लेम डक, ठीक है। तो लेम डक वो मेंबर्स हैं जो कि अभी तो लोकसभा के मेंबर हैं पर इलेक्शन में चुन के नहीं आ पाए, तो वो सारे लेम डक, और जो आखिरी सेशन हो रहा होता है उसको लेम डक सेशन कहा जाता है।
अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं। क्वेश्चन आवर, क्वेश्चन आवर क्या होता है? जैसे ही parliament की सिटिंग होती है, सारे के सारे लोग बैठते हैं, तो जो पहला घंटा होता है, फर्स्ट आवर होता है, उसके अंदर उसको हम क्वेश्चन आवर बोलते हैं। ये जो क्वेश्चन आवर है ये आपको याद रखना कि ये कहाँ लिखा है। क्या ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है? नहीं, हमें जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा था वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। अब जो भी चीजें मैं आपको बता रहा हूं वो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखी हुई, ठीक है। तो क्वेश्चन आवर कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा है, ये कहाँ लिखा है? ये रूल्स ऑफ प्रोसीजर में लिखा है। हाउस के अपने रूल्स होते हैं, उस रूल्स ऑफ प्रोसीजर में लिखा है कि पहला घंटा सिटिंग का क्वेश्चन आवर कहलाया जाएगा। क्वेश्चन आवर के अंदर हम मंत्रियों से सवाल कर सकते हैं। एक क्वेश्चन यूपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है, वो क्या करती है हर साल किसी ना किसी फॉर्म में ये जरूर पूछेगी कि parliament का मेजर रोल क्या है। parliament का एक मेजर रोल होता है एग्जीक्यूटिव के ऊपर लगाम लगाना, यानी कि लेजिस्लेचर का एक मेन रोल होता है कि एग्जीक्यूटिव के ऊपर लगाम लगाए। तो parliament का जो ये क्वेश्चन आवर है ये एग्जीक्यूटिव पे लगाम लगाने का काम करती है। क्वेश्चन आवर के अंदर मंत्रियों से, एग्जीक्यूटिव यानी कि मिनिस्टर्स, मिनिस्टर से सवाल पूछे जा सकते हैं। ये जो सवाल हैं ये आपके या तो स्टार्ड क्वेश्चन होंगे या अनस्टार्ड क्वेश्चन होंगे। स्टार्ड क्वेश्चन जो होते हैं इसका ओरल जवाब देना होता है। इसका मतलब कैसा है, ओरल जवाब देंगे और जो जवाब उसने दिया उस जवाब के बदले में कोई और सवाल भी पूछा जा सकता है। जैसे, जैसे इंटरव्यू में होता है, इंटरव्यूअर आपसे पूछता है कि आपकी हॉबी क्या है, आप बोलते हैं मेरी हॉबी है गिटार बजाना, आपकी हॉबी है गिटार बजाना। तो इंटरव्यूअर पूछता है आपने ये बताया ना गिटार बजाना, तो इंटरव्यूअर पूछता है अच्छा तो ये बताना गिटार कितनी तरह के होते हैं, गिटार की चार कॉर्ड्स का नाम बता दो, गिटार की चार कॉर्ड्स का नाम बता दो। उसने क्या किया, आपके जवाब में से उसने सवाल बना लिया। तो ये क्यों हो पा रहा है, ओरल था इसलिए हो पा रहा है। तो यही जो स्टार्ड क्वेश्चन होते हैं ये ओरल जवाब देने होते हैं और इसमें, इसमें सप्लीमेंट्री सवाल पूछे जा सकते हैं, यानी कि आपके जवाब में से सवाल निकाले जा सकते हैं। अनस्टार्ड क्वेश्चन जो है वो रिटर्न होते हैं और इसमें कोई सप्लीमेंट्री, कोई सप्लीमेंट्री सवाल नहीं पूछे जाते हैं। शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें दस दिन से कम का नोटिस देना होता है। देखिए जब भी आप कोई भी काम हाउस के अंदर करेंगे तो आपको उसका जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है उसको एक नोटिस देना होता है, नोटिस देना होता है। तो स्टार्ड अनस्टार्ड क्वेश्चन में दस दिन का नोटिस, इसके अंदर दस दिन से कम का नोटिस होता है शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन के अंदर, और ये भी ओरली दिया जाता है। जो स्टार्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ग्रीन कलर का एक कार्ड होता है, उस ग्रीन कलर के कार्ड पे पूछे जाते हैं। जो अनस्टार्ड क्वेश्चन होते हैं वो व्हाइट कलर के कार्ड पे होते हैं और ये पिंक कलर के कार्ड पे पूछे जाते हैं। जो क्वेश्चन है वो मिनिस्टर से भी पूछे जा सकते हैं और प्राइवेट मेंबर से भी पूछे जा सकते हैं। प्राइवेट मेंबर से पूछेंगे तो येलो कलर के कार्ड पे पूछे जाते हैं। जीरो आवर क्या है? जीरो आवर हमारे रूल्स ऑफ प्रोसीजर में भी मेंशन्ड नहीं है, ठीक है। जीरो आवर क्या होता है, जैसे ही क्वेश्चन आवर पहला घंटा होता है, फर्स्ट आवर जो होता है वो क्वेश्चन आवर होता है, फिर फिर उसके बाद आता है जीरो आवर, और जीरो आवर के बाद आपकी जो प्रोसीडिंग्स हैं, नॉर्मल प्रोसीडिंग्स हैं, वो प्रोसीडिंग स्टार्ट होती हैं, ठीक है। जीरो फर्स्ट फर्स्ट घंटा क्वेश्चन आवर, फिर जीरो आवर, फिर नॉर्मल प्रोसीडिंग। तो जीरो आवर कहाँ आता है? इमीडिएटली आफ्टर क्वेश्चन आवर, और कब तक होता है? जब तक कि आपका जो दिन का एजेंडा है यानी कि नॉर्मल प्रोसीडिंग है वो चालू ना हो जाए। ये जो जीरो आवर है ये इंडियन इनोवेशन है और इनफॉर्मल डिवाइस है। क्वेश्चन आवर के अंदर आप स्टार्ट क्वेश्चन, अनस्टार्ट क्वेश्चन या शॉर्ट ड्यूरेशन क्वेश्चन पूछ सकते हैं। जीरो आवर में आप किसी भी चीज के बारे में कोई भी मैटर रेज कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको कोई भी नोटिस देने की जरूरत नहीं है। ये 1962 के अंदर से आया था। 1969 में आपका लीडर ऑफ अपोजिशन की पोस्ट देखी थी हमने, और 1962 से ये एग्जिस्टेंस में आ चुका है, ठीक है। मोशन क्या होता है? मोशन होता है कोई भी पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर अगर आप रेज करना चाहते हैं तो आप प्रिसाइडिंग ऑफिसर को बोलते हैं कि एक पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर है, मैं उसके बारे में चाहता हूं कि Parliament में डिस्कशन हो, तो उसके लिए आप मोशन को लेके आते हैं, आप उसके लिए मोशन को लेके आते हैं। ये जो मोशन है ये तीन तरह के हो सकते हैं। पहला मोशन है सब्सटेंटिव मोशन। सब्सटेंटिव मोशन का मतलब है कि ये मोशन अपने आप में पूरा है, अपने आप में पूरा है ये मोशन, इसको किसी और चीज को सम, इसको समझाने के लिए किसी और चीज की जरूरत नहीं है, ठीक है। दूसरा होता है सब्स्टिट्यूटिव मोशन। इसका मतलब क्या है कि आपने पहले एक मोशन इंट्रोड्यूस किया था, अब आप चाहते हैं कि वो मोशन के ऊपर बात ना हो, दूसरे के ऊपर बात हो जाए, ठीक है। आपने उस मोशन का एक ऑल्टरनेटिव बता दिया तो उसको सब्स्टिट्यूटिव कह देते हैं। और एक होता है सब्सिडियरी मोशन। सब्सिडियरी मोशन क्या होता है, एक मोशन इंट्रोड्यूस था, ठीक है, फिर एक और मोशन इंट्रोड्यूस किया गया, ये जो दूसरा मोशन है ये मोशन डिपेंडेंट है इसके ऊपर, यानी कि इस मोशन को समझने के लिए आपको ये मोशन पढ़ना पड़ेगा। तो इसका मतलब हो गया सब्सिडियरी, यानी कि अपने आप बी का कोई भी मतलब नहीं होता, कोई मीनिंग नहीं होता, वो ओरिजिनल मोशन के रेफरेंस पे ही काम करता है, ठीक है। तीन तरह के, और ये जो सब्सिडियरी है तीन तरह के, आप एक बार पढ़ लीजिएगा, ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तीन इंपॉर्टेंट थे जो मैंने आपको बता दिए हैं। फिर क्लोजर मोशन होता है, ये एक स्पेशल टाइप का मोशन है। क्लोजर मोशन क्या होगा, चीजों के ऊपर डिबेट हो रही है, ठीक है, हाउस के अंदर कोई भी चीज इंट्रोड्यूस हुई, फर्स्ट हाउस के अंदर या सेकंड हाउस के अंदर, किसी भी हाउस के अंदर चीज के ऊपर डिबेट हो रही है, डिबेट होती जा रही है, होती जा रही है, फिर डिबेट के बाद क्या होता है, डिबेट के बाद उसकी वोटिंग होती है। तो देखिए क्या होता है, लोग बैठे हैं, लोग आपस में डिबेट कर रहे होंगे, डिबेट करते करते थोड़ा समय हो गया, फिर एकदम से कहते हैं बस बहुत बात हो गई, अब वोटिंग का समय है, वोटिंग करो। तो वोटिंग करवाने के लिए एक मोशन लेके आते हैं, उस मोशन का नाम होता है क्लोजर मोशन। ये कहते हैं कि मैं क्लोज क्लोजर मोशन लेके आ रहा हूँ, बहुत देर से डिबेट हो रही है, आप सीधा वोटिंग करो, ठीक है, तुमने जितनी डिबेट करनी थी कर ली, अब मैं इस डिबेट को यहीं पर रोक के इसके ऊपर वोटिंग चाहता हूं। तो ये क्या करते हैं, ये कट शॉर्ट कर देती है डिबेट को, और उस मैटर को जिसके ऊपर डिबेट हो रही थी उसके ऊपर अब वोटिंग कराई जाती है। तो ये जो क्लोजर मोशन है ये भी अलग अलग तरह के होते हैं। पहला है सिंपल क्लोजर मोशन।
जिसके अंदर मैटर को हमने बहुत अच्छे से सफिशिएंटली डिस्कस कर लिया, मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से डिस्कस किया है, अब वोटिंग कर लो, तो इसको कहा जाता है simple closure, moved when matter has been sufficiently discussed. फिर होता है closure by compartment. Closure by compartment में क्या होता है, कोई भी मैटर था, उस मैटर के अंदर कोई भी मैटर था जिसके अंदर ये मैटर मान लेते हैं पूरा का पूरा, इस मैटर के अंदर ये सारी की सारी बातें हैं जो मैंने डॉट से या डैश से बनाई हैं, ये सारी की सारी बातें होनी है उस मैटर के अंदर। हम क्या कर लेते हैं, इन बातों को कंपार्टमेंट में डिवाइड कर लेते हैं कि ये एक कंपार्टमेंट हो गया, ये दो कंपार्टमेंट, ये तीन कंपार्टमेंट, ये चार कंपार्टमेंट। तो पहले हम पहले कंपार्टमेंट की बात करेंगे, ए की बात करेंगे, इसको डिस्कस कर लेंगे, फिर ए के ऊपर वोटिंग कर लेंगे, फिर उसके बाद हम बी की बात कर लेंगे, बी को डिस्कस कर लेंगे, फिर बी के ऊपर वोटिंग कर लेंगे, फिर हम सी की बातें कर लेंगे, सी के ऊपर डिस्कशन कर लेंगे और फिर सी की वोटिंग कर लेंगे। सेम विद डी, डी के बारे में बात कर ली, सारी की सारी चीजें हो गई और अब हम इसके ऊपर वोटिंग कर लेते हैं। तो इसके अंदर हमने क्या कर दिया, हम क्लॉजेज को, जितनी भी उसके अंदर बातें हो रही हैं वो क्लॉजेज होते हैं, क्लॉजेज को हम ग्रुप्स के अंदर, कंपार्टमेंट्स के अंदर डिवाइड कर लेते हैं, फिर उन कंपार्टमेंट के ऊपर डिस्कशन करके जब एक कंपार्टमेंट पूरा हो जाता है तो उस कंपार्टमेंट की वोटिंग की जाती है। कंगारू क्लोजर का क्या मतलब होता है, कंगारू क्लोजर के अंदर मान लीजिए ये एक पूरा का पूरा बात है जिसके, ये पूरा का पूरा एक मैटर है जिसके ऊपर हमें बात करनी है, ये उसके क्लॉजेस हैं। इसके अंदर मान लीजिए कुछ क्लॉज बेहद इंपॉर्टेंट थे, ये वाले जो ग्रीन से मार्क कर रहा हूं ये बेहद इंपॉर्टेंट क्लॉज थे। तो कंगारू क्लॉज के अंदर क्या होता है, सॉरी कंगारू क्लोजर के अंदर क्या होता है, हम सिर्फ इन इंपॉर्टेंट चीजों के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट चीजों के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं और इनके ऊपर वोटिंग कर लेते हैं, इनके ऊपर वोटिंग कर लेते हैं। अगर ये इनकी वोटिंग में ये पास हो जाता है तो हम कह देते हैं कि ये जो बाकी सारे थे ना इनके ऊपर डिस्कशन करने की जरूरत नहीं है, ये पूरा का पूरा जो मैटर है ये पास हो गया। तो कंगारू वोटिंग के अंदर सिर्फ इंपॉर्टेंट क्लॉज की वो बातें की जाती हैं। बुलेटिन का मतलब क्या होता है, हमारे पास टाइम की कमी है, बजट आया है, बजट पेश हुआ है, बजट के ऊपर डिस्कशन हो रही है, लेकिन टाइम की बहुत कमी है, तो एक ऐसे ऊपर से तलवार गिरा दी जाती है और उस डिस्कशन को वहीं पे ही छोटा कर दिया जाता है क्योंकि हमारे पास समय नहीं था। और क्या कहते हैं, जितना डिस्कस करना था हो गया, अब वोटिंग डाल दो, तो इसको बुलेटिन कहा जाता है, शॉर्टेज की वजह से होता है। जो अनडिस्कस्ड क्लॉज होते हैं उनके ऊपर भी वोटिंग हो जाती है। प्रिविलेज मोशन क्या होता है, देखिए प्रिविलेज मोशन क्या है, अगर किसी मेंबर को यह लगता है कि पार्लियामेंट के अंदर दूसरे मेंबर ने कुछ गलत इंफॉर्मेशन दी है या फिर फैक्ट्स को तोड़ मरोड़ के पेश किया है, तो वो प्रिविलेज मोशन, प्रिविलेज मोशन लेके आता है। वो कहता है कि मेरा प्रिविलेज है कि मैं पार्लियामेंट में बैठा हूं, मुझे लोगों ने चुन के भेजा है, मेरा प्रिविलेज है कि मुझे सारी की सारी इंफॉर्मेशन सच चाहिए, तुम जो है अपने फैक्ट को गलत बता रहे हो, तो हम प्रिविलेज मोशन लेके आ रहे हैं। प्रिविलेज मोशन अगर आता है और प्रिविलेज मोशन पास हो जाता है तो वो जो मंत्री है, मंत्री को सेंसर करना पड़ता है। कॉलिंग अटेंशन मोशन क्या होता है, इसमें आप ये याद रखेंगे, calling attention motion rules of procedure में मेंशन्ड है, 1954 से आया है और ये भी इंडियन इनोवेशन है। इसके अलावा इंडियन इनोवेशन कौन सी थी, जीरो आर इसके अलावा इंडियन इनोवेशन थी।
कॉलिंग अटेंशन के लिए हम क्या करते हैं, कोई मंत्री है जो ढंग से काम नहीं कर रहा, हम मंत्री का कान पकड़ते हैं और उसको कॉल करते हैं कि भाई तेरी अटेंशन किधर है, तेरा ध्यान किधर है और तेरा काम इधर है। तो क्या करते हैं, उसके जो काम है उस काम को बताते हैं कि भाई ये एक अर्जेंट पब्लिक मैटर है, इसके ऊपर ध्यान दो, ठीक है। उससे बोलते हैं कि इस मैटर पे आपने क्या काम किया है, इसके बारे में हमें बताओ। तो ये होता है आपका calling attention motion. Adjournment motion क्या होता है? एडजर्नमेंट मोशन कहता है भाई हाउस, हाउस के अंदर चाहे जो भी काम हो रहा है, कोई मेंबर आएगा, मेंबर कहेगा हाउस तुम जो भी कर रहे हो उसको यहीं के यहीं रोक दो, उसको यहीं पे रोको, एक बहुत ही जरूरी बात मेरे को बतानी है तुम सबको, तुम सबको, सबको बतानी है। तो देखिए कॉलिंग अटेंशन मोशन में किसको बताया जा रहा था, एक किसी इंडिविजुअल मंत्री का कान पकड़ा जा रहा था। एडजर्नमेंट मोशन में क्या कर रहे हैं, एडजर्नमेंट मोशन में वो पूरे के पूरे हाउस का जो ध्यान है वो खींच के लेके आ रहे हैं कि हाउस तुम जो भी कर रहे थे उसे छोड़ो और मेरी बात सुनो। तो ये पूरे के पूरे हाउस की अटेंशन को ड्रॉ करता है और पब्लिक इंपॉर्टेंस पे ये होनी चाहिए। एडजर्नमेंट मोशन को मूव करने के लिए 50 मेंबर का सपोर्ट चाहिए होता है। ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिवाइस है, ये क्या कर देता है, हाउस जो भी काम कर रहा होता है उसको इंटरप्ट कर देता है। इसकी जो डिस्कशन है वो मिनिमम ढाई घंटे होती है एडजर्नमेंट मोशन के ऊपर। अगर एडजर्नमेंट मोशन पास होता है, अगर एडजर्नमेंट मोशन पास होता है तो गवर्नमेंट को रिजाइन करना पड़ सकता है। इसीलिए एडजर्नमेंट मोशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है और 50 मेंबर जब उसको सपोर्ट करेंगे तभी उसको हाउस के अंदर लाया जा सकता है। अब जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को रिजाइन करना होता है। गवर्नमेंट किस हाउस के लिए रिस्पॉन्सिबल है? गवर्नमेंट लोकसभा के लिए रिस्पॉन्सिबल है। लोकसभा के अंदर मेजोरिटी होनी चाहिए। तो जो एडजर्नमेंट मोशन है वो गवर्नमेंट को रिजाइन करने को कह रही है। इसका मतलब ये है कि जो एडजर्नमेंट मोशन है वो केवल और केवल लोकसभा के अंदर ही आ सकता है, राज्यसभा एडजर्नमेंट मोशन को यूज नहीं कर सकता। ठीक है, ये कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं जिसके बारे में आप बस रीड कर लीजिएगा, ज्यादा डीप में इसको जाने की जरूरत नहीं है। अब मैंने आपसे कहा था कि एक सेंसर का एलिमेंट होता है। अब ये सेंसर का क्या मतलब होता है? देखिए सेंसर के अंदर क्या होता है, डिसअप्रूवल। सेंसर अगर एक शब्द में बोला जाए कि सेंसर का मतलब क्या है, डिसअप्रूवल। तो जब भी किसी को किसी मंत्री या किसी के भी खिलाफ डिसअप्रूवल दिखानी होती है, बेसिकली मंत्रियों के खिलाफ डिसअप्रूवल दिखानी होती है, तो वो सेंसर मोशन लेके आ सकता है। सेंसर मोशन जो है, आपको क्या क्या याद रखना है, सेंसर मोशन क्या करता है, डिसअप्रूवल दिखाता है। साथ ही साथ जब भी आप लोकसभा में सेंसर मोशन लेके आएंगे तो आप ये रीजन बताएंगे कि क्यों सेंसर मोशन लेके आ रहे हैं। उसको अडॉप्ट अगर किया जाएगा तो कारण बताना पड़ेगा कि सेंसर मोशन क्यों अडॉप्ट किया जा रहा है। दूसरा, ये किसी एक इंडिविजुअल मंत्री के खिलाफ भी हो सकता है, ढेर सारे इंडिविजुअल मंत्रियों के खिलाफ भी हो सकता है, या फिर एंटायर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के खिलाफ भी हो सकता है। ये किसी स्पेसिफिक पॉलिसीज और एक्शन के लिए होता है। अगर ये पास हो जाए तो इसका मतलब ये नहीं है कि उस मंत्री को रिजाइन करना पड़ेगा, ठीक है, सिर्फ जो उसने काम किया है उसकी डिसअप्रूवल पास हो जाती है। एक दूसरा तरीका और है डिसअप्रूवल दिखाने का, वो है no confidence motion. No confidence motion को अपोजिशन मूव करती है।
ठीक है, इसके अंदर आपको कोई भी कारण बताने की जरूरत नहीं है, आप सीधा मूव कर देते हैं इसको। ये किसी इंडिविजुअल मंत्री के खिलाफ नहीं होता है, ये पूरे के पूरे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के खिलाफ होता है। ये बेसिकली ये कहता है कि आज की डेट में जो गवर्नमेंट बनी हुई है, यानी कि council of minister which is headed by prime minister, ये जो गवर्नमेंट है हम इस गवर्नमेंट को ही डिसअप्रूव कर रहे हैं, ये गवर्नमेंट के पास लोकसभा में मेजॉरिटी नहीं है, ये बोलना चाहते हैं वो नो कॉन्फिडेंस से। तो इसके अंदर आपको कोई स्पेसिफिक ग्रीवांस की जरूरत नहीं है, आप सीधा बस ये बोल दो हमें गवर्नमेंट पे भरोसा नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्या करता है, ये बताता है कि क्या लोकसभा को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर पे कॉन्फिडेंस है या नहीं, वो दिखाता है। अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गया तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को रिजाइन करना पड़ता है। ठीक है, नो कॉन्फिडेंस मोशन मिनिस्ट्री को ऑफिस से रिमूव कर देता है और इसके लिए 50 मेंबर का सपोर्ट चाहिए होता है। नो कॉन्फिडेंस मोशन को 50 मेंबर का सपोर्ट चाहिए होता है। एक और मोशन हमने देखा था जिसके अंदर 50 50 मेंबर का सपोर्ट चाहिए होता था, एडजर्नमेंट मोशन। ठीक है, एडजर्नमेंट मोशन पे कम से कम ढाई घंटे की डिस्कशन हो रही थी। मोशन ऑफ थैंक्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, ये आप रीड कर लीजिएगा। ये कुछ ऐसे मोशन होते हैं जो कि प्रिसाइडिंग ऑफिसर ने एडमिट कर लिया कि हाँ इसके बारे में बात करेंगे, पर कोई दिन अलॉट नहीं किया कि किस दिन बात करेंगे, तो no day yet named motion कहलाए जाते हैं ये। ठीक है, अच्छा ये ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है, ये आप याद रखेंगे। स्पीकर जो है वो डिस्कशन का जो टाइम है वो कौन देता है, स्पीकर देता है। और स्पीकर जो डिस्कशन का टाइम देता है वो दो लोगों से बात करके देता है, या तो लीडर ऑफ द हाउस, कौन होता है लीडर ऑफ द हाउस याद कीजिएगा, ठीक है। अगर प्राइम मिनिस्टर लोकसभा से है तो प्राइम मिनिस्टर होगा, नहीं तो प्राइम मिनिस्टर जिसको नॉमिनेट करेगा वो होगा, ठीक है, और बिजनेस एडवाइजरी काउंसिल। तो इन दोनों में से किसी से बात करके स्पीकर करता है। पॉइंट ऑफ ऑर्डर का मतलब क्या है, हाउस के अंदर कोई बात हो रही है लेकिन रूल्स फॉलो नहीं हो रहे, तो पॉइंट ऑफ ऑर्डर लेके आते हैं कि भैया रूल्स ढंग से फॉलो कर लो, बस सारी प्रोसीडिंग को वो वहीं पर रोक देता है, कहता है रूल्स फॉलो करो। हाफ आवर डिस्कशन जो है इसके ऊपर कोई भी मोशन लाने की जरूरत नहीं होती, इसके ऊपर कोई भी वोटिंग नहीं आती। हफ्ते के तीन दिन होते हैं जब आधे आधे घंटे की डिस्कशन की जा सकती है उन मैटर्स पे जो कि पब्लिक इंपॉर्टेंस के हैं, बस इतना याद कर लीजिए आप, ठीक है। शॉर्ट ड्यूरेशन ये 1953 से है। शॉर्ट ड्यूरेशन का मतलब इसमें दो घंटे से कम की डिस्कशन होगी, आधे घंटे की देख ली, ये दो घंटे से कम की डिस्कशन होगी। इसमें भी पब्लिक मैटर होता है और ये दो दिन, हफ्ते में दो दिन होता है। हाफ आवर डिस्कशन हफ्ते में तीन दिन और ये वाली दो दिन। स्पेशल मेंशन की अगर हम बात की जाए, स्पेशल मेंशन के अंदर कोई भी मैटर रेज किया जा सकता है, ठीक है। मतलब स्पेशल मेंशन का हमने ढेर सारे मोशन देखे, ढेर सारे मोशन में ढेर सारे मैटर को रेज कर सकते हैं। मान लीजिए इसमें से किसी में भी कोई एक आइटम ऐसा आया है आइटम ऐसा आया है जो इसमें से किसी भी मोशन में फिट नहीं हो रहा, तो हम क्या करते हैं, हम स्पेशल स्पेशल मेंशन करते हैं। तो इसमें हम कोई भी मैटर रेज कर सकते हैं जो बाकी किसी मैटर में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो जो स्पेशल मेंशन है वो राज्यसभा के अंदर होता है, लोकसभा के अंदर नहीं होता। बस इतना याद रख लीजिए कि अगर कोई भी मैटर किसी और मोशन में नहीं आ रहा तो किस मोशन में रखते हैं, स्पेशल में रखते हैं, और ये सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा में होता है। लोकसभा में क्यों नहीं होता? क्योंकि लोकसभा के अंदर आप रूल थर्टी थ्री सेवेंटी सेवन के अंदर जो है वो कर सकते हैं। रेजोल्यूशन का मतलब क्या होता है? मोशन देख लिया है, अब रेजोल्यूशन देखना है। रेजोल्यूशन मतलब है हाउस का अटेंशन अपनी तरफ लेके आना चाहते हो, उसके लिए किया जाता है। इसके लिए आपको हाउस की लीव लेने की जरूरत नहीं होती है। ये तीन तरह के होते हैं जिसको आप एक बारी रीड कर लेंगे, ठीक है, बहुत ज्यादा डिटेल में इसके नहीं जाना। जो हर एक रेजोल्यूशन है वो किसी ना किसी तरह का मोशन होता है, ठीक है। और एक और चीज याद रखेंगे, क्या हर एक मोशन पे वोटिंग जरूरी है? हर एक मोशन पे वोटिंग की जरूरत नहीं होती। ये दो फैक्ट हैं जो पूछे जा सकते हैं। अब जो लेजिस्लेटिव प्रोसेस असली में फॉलो होता है उसको हम देखते हैं बहुत तेजी से। जो भी बिल होगा, बिल जब भी किसी हाउस में इंट्रोड्यूस होगा तो तीन स्टेप होते हैं। पहला स्टेप कहलाया जाता है फर्स्ट रीडिंग, फिर आती है आपकी सेकंड रीडिंग, फिर उसके बाद आपकी थर्ड। तो जो सेकंड रीडिंग है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और हमें इसके ऊपर सबसे ज्यादा फोकस रखना है। फर्स्ट रीडिंग के अंदर कुछ नहीं होता, आप सिर्फ एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देते हो और गैजेट के अंदर उसको पब्लिश कर देते हो, बस। यहाँ पे इंट्रोडक्शन देते हुए आपके बिल के अंदर, जैसे आप कोई भी चीज पढ़ते हैं तो एक बड़ी सी हेडिंग दे रखी होती है और फिर ढेर सारे पैराग्राफ लिखे होते हैं, फिर एक हेडिंग दे रखी है और फिर पैराग्राफ लिखे होते हैं। तो ऐसे ही ये जो इंट्रोडक्शन है इसमें क्या करते हैं, बस आपकी ये जो हेडिंग है, हेडिंग को टाइटल कह देते हैं, ठीक है। तो जो फर्स्ट रीडिंग होती है उसमें सिर्फ इंट्रोडक्शन देते हैं जिसमें आपका टाइटल पढ़ देते हैं और आपके बिल का जो ऑब्जेक्टिव है वो बता देते हैं। यहाँ पे कोई भी डिस्कशन नहीं होती। पहली रीडिंग बहुत ही सिंपल सी है। सेकंड रीडिंग में क्या होता है, यहाँ पे बिल को बहुत बारीकी से परखा जाता है, उसकी डिटेल स्क्रूटिनी होती है और यहाँ पे बिल जो है अपनी फाइनल शेप लेता है। जो भी आपको बिल के अंदर अमेंडमेंट करनी है वो आपकी सेकंड रीडिंग के अंदर होती है। इसकी तीन सब स्टेजेस हैं। तीन सब स्टेजेस में क्या होता है, सबसे पहले एक जनरल डिस्कशन होती है हर एक मेंबर के साथ। हर एक मेंबर को बिल की कॉपी डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं और वो जो कॉपीज मिल गई उसके बाद मेंबर जो है उसके ऊपर ऐसे ही, अभी तक वो ढंग से पढ़ भी नहीं पाए हैं, बस ऐसे ही डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। डिटेल्ड डिस्कशन नहीं होती, क्यों, अभी तो कॉपी मिली है, कितना ही पढ़ लेंगे। फिर उसके बाद क्या होता है, उसके बाद चार ऑप्शन होते हैं। चार ऑप्शन क्या है, पहला ऑप्शन तो यह कि बिल को कंसिडरेशन के लिए भेज दो, बिल को कंसिडरेशन कर लो, बिल को कंसिडर कर लो, ठीक है। कैसे भी आप इसको याद रखना चाहें, अभी हम देखेंगे कंसिडरेशन का क्या मतलब है, वो हमारी नेक्स्ट स्टेज होती है, ठीक है। तो पहला तो क्या है, एक जनरल डिस्कशन कर लेते हैं, ज्यादा डिटेल डिस्कशन नहीं होता। अब चाहें तो वो यहीं पे ही कंसिडरेशन की जा सकती है बिल की। दूसरा क्या है, वो लोगों की पब्लिक ओपिनियन ले सकते हैं। तीसरा जो कि ज्यादातर फॉलो होता है, तीसरा है सेलेक्ट कमेटी के लिए भेज दिया या फिर ज्वाइंट कमेटी के लिए भेज दिया।
अगर सेलेक्ट कमेटी के लिए भेजा जाता है तो उसको कहा जाता है कमेटी स्टेज। अगर भेजा जाता है तो उसको कमेटी स्टेज कहते हैं। कमेटी स्टेज के अंदर क्या होता है, यहाँ पे एक कमेटी बनी होती है और वो कमेटी उस बिल को बहुत ही अच्छे से, बहुत ही डिटेल में पढ़ाई करता है और आपस में उसके ऊपर बहुत सारी डिस्कशन करते हैं। ये जो कमेटी के अंदर मेंबर्स होते हैं, ये अच्छे से कमेटी के अंदर जो मेंबर्स हैं ये अच्छे से उसके प्रोविजन को पढ़ते हैं और उसकी रिपोर्ट बना देते हैं। ये जो कमेटी है, कमेटी बनती है, ये कमेटी उसके ऊपर एक रिपोर्ट बना देती है और वो रिपोर्ट हाउस को सौंप देती है। इस रिपोर्ट में लिखा होता है कि बिल के अंदर क्या अच्छा है, बिल के अंदर क्या गंदा है, क्या हमें इसे अडॉप्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या इसके अंदर हमें कोई चेंज करना चाहिए, अमेंडमेंट करना चाहिए बिल का या नहीं, वो जो है ये कमेटी बता देती है। तो यहाँ पे बिल थॉरली एग्जामिन होता है और अमेंडमेंट बता देते हैं, उसके बहुत सारी चीजें देखते हैं वो, फिर एक रिपोर्ट हाउस को सौंप देते हैं। ये हाउस है। फिर उसके बाद आती है कंसिडरेशन स्टेज। कंसिडरेशन स्टेज में क्या होता है, इसमें जो ये बिल था, बिल के ढेर सारे क्लॉजेस थे, इन एक एक क्लॉज को पकड़ा जाता है, एक एक क्लॉज को पकड़ा जाता है और इसके ऊपर डिस्कशन स्टार्ट हो जाती है। इस क्लॉज को पकड़ेंगे, इस पर डिस्कशन करेंगे, फिर इस क्लॉज को पकड़ेंगे, इस पर डिस्कशन करेंगे, तो इसको कहा जाता है कंसिडरेशन स्टेज। तो जो हमने सेकंड रीडिंग में तीन स्टेज देखी, पहली स्टेज में क्या हो रहा है, पहली स्टेज में एक जनरल डिस्कशन होती है, जनरल डिस्कशन होती है। सेकंड स्टेज के अंदर कमेटी जो है, कमेटी डिटेल्ड डिटेल्ड उसकी पढ़ाई करती है, उसकी एक रिपोर्ट बना लेती है और रिपोर्ट बना के हाउस को सौंप देती है। अब जो हाउस के मेंबर्स हैं उस रिपोर्ट को पढ़ के बिल को और भी अच्छे से समझ सकते हैं। ये जो कमेटी है ये अमेंडमेंट बता सकती है। फिर जो थर्ड स्टेज होती है, थर्ड स्टेज के अंदर कंसिडरेशन की जाती है बिल की, कंसिडरेशन की जाती है, यानी कि एक एक क्लॉज को पकड़ के उस क्लॉज के ऊपर डिस्कशन होती है और उसके ऊपर वोटिंग होती है। फिर एक क्लॉज को पकड़ेंगे, उस पर डिस्कशन होगा, उस पर वोटिंग होगी। फिर एक क्लॉज को पकड़ेंगे, उस पर डिस्कशन होगा और उस पर वोटिंग होगी। तो ऐसे किया जाता है। अमेंडमेंट कहाँ पे लाया जा सकता है? अमेंडमेंट आपकी कमेटी स्टेज में लाया जा सकता है, आपकी कंसिडरेशन स्टेज में लाया जा सकता है। ठीक है, कई बार क्या होता है, कमेटी स्टेज को बाईपास कर देते हैं और जनरल रीडिंग के बाद डायरेक्टली कंसिडरेशन स्टेज में भेज देते हैं, जो कि यहां पे लिखा था। ठीक है, ये लिखा हुआ था। बेसिकली आपको जो याद रखना है, जो मैंने ये चीज बताई है, आप ये याद रखेंगे। ठीक है, अमेंडमेंट कहां पे इंट्रोड्यूस हो सकती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड रीडिंग में क्या होता है, थर्ड रीडिंग में कोई भी अमेंडमेंट नहीं ला सकते। यहाँ पे अभी देखिए सेकंड स्टेज में, कंसिडरेशन स्टेज में क्या हुआ है, सेकंड रीडिंग में कंसिडरेशन स्टेज में क्या हुआ, हमने क्लॉज बाय क्लॉज सबकी डिस्कशन कर ली और क्लॉज के ऊपर वोटिंग हो चुकी है, क्लॉज के ऊपर वोटिंग हो चुकी है कंसिडरेशन स्टेज में। अब पूरे बिल की बात करेंगे, भैया क्लॉज पे तो वोटिंग हो गई, अब ये बताओ कि बिल को पास करना है या रिजेक्ट करना है, वो होता है थर्ड रीडिंग के अंदर। यहाँ पे आप बिल को एज अ होल बताते हो, रिजेक्ट किया या एक्सेप्ट किया। फिर उसके बाद जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है वो उसको ऑथेंटिकेट कर देता है कि हमने बिल को एक्सेप्ट किया है या रिजेक्ट किया है।
और वो सेकंड हाउस में जाता है। सेकंड हाउस के अंदर ये तीनों रीडिंग जो है वो की जाती हैं। फिर सेकंड हाउस या तो बिल को पास कर देगा, पास कर दिया तो वो जाएगा प्रेसिडेंट के पास, प्रेसिडेंट उसको एसेंट दे देगा तो बन जाएगा एक्ट। बिल को रिजेक्ट कर दे वो, या फिर कोई भी एक्शन ना ले छह महीने तक, या फिर उसने अमेंडमेंट करके भेजी और डिसएग्रीमेंट हो गया, तो इन सबको डेडलॉक कहते हैं, जिसके लिए ज्वाइंट सिटिंग होती है 108, ये ऑलरेडी हम देख चुके हैं। फिर उसके बाद प्रेसिडेंट का एसेंट वो सब हम देख चुके हैं। अब बजट की फॉर्मेशन देख लेते हैं। बजट को पेश कौन करता है? अगर क्वेश्चन आ जाए बजट बजट को हाउस के अंदर ले कौन करता है, तो आप कहेंगे प्रेसिडेंट। प्रेजेंट कौन करता है, तो आप कहेंगे फाइनेंस मिनिस्टर। ठीक है, बजट फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो लोकसभा के अंदर स्पीच देता है, जिसको कहा जाता है बजट की प्रेजेंटेशन होना। जैसे ही बजट जो है प्रेजेंट हो जाता है, वैसे ही बजट को राज्यसभा के सामने रख दिया जाता है। राज्यसभा की बजट के ऊपर ज्यादा ताकत नहीं होती, वो सिर्फ और सिर्फ डिस्कस कर सकता है। ये जो डिमांड फॉर ग्रांट है वो केवल और केवल लोकसभा के अंदर ही होती है। ये मैं आपको शायद जब समझा रहा था तब बार बार बोल रहा था कि सिर्फ लोकसभा में डिमांड फॉर ग्रांट आती है, राज्यसभा में नहीं आती। राज्यसभा सिर्फ और सिर्फ डिस्कस कर सकता है, वोटिंग नहीं कर सकता। तो बजट का ये प्रेजेंटेशन हो गई, राज्यसभा में पहुंच गया। फिर उसके बाद क्या होता है, फिर जनरल डिस्कशन चालू होती है तीन से चार दिन की। बजट यहाँ पे पेश हुआ, पेश होने के बाद राज्यसभा भी पहुंच गया। फिर तीन से चार दिन तक, तीन से चार दिन तक एक जनरल डिस्कशन हो जाती है। यहाँ पे कोई भी कट मोशन नहीं आता। बजट में मैंने आपको बताया था ना पेट कट होते हैं, तो कोई भी कट मोशन नहीं आता। ठीक है, कोई भी कट मोशन यहाँ पे नहीं आएगा। यहाँ पे बजट को बजट को सिर्फ तुम ये देख सकते हो कि बजट के पीछे का जो प्रिंसिपल है उसके ऊपर डिस्कशन कर सकते हो, बहुत ज्यादा डिटेल्ड डिस्कशन मत करो। ये जो प्रिंसिपल है इसके ऊपर फाइनेंस मिनिस्टर जवाब भी दे सकता है। तो क्या हुआ, बजट पेश हुआ, बजट पेश होने के बाद तीन से चार दिन एक जनरल डिस्कशन हुई, डिटेल डिस्कशन नहीं हुई, सिर्फ प्रिंसिपल के ऊपर चर्चा हो रही है। फिर उसके बाद जो हाउस है वो हो जाता है एडजर्न, हाउस हो गया एडजर्न। क्या जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होगा, स्पीकर होगा, स्पीकर क्या बोलेगा कि हाउस को कर दिया मैंने एडजर्न, अब तुम बजट का जो है डिटेल स्टडी कर लो, मैं तुम्हें तीन से चार हफ्ते दे रहा हूं, तीन से चार हफ्ते दे रहा हूं, तुम बजट की डिटेल स्टडी कर लो, बजट को भेज दो डिपार्टमेंटल कमेटी के पास, डिपार्टमेंटल कमेटी के पास भेज दो। ये जो डिपार्टमेंटल कमेटी है ये ढंग से चेक करेगी कि बजट में जितना पैसा मांगा है उतना देना है या नहीं देना। फिर उसके बाद हम दोबारा से बैठेंगे और दोबारा चर्चा करेंगे। ये होता है बजट का प्रोसेस। ठीक है, फिर उसके बाद डिपार्टमेंटल कमेटी के पास भेज दिया जाता है, हाउस एडजर्न हो गया तीन से चार हफ्ते के लिए, और वो जाता है डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमेटी के पास। चौबीस डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमेटी है। इस गैप के दौरान जो डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमेटी है ये सारे डिमांड फॉर ग्रांट्स को अच्छे से पढ़ेगी, उनके बारे में रिपोर्ट बनाएगी कि क्या डिमांड फॉर ग्रांट है, कितने रुपए मिलने चाहिए, कितने नहीं मिलने चाहिए, और उस रिपोर्ट को दोनों हाउसेस को सौंप देगी।
दोनों हाउसेस को सौंप देगी। फिर हाउसेस के बाद जो है वोटिंग चालू होती है डिमांड फॉर ग्रांट पे, ठीक है। राज्यसभा वोटिंग नहीं कर सकता, सिर्फ लोकसभा वोटिंग करेगा। जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया होता है उसके चार्ज्ड ऑन एक्सपेंडिचर या चार्ज्ड अपॉन एक्सपेंडिचर पे कोई वोटिंग नहीं होती। इसकी आपने देखा था ना, सैलरी थी प्रेसिडेंट की, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के जजेस की, पेंशन वगैरह, ये सब चीज़ें इसमें आ जाएंगी। तो जब ये सब वोटिंग हो जाती है, लोकसभा उसके ऊपर वोटिंग करके बजट को पास कर देता है, बजट को पास कर देता है। मान लीजिए नौ हज़ार रुपये का बजट पास हो गया, नौ हज़ार रुपये का, तो इस पैसे को निकालने के लिए अप्रोप्रिएशन बिल लेके आया जाता है। कोई भी पैसा बिना अप्रोप्रिएशन बिल के नहीं निकाला जा सकता, ठीक है। फिर उसके बाद फाइनेंस बिल लेके आते हैं। फाइनेंस बिल के अंदर आने वाले साल के जो प्रपोजल हैं वो लिखे होते हैं कि आगे कितना टैक्स होगा, ये सब चीज़ें, ठीक है। ये सारा का सारा आपका एक प्रोसेस था, जितना हमें देखना था उतना मैं आपको बता चुका हूँ और बहुत ज़्यादा आपको डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। ये तीन तरह के फंड हैं जो आपको पता होने चाहिए, बेहद इंपॉर्टेंट फंड हैं ये। एक फंड है ये है आपका कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, फिर आता है पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया, और तीसरा फंड होता है contingency fund of India. Article number 266 and 267 involve हैं और आप याद करने की कोशिश करेंगे। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया और पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया 266 में है, कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया 267 में है। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के अंदर क्या है, गवर्नमेंट को जितने भी पैसे आएंगे, गवर्नमेंट को जितने भी पैसे आएंगे और गवर्नमेंट जितनी भी पेमेंट करेगा वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से होती है। सिंपल, गवर्नमेंट को जो भी पैसा आ रहा है, गवर्नमेंट जो भी पेमेंट कर रहा है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से होती है। तो इसके अंदर क्या आता है, रिसीट्स क्या हो जाएंगी, सारा का सारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का रेवेन्यू, सारा का सारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का लोन। अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किसी को लोन दे रखा था और वो लोन रीपे हो जाता है तो वो भी यहाँ पे आता है। इनके अलावा इनके अलावा जो भी ऐसा पैसा होगा जो पब्लिक का होगा, पब्लिक मनी, पब्लिक मनी जो कि गवर्नमेंट को मिलती है, पब्लिक मनी जो कि गवर्नमेंट को मिलती है और गवर्नमेंट को कभी ना कभी वो वापस करनी पड़ जाएगी, तो वो सारी चीजें आती हैं आपके पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया के अंदर। All other public money received by government of India वो पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया में आएगी, जैसे कि पीएफ का deposit, saving bank deposit, departmental deposit, remittances, judicial deposits, ठीक है। ये पब्लिक का पैसा है, ये गवर्नमेंट का पैसा नहीं है। बस इस तरह से आप याद करने की कोशिश करें कि सारा का सारा दूसरा पब्लिक मनी इन तीन को छोड़ के पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया के अंदर जाएगा। जो पब्लिक अकाउंट ऑफ इंडिया है, ये पैसा किसका, ये गवर्नमेंट का पैसा नहीं है, ठीक है। तो इसको निकालने के लिए क्या पार्लियामेंट की अप्रूवल की जरूरत है? नहीं, इसको निकालने के लिए पार्लियामेंट की अप्रूवल की जरूरत नहीं है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टली इसका पैसा निकाल सकता है। पीएफ डिपॉजिट वगैरह जो होते हैं वो सारे के सारे एग्जीक्यूटिव कंट्रोल कर लेता है। फिर आता है कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया। तो असली में जो कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया होता है उसके लिए एक एक्ट बना हुआ है 1950 का, कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया।
इसके अंदर क्या होता है, ये पूरा का पूरा फंड प्रेसिडेंट के पास रहता है, प्रेसिडेंट के पास रहता है। और प्रेसिडेंट क्या करता है, फाइनेंस सेक्रेटरी को बोल देता है, फाइनेंस सेक्रेटरी को बोल देता है कि मेरे मेरे बिहाफ पे तू इस फंड को देखेगा, इस फंड से जब भी पैसा वैसा निकालना है तो तेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। होता ये किसके अंडर है, प्रेसिडेंट के अंदर, पर प्रेसिडेंट किसके पास भेज देता है, फाइनेंस सेक्रेटरी के पास। ये भी एग्जीक्यूटिव एक्शन से होता है। अगर कोई इमरजेंसी आ गई, फ्लड आ गया या फिर ड्रॉट पड़ गया और पैसे की जरूरत पड़ रही है, तो उन अनफोर्सिन खर्चों को चलाने के लिए हम कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया को यूज करते हैं। डेलीगेटेड लेजिस्लेशन, देखिए जो parliament होता है, parliament के अंदर लेमन लोग बैठे हैं, कौन से मंत्री लोग बैठे हैं, एमपी बैठे हैं। इन एमपी के बाद ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं होते ये लोग। क्या एमपी बनने के लिए कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए? नहीं चाहिए। तो क्या ये बिल की हर एक बारीकी को समझ जाएंगे? क्या ये इनके पास कोई लीगल नॉलेज होगी? इनके पास ज़्यादा लीगल नॉलेज नहीं होती। तो parliament क्या करता है, वो एक एक बिल बनाता है, मतलब जो भी जो भी एक्ट बनाएगा, एक्ट बनाता है, वो एक्ट के ब्रॉड प्रिंसिपल्स लिख देता है, ब्रॉड प्रिंसिपल लिख देता है कि हम इस एक्ट से चाहते हैं ये ये काम हो जाए, लेकिन इसकी जो डिटेल है वो डिटेल नहीं भर पाते हैं क्योंकि वो एक्सपर्ट नहीं होते, उन्हें नहीं पता कि कानूनी पेज क्या है। तो वो क्या करते हैं, वो एक ब्रॉड प्रिंसिपल बना देते हैं, ऑब्जेक्टिव बना देते हैं एक्ट का, फिर इसके जो छोटी छोटी माइन्यूट डिटेल होती हैं वो सारी की सारी डिटेल जो है वो कौन फिल करता है, वो एग्जीक्यूटिव फिल करता है। लॉ बनाने का काम किसका, parliament का या लेजिस्लेचर का, लेकिन लेजिस्लेचर के पास एक्सपर्ट हेल्प नहीं होती, इसीलिए वो क्या करता है, वो एक बड़ा बड़ा ब्रॉड फ्रेमवर्क बना देता है एक्ट का, और उसकी जो माइन्यूट डिटेल्स होती हैं वो एग्जीक्यूटिव को कहता है भैया आप इधर उधर से एक्सपर्ट की एडवाइस लेके उसकी डिटेल्स जो है उनको फिल कर लेना। इसको कहा जाता है डेलीगेटेड लेजिस्लेशन। ठीक है, इसको सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन भी कह देते हैं क्योंकि parliament ने इसको डेलीगेट कर दिया है एग्जीक्यूटिव को कि एग्जीक्यूटिव तू बना ले। ठीक है, रूल ऑफ लैप्स क्या होता है कि आपको जितना भी पैसा मिला हुआ है, जितना भी पैसा मिला है उसको आप इसी फाइनेंशियल ईयर में खत्म कर लो, यानी कि 31 मार्च तक सारे के सारे पैसे को खर्च कर लो, वरना वो जो पैसा है वो लैप्स हो जाएगा, बजट में जो भी पैसा था वो लैप्स हो जाएगा। तो क्या होता है, मंत्री लोग पहले तो पैसे को खर्च करते नहीं है, यहाँ तक वो सोते रहते हैं, फिर उन्हें याद आता है कि अरे मेरे पास तो सौ रुपये का खर्चा था, मेरे को अपने गांव में लाइट लगवानी थी, तो अब मैं क्या करता हूं, वो लास्ट में मार्च से ठीक पहले, मार्च से ठीक पहले यानी कि एक मार्च से लेके 31 मार्च के बीच में वो इतना ज्यादा खर्चा कर देते हैं, उसके जितने भी पैसे होते हैं वो सारे के सारे खर्च कर देते हैं। क्यों? ताकि वो पैसा लैप्स ना हो जाए। इसको कहा जाता है मार्च रश। और मार्च रश क्यों होता है? क्योंकि रूल ऑफ लैप्स दे रखा है। एक बार रीडिंग करेंगे ये आपको समझ में आ जाएगा। ये कुछ जुडिशियल फंक्शंस हैं parliament के कि प्रेसिडेंट को रिमूव करना है तो इंपीचमेंट होती है, जजेस को रिमूव करना है, वाइस प्रेसिडेंट को रिमूव करना है तो उसको भी जुडिशियल फंक्शन कहते हैं, किसी आउटसाइडर को पनिश करना है तो वहां पे भी जुडिशियल मैटर्स होते हैं।
ठीक है, parliament के पास कंटेम्प्ट की भी प्रोसीडिंग चला सकता है parliament, अगर उसके प्रिविलेज का कोई हनन कर रहा है तो, कोई खराब कर रहा है तो। राज्यसभा की स्पेशल पावर्स आपके आर्टिकल 249 और 312 के अंदर देखने को मिलती है, जिसको हम बाद में देखेंगे डिटेल में। लोकसभा की स्पेशल पावर फाइनेंशियल मैटर में है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के ऊपर कंट्रोल जो है वो लोकसभा का रहता है, क्योंकि कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का कॉन्सेप्ट है। लोकसभा के ग्रेटर नंबर है, जिसकी वजह से जॉइंट सिटिंग के अंदर इनको हेल्प मिलती है। ठीक है, इमरजेंसी, इमरजेंसी जब पढ़ेंगे तो ये वाला पॉइंट आपको क्लियर हो जाएगा, तो आप बस अभी रीड कर लेना। स्पीकर प्रोटेम क्या होता है? स्पीकर प्रोटेम क्या होता है? देखिए, जो स्पीकर का हाउस है, और सॉरी स्पीकर की जो सीट है, स्पीकर लोकसभा खत्म हो जाती है, लोकसभा खत्म हो जाती है, लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है पांच साल के टेन्योर के बाद, लेकिन स्पीकर तब भी कंटिन्यू करता रहता है। ठीक है, लोकसभा यहाँ पे डिसॉल्व हो गई और ये दो महीने तक स्पीकर कंटिन्यू कर रहा है, पर लोकसभा नहीं है। क्यों करता रहता है? क्योंकि जब जो स्पीकर है, स्पीकर का टेन्योर कब खत्म होगा? अगली लोकसभा जब बैठने वाली है उससे तुरंत पहले। अगर लोकसभा आज बैठने वाली है तो आज की सुबह ये वाला स्पीकर जो है इसका ऑफिस खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो जो स्पीकर का ऑफिस है वो फर्स्ट नई लोकसभा की पहली मीटिंग से जस्ट पहले, जस्ट पहले उसका जो ऑफिस है वो खाली होता है। तो अब कोई भी स्पीकर नहीं है। देखिए, स्पीकर लोकसभा जो है वो स्पीकर को चुनती है, लोकसभा स्पीकर को चुनती है। नई लोकसभा चुन के आई है तो क्या अभी उन्होंने स्पीकर को चुना होगा? अभी नहीं चुना होगा। अभी तो नई लोकसभा बैठी भी नहीं है, उसकी फर्स्ट मीटिंग हुई नहीं है, तो वो स्पीकर को क्या चुन लेंगे? तो क्या किया जाता है, इसकी पहली मीटिंग से जस्ट पहले स्पीकर जो है अपने ऑफिस को खाली कर देता है और उस टाइम पे प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट इस लोकसभा के सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर के पास जाता है और कहता है कि सुनो, जब तक लोकसभा नए स्पीकर को नहीं चुन लेती तब तक तुम बन जाओ प्रोटेम स्पीकर। कौन चुन रहा है प्रोटेम स्पीकर को? प्रेसिडेंट चुन रहा है। किसको चुन रहा है? ये कन्वेंशन है कि सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर को प्रेसिडेंट चुन लेता है। प्रेसिडेंट कहता है कि भाई तुम सबसे बुजुर्ग हो, तुम प्रोटेम स्पीकर बन जाओ, तुम्हारा काम क्या है कि जब नई लोकसभा चुन के आएगी, नई लोकसभा चुन के आएगी तो तुम उनको ओथ दिला देना लोकसभा के अंदर। बस ये काम होता है प्रोटेम स्पीकर का। तो स्पीकर का जो ऑफिस है वो कब वेकेट होता है? न्यूली इलेक्टेड लोकसभा की पहली मीटिंग से जस्ट पहले। तो जैसे ही वो अपने ऑफिस को वेकेट कर देता है, प्रेसिडेंट जाता है लोकसभा के सीनियर मोस्ट मेंबर के पास और उसे कहता है कि मैं तुम्हें प्रोटेम स्पीकर बना रहा हूं। ठीक है, ये कहीं लिखा नहीं हुआ है, ये बाय कन्वेंशन होता है, इसलिए यूजुअली लिखा है। जो प्रेसिडेंट है वो ओथ देता है प्रोटेम स्पीकर को, प्रेसिडेंट ओथ देता है प्रोटेम स्पीकर को, और प्रोटेम स्पीकर नई इलेक्टेड लोकसभा की पहली मीटिंग को प्रिसाइड करता है। तो अगर क्वेश्चन आ जाए कि नई लोकसभा की पहली मीटिंग को कौन प्रिसाइड करता है, तो आप मार्क करेंगे प्रोटेम स्पीकर। अगर क्वेश्चन आ जाए प्रोटेम स्पीकर को कौन अपॉइंट करता है, तो प्रेसिडेंट। कौन ओथ देता है? प्रेसिडेंट। ज्यादातर वो सीनियर मोस्ट मेंबर होता है, बिल्कुल ठीक है। पहली मीटिंग का प्रिसाइड जो कर रहा है वो pro tem speaker, presides over first meeting. ठीक है, ड्यूटी क्या होती है प्रोटेम स्पीकर की? प्रोटेम स्पीकर की ड्यूटी होती है जो न्यूली इलेक्टेड लोकसभा के मेंबर आए हैं उनको ओथ दिलाना, ठीक है। प्रेसिडेंट उसको दिला रहा है और ये उसको, ये फिर प्रिविलेजेस है जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, एक बार आप इसको रीड कर लीजिएगा। ये कुछ सिविल और क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स को लेके प्रिविलेज हैं जो आपको पढ़ने हैं, एक बार आप रीड करेंगे इसमें आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इसके साथ हमारा लेजिस्लेचर खत्म हो गया। जो नोट्स हम अपनी इस वीडियो के अंदर यूज़ करेंगे वो हैंड रिटन नोट्स हैं M laxmikant से। अगर आप हमारे वो नोट्स लेना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो लाइक करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।